कारति श्रीरा मायन जीति कीरति गलिद गलिद श्रीरा मायन जीति कारति श्रीरा मायन जीति कीरति गलिद गलिद श्रीरा मायन जीति कावत प्रम्हादिक मुनिलारत कारति गलिद गलिद श्रीरा में जीति सुपसर पादिशेश रुसारत परनी पवन सुथ कीरति नीकी पारति शेरा मायकी जेति तीरति अलेक लेक सिया फेति पारति शेरा मायकी जेति संतर गामत संभु भवाली संतर गामत संभु भवाली अरुघट सम भव उनिवे क्यानी प्यास आदि कभी बजब कानी प्यास आदि शेरा मायकी जेति तीरति अलेक लेक सिया फेति आदि शेरा मायकी जेति प्यास आदि शेरा मायकी जेति शेरा मायकी जेति शेरा मेरक रचिए शेरा मायकी जेति शेरा मीन शेरा मायकी जेति आरत शेरा मायन जेते एनत पलित ललित सिया पेते आरत शेरा मायन जेते कलिमल हरन विशय रसमीती सुखग सिकार मुंति जोती की सुमद सिकार मुंति जोती की पर निरोग भावा पूरियमीती कात मात सब विदि तुन सेखी आरत शेरा मायन जेते एनत पलित सिया पेते आरत शेरा मायन जेते की रत कलित ललित सिया पेते आरत शेरा मायन जेते आरत शेरा मायन जेते अरत शेरा मायन जेते आरत शेरा मायन जेते आरत शेरा मायन जेते आरत शेरा मायन जेते अनते अनते प्रभु सता सहाी और तीठी अनवाढ लाकी कि लिए बीरा रखुनात पठाए लंका जारी सियासु दिलाए लंका जारी सियासु दिलाए लंका सपोर्ट सबूर सिखाए जाजबा बनगत बार मेलाए वार्टी कीजे हनु पाज लला की लंका जारी असुर सम्हारे लंका जारी अधूर सम्हारे पियारा अबजी के लुकाँ सवारे दश्मन मुझत पड़े इस तखाए आजी सच्ची वजुकाँ पुखाए वार्टी कीजे हनु पाज लला कीए पैदी पाताल सोरी जमकाँ पैदी पाताल सोरी जमकाँ अधिरावर की पुझा हुखाए अधिरावर की मुझा हुखाए वार्टी की देवन पाज लला कीए सुर दर्मोनी आरती हुखाए जय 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 अनुवान हुखाए जय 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 अनुवान हुखाए जय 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 काव वर्टी की देवन लला की जो हनुवान जी जय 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 के आरती गांवे पाइतिकी के अनुबान लेलागी तुष्टे देले देल दुनार दिसमेलागी पाइतिकी के अनुबान लेलागी तुष्टे देले देले दुनार दिसमेलागी पाइतिकी के अनुबान लेलागी काग वशंडी जी और गरुजी महाराज का परसंग चल लाओ तो गरुजी महाराज बोले काग वशंडी जी से महाराज ये बताओ कि माना सरी में ऐसी कियाब इस इश्था है कि सबसी बड़े बाद एक माना सरी में बता रहे तो कार्व सिंडी जी कहते है कि हित या ने हित पस पच्छी जाना मानस तने को ने क्या नहीं निदाना तो मानस का सरीर ग्यान का गुन का बंडार है और हेते आन हेते पसी पच्छी जानते हैं इसलिए ये मानस तरीर महान है ये मानस तरीर कैसा है कि तीन तरह की नसेनी है नसेनी दो तरह की होते है उपर चड़ने के लिए और उतनने के लिए जो मानस शरी तीन तरह की नसेनी है कि नरक और सुरग अपबरग नसेनी मोच देने वाली है और सुरग के लिए चलने वाली है और नरक भूँ पहुचने वाली है ये तीन तरह की शीड़ी है कि नरक सुरग अपबरग नसेनी ज्यान की और बक्ती की बेराग की सुभ देने वाली है क्योंकि मानस शरीर पाखे तो पाए न जई पर लोग समारा साधन धाम मोच कर द्वार जिस मानस शरीर साधन है मोच का द्वार है इस शरीसे पाखे चाहरा न रख्व चले जाओ उच्छा शरक्ष चले जाओ चब मोच के लिए पा लो यह मानस शरीर से मिलता है सब तो बड़े भाग है मानस शरीर हम आपको सब कुमाता बैनों को मिला है उर बड़े सब आगशे मिलते हैं जाना कौन कौन पूर्व जरम के पुन्द दोते हैं, जब एक बारा मैमान सरी मिलता है। संतों की मेमाँ आप देखें। कम्मद मंगलम है और संत समाज हूँ। और जो जग जंगम तीरत राज हूँ। संतों का समाज तीरत राज के समान है। जैसे पुन अरद्वार, बद्रिनाथ, केदानाथ, गंगोतरी, जंगोतरी, कहीं भी जाओ। प्रागराय जाओ तो वो फल अपन के लिए हैं ही मिलते। जो कथा सुनवे अपन यहां वहां से आ गए, छेतरवासी, सविक्रामवासी यहां तक आ गए, तो जो फल पीरतों में मिलते हूँ, वो कथा सुनने से मिलते। मुनी दुरलव हरी भक्ती और नरपावई बिनई प्रियास। जो मुनी मातमन के लिए हैं हरी भक्ती दुरलव हैं। बार मनों से बिनई प्रियास के पाले दें। बहुले कवो कजे है कथा निरंतर और सुने मान विश्वास। भगवान की कथा नरंतर सुनें और विश्वास मानें। क्योंकि विश्वास नहीं मानेंगे तो उसके लिए फल नहीं मिलेगो। दिन विश्वास भक्ती नहीं और तेई बिने द्रवही नराम। और राम कृपावने सपने। जीव नले विश्वास। जब तक जीव आत्मा के लिए विश्वास नहीं मिल सकत। जब तक प्रगु के पृति विश्वास नहीं हो। उप जए रामों चरनों विश्वास। जए रामों चरन विश्वास। बदने तरे नरे बिने प्रियास। बदने तरे नरे बिने प्रियास के मुख़ो गलाते। बदने तरे नरे बिने प्रियास। और जो नर कर विश्वास गाय राम गुन गन विमल भवतर बिनई प्रियास का समय इसमें कल्युग में बड़े भाग से कल्युग जैसा जुग आने के लिए नहीं है लेकिन विश्वास उन से प्रवु के प्रति जबर दो ऐसा समय राव नार्जसपावन गावई सुनें ये लोग रामघक्ती लिडरपावाही बिनई विःराग जभ जब जब, इन्विडराग के जब, जब, नियम के वप पा सकते हैं लेकिन प्रवु की बड़ती प्रवु की कताा के प्रतिव प्रेम होना चाहिए कि तो संसार सागर से मुख्र है तो किसी महातमान है सजन परस नहीं परसंद की या माराई मुद मंगल में संत समानी हूं तो जय जग जंगम तीरत दाई थी तो तीरत में प्रागराज में तीन दारा है तो बता रहे हैं कि राम भगती प्रचारा जो प्रचार बिचार है जो संस्कति जी जी तो दुद्धारा जी होगा इंप्रिवले को गंगमा जमना संस्कति जी कौन है तो जमना जी संद मात्मा बता रहे हैं सजन पर उस प्रसंद कर रहे हैं कि विदी निशेद मैं और कलमल हरनी और करम कथा रभी नंदनी बैरनी तो रभी नंदनी सूरी देल की पुत्री यमना जी जी तीन दहरा हो गई और तीन दरा हो गई मारा है तो त्रवेनी बैनी फूंसी इसमें जब त्रवेनी बनेगी तो बैनी बता रहे हैं मात्मा हरी और हर कथा बिराजत बैनी और सुनत सकल मुद मंगल बैनी तो जो भगवाल गोलेनाजी कथा है और श्री बिस्मू वग्वान की कता है जो एक प्यानी निया था प्यानी लखे है ओगई पॉग तुम्हीज प्रश भी रीये अच्छे मट वी यह इस संतों के समाज में चलके परता उख प्राग राज में बट प्रश का ए अच्छे मट का इसमें तुमा तुमा मता रहे हैं कि बट बिश्वास अचले निजी धर्मा अचले जो विश्वास रूपी बट बिश्वास है और तीरत राज समांज सु मापना सु गर्म है वो दीरत राज कि समाने जो बुट बिश्वास है जो विश्वास शनातन से चला रहाएत जब्द तद hosts जह बाद चलता रहेगा यह अच्छे अच्छा वाट है इसकी कभी जह नहीं होती जो विश्वास है सनातन से चला रहा है सनातन कर रहेगा जो तीयत राय संगम है और सवही सोलव सवह दिन सब देशा और सेवत साधर समन कलेशा जो सब के लिए सब है आखे दे अलोक के ओ तीरत रावू और द्ये है सद फल प्रिगाट के पिरवावू तर्वे सद फल अच्छ अच्छे फल तीरत राय जो कथा सुनने से देते रहते हमेशा क्यों संत मातमा बता रहे है के सुन समजें जन मुनत मलो और मन्ययत अनुरात और लेए चार फल अच्छित तने साधू समाज प्रियाग तो प्रियाग जैसा फल साधू संकों का संग अमेशा अब ले रहे थे चार फल लेते हैं जो भगवान का कथा सुनें ससंग में जाएं और मन लगा के सुनें तो चार फलों ने तीरत राई जैसे हमेशा मिलते रहते हैं तो ये बड़े भाग है कि कल्यालपुल खेरे में प्राने खेरे पे भगवान सी रामचंदर जी कथा चल रही है बड़े सोभाग की वाद है ससंग से काया अपन वो चार पाश्चीज़ मिलती हैं पाश्चीज़ सुने समझें जन मुदेदमन मन्यन अतियन राग और ले चार फल अच्छतन साथ समाज प्रियार वो सुनें आच रज करें जन कोई कथा सुनके आच रज नहीं करने चाहिए क्योंकि नाना वाद प्रकार से प्रवगी कथा हैं अरी अनंत अरी कथा अनंत और कहें सुनें अपा उपीदी सब संता जो कह रहें और अपने कानों कोई द्वारा सुन रहें बेवी संता हैं संतों की चार प्रकार सुपा दिदेशन अगी नारत देखा बिकलच जन्ता उलावी दया कोमलचत संता विदेशन जी क्या रहें अनमान जी स्याओं में बहा बरोस अनंता और बिन हरी किर्पा मिले नहीं संता हरी की बड़ी किर्पा होती है जब संत भगवान के एक बार भगवान के बड़े को के यह बादर नोटे यह एक अंब पाति पूछ रहें ढांपार जी तो ने श्यम तो नहीं पूछ रहें और अनमान जी पकुछ रहें कि तुमाराज ये बताओ कि शंतों की और अशंतों की करनी कैसी होता है संद कैसे होते हैं और असंद कैसे होते हैं लेकिन परसंद करतमन सपचा रहें प्रफू से कुछार नुगल कुछो कि जैसे को महाराजिञे से चर्चा करें सकते हैं तो खलेने को नहीं को सहा भोज्ञार, आज़िद०। संतों के औरा संतों के बारे में पूछना चाहते हैं ऑन जी बोले जो मैं जा रहा कभी मुर्स भाहूं और प्रता ही मुर्स कि यंदर कहाँ आप तो मेरा सुभाव के लिए जानते हैं बहरेजी में हमा सुभांतर अपके पूछना रखते हैं तो आप बता आप ये सकोच रहे तो भगवान स्री राम जी बोले के संत या संत ने की अशे करनी की संत य चंत न की अशे करनी जम कोठार जंडने आजरनी तो संतों की और असंतों की करनी के बारे मां भगवान सी रामचंद जी बता रहे तो बने ये कुलारी पह और चंदन की फेड़ पह दा रंदा काटनों की पहरती को अरऑ असंतों की करनी क्या चंदन की पहल अरहे अवह लिए काट रही और फिर भी चंदन को पेर उसके मुझे खुषभु बसा रहा है कि गुलारी काटके चले गए तो खुषभु बस गहीं तो रहा है लिए ताते सुर्शीचन चलत बाके कारां से चंदन को पेड़े देवतामनी मातमा संतों के भक्तों के सिर पर चड़ते क्योंकि वो खुषभु बसा रहे ताते सुर्शीचन चलत जगपल्लव श्री घंड और अनल दाहें पीटत का नहीं परस बदनेया हैं डंड तो लिए व जाशनों को क्या करनी है कि वाइक मुह आग여 मैं जो को लारी को अब जो धाकत अब महतामों तो अब लागता आओ को लार ठेचिव रहे अपंतलों तो जो करनी होई चैनल के लिए नहीं आ है तो तो दीनी करनी के लिए च्वहि भानि करनी आब अगे most man क्रिक पच्छक प्रिक मिन का दानाउं तो पालेंके नारद गटास नारदिकन एंत है कि आवे गया दगत दनी जजनिज मुखने कही जीहानी जी जनिज मुखने कही जय हानी तो जल चर थल चर नब चर नाना और जे जर सेतन जीवु जहाना मती कीरती गती बूती बलाई और जब जही जहां जही पाई यसा मती और कीरती मती कीरती और गती और बूती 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 माने कि दे गती से और मती माने अच्छी बूती अपनीं सिवन्य पाई उप्ती यहां कि अज्ठी जहां जहां जही पाई और जे पाच्चिय कमल दे, सो जाना हो सत संग प्रभाव। लोक हुँ बेदे नयाने उपाव। लोक हुँ बेदे नयाने उपाव। तो सर्संग में जाने से जे पाच्चिय मिलते हैं। जैसे अपने यहां स्री श्रीयायक लेक अज्याराठ स्री प्रस्रामगरी जी महाराय ब्रायमान है। तो वहने के यहां 24 का हिंटा राम कथारूपी गंगा पहा करती है। लेकिन जुन ने सुनी होए। उनके समच बैठे होए। जब सुनाते हैं साथु संट बैठे जाते हैं तो मनई मन में अपना चिंतन प्रवु की आधियान लगए है। अब पूचेंगे तो भी बताएंगे। ऐसी संतों का समागम बड़े भाग से मिलते हैं। और सचंग से अपने सारी चीजें ग्रेश्टी की मिल जाती है। इतने माता पारवती अपने अपना धरम बता रहें माता पिता को बालकन खोवी यहां प्रात काल जागी रख राई है। तो मात पिता कुन आवें माता माता पिता अपने मश्टक जपाने प्रती दिन तो दिन दिन रूप राज्च्वग ने होगी। ऐसा नियम एक दो साल करके भी देख ले। मलजिन ना का रहे हो भी देखें। बास्तक मैं संसार में इतना सुक भड़ा और यहां संपत्ती बरी। वो मिलेगी जब ही जब नियम पर चलेंगे तो और नियम पर नहीं चलेंगे तो भो नहीं मिलेगी। सब के लिए भगाई। यह कई धरम यह प्रत नियमा और काय मन क्रम पतिपद प्रेमा। माता अर्शुरी आखी और मया सीधा जी की चर्चा चल लए। यह कई धरम है। और इतना माता पारवती सो उन्हीं की मया कह रही। बोले कारा है सदाओ संकरपद पूजा। और नारे धरम पति देवन दोजा। नारी का यह धरम है। पति की स्वेवाज सवा और कोई दूसरा धरम है नहीं है। भगवाल सी राम यह पाय मुखारविन से कह रहा है। बोले रहते यादा को धरमे नहीं दोजा। रहते यादा को धरम नहीं दोजा। सादर सास सचरपद पूजा। सादर सास सचरपद पूजा। सादर सास सचरपद पूजा। सादर सास सचरपद पूजा। साकनां से बेरे होए। उन्नों धन्संपत्ते बिलकुल नहुए। तो ऐसे ही पती करे। औ किए अपमाना। नाना प्रकार के हम आप हो चा माताय बैरा होई चा पुरुस होई चा बालक होई चा ब्रद्ध होई लेकर नाना प्रकार के दुगु भोगते ही रहने करा करा आखिर मरेंगे जिन्दगी में जो सुक है अपन भोगने के लिए आए हैं बे नहीं मर सकते हैं जो मारग है बनाइपुल चलना पड़ाएगा आपने आरे एक दो साल करके देख लो जीवाखे रेदेख दो साल छोड़ के देख लो तारुपी रेवाए एक दो साल आपने बल्यों श्री संकर भरवाने की आपने होए बीश मिलेट राम जी है महाराजी मन चल जाना है दो बार प्रभुशी राम जी का नाम बार्वानी का ब्राम श्री रिष्ने मोविन नहरे मुरारी थे नाक नारा यार्गा शुदे थे नाक नारा यार्गा शुदेवा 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 थे नाक नार जोविंदा हरे मुरापरी एनातनारा यर्भाशुदे भाव प्रीघ्रिषे जोविंदा हरे मुरावी एनातनारा यर्भाशुदे अभी आप अपने पड़ोषके स्री पूलंदास जी बावाजी से पड़ी सुंगर चप्च्छा समाज राम कठा को शमाज से जोग कर उन्होंने आपको चमजाया अन्दूर मात्राओं के लिए पति-पत प्रेम ही सर्वोच धर्म है और कोई कूजा पत नहीं है कि देखने आज का एक सिस्टम है कि बात बता रहा हूं यहां एसी माताय नहीं है क्या है जो नहीं वह आती है वो तीन प्रकार की होती है चंद्रमुखी शूर मुखी और ज्वाला मुखी जब बहुत ब्याय से आती है तो वो समय उसका रूप चंद्रमुखी रहता है वो चंद्रमा के समान ते चंद्रमा सब को सीतलता देखा पूरे परिवार को पड़ोस को सीतल लगती है बड़ी अच्छी बहु आई है सब लोग प्रेम से उसे दुलारते हैं वो बड़ी अच्छी बहुत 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 सुन्र है सुसील है जब कुछ दिन वो सतुराल में रहती है तो फुरुष का रूप सूरु मुखी के समान हो जाता है सास में कुछ कहा बेटा चाय बना दे में हो बना दे विसा एका है फिर ज्यादा कलमी मं कि रहनाता को को कि ने विद्यास फन इत्र मारा पॉट दृप वासरा के निदी से बेंड़ी मंचा सीन है हैं हमारी बाल ब्यास हैं शुर्ट की ति भारती जी आपको निश्चत भी बैंजी की कथा माताओं से प्रेर्ट होना चाहिए के कथाक दामजी को सब जानते हैं दसरत बालत थे माराज मनुसत रूपा ने तबश्या की जन्म हुआ रावन को माराज शीटा जी कहना हुआ लेकिन जिक दाम इसी तुशी दाजी देने ग्रंथ लिखा है, वो समाज के कल्यान के लिए लिखा है, कि हमारा कल्यान हो हम इस पर चलने का प्रयास करें, और सम्मेलन कराने का इसने पैशा खर्च करने का भाव यह है, कि कम से कम दो लोग ही बदद जाएं, दो माताएं ही इस प्रयास करें, धीवन में उतारिएं, वक्ता यहां से जो बात कहते हैं, उसको अपने जीवन में उतागने का प्रयास करें, अपने जीवन को चफल बनाएं, कथा सुनें, क्योंकि बावा ने लिखा है, यह लिखा है बावा ने, जो यह कथा निरंतरे सुने मान विश्वास विश्वास पर संजजी बोल रहे थे यह कथा विश्वास से सुनिए बग्ता जो कहरा है विद्वान बिलकुल सत्त कहरा है उसमें कहीं कोई जूट या कोई लेसमात परिबतन नहीं है उसको विश्वास से सुनिए हरी दुर लव मुनि भगत नर्व, पाई बिन प्रयास, मतलब भगवान की बद्थी आपको बन्या प्रयास से आजाएगी, आप मन लगा के राम कथा सुरिए, राम कथा में बात न करें, आप बात करेंगे, प्रयास, मतलब भगवान करें, आप बात करेंगे, आपको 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 बात करेंगे, जै शुरुआ जै शुरुआ जै शुरुआ जै शुरुआ जै शुरुआ सब जग जाने करहो प्रनाम जोर जुग पानेरा सीयह राम सीयह जै जै शुरुआ जग जाने करहो प्रनाम जोर जग पानी आ जान के लिए राम सीया राम जयजय राम जय जय राम जय जय राम जय राम जय जय राम एक चौपाई में सभी को प्रिणाम किया शिया राम में सब जग जानी करो प्रणाम जूर जुग पानी आए भ्रवान नाम शनी की तन प्रिकता की और चनते जैशी राथे साती हमारा कौन बनेगा साती हमारा कौन बनेगा तुम न सुमकी तो कौन शुमेगा साती हमारा जै शिराग्णू देखो हम सब को नहीं गाना है आपको भी हमारे साथ गाना है आज कथा का प्रोधा दिवस्मान परंतो हमने आपसे एक दिन भी नहीं कहा कि आप हमारे साथ गाईएगी नाजी परंतो हमारे साथ गाना हमारे साथ गाना हमारे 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 गान कर दोखते हैं पानी है सर के उपर मुसीबत अड़ गई है आज हम को तुम्हारी जरूरत पढ़े गई है अपनी हाथ से हाथ पकड़ना मानूगा ऐसान संग हमारी पौन चलेगा संग हमारी पौन चलेगा तुम ना सुनो के तौन सुनेगा तुम ना सुनो के तौन सुनेगा ना सुनेगा तुम ना, तौन ना तौन सुनेगा कर दो कर दो पुछा हमने सभी से तन्ही आये लेत गई है गुमली सारी दुनिया थिवई आये कही है गुमली सारी दुनिया थिवई आये कही है एक नजर किर पाकी डालो मानूगा ऐसा तेरा मानूगा ऐसा संग हमारे कौन चलेगा संग हमारे कौन चलेगा तुम न सुनो कि तो कौन सुनेगा संग हमारे कौन चलेगा संग हमारे कौन चलेगा तुम न सुनो कि तो कौन सुनेगा प्रीम सिवुली रधरानी सरकारी खीजे जेश्वी राजा कल के उप्रांत में आपने भोत संदर चर्चा शबनी किरी थी आज जब लंका में सुहनमान जी माराज को कई भवन दिखाई देते हैं अलग अलग प्रकार के मंदर दिखाई देते हैं मंदीर मंदीर प्रतिकर शोधा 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 और देखे याइत अगन चितो धा जब कई प्रकार के मंदर दिखाई देते हैं तो उश्य में हनुमान जी माराज को एक भवन अलग से दिखाई देता है भवन अइक पून दी पसुहाबा भवन अइक पून दी पसुहाबा भवन अइक पून दी पसुहाबा हर मंदिर का है दिन बनाबा हर मंदिर का है दिन बनाबा भवन एक पुन दीप सुहाबा हर मंदिर का है दिन बनाबा भवन एक पुन दीप सुहाबा और हर मंदिर का है दिन बनाबा जब हनुमान जी माराज ने रात्री में लंका में प्रबेश किया तो उने कई प्रकार के मंदर दिखाई दिये और कईों प्रकार के भवन दिखाई देते हैं परन्तु जिस भवन को हनुमान जी माराज ने बड़ी ही भाव से देखा था वो भवन किसका था और उस पे ऐसा च्या लिखा था जिसे देख कर हनुमान जी मारा जितने प्रशन हुए कि लंका के उस भवन को बड़ी ही बिचार से देख रहे थे रामा युद यंकित गे रहे शोभा बरन न जाए नब तुलसी का बिंद तै देख हरिस का पिराए की रामा देख हरिस का पिराए भो रामा युद ते कि कि रामा देख हरित का पिरा अनुमान जी माराज ने उस पे क्या देखा कि इस पे तो मेरे प्रभुशी राम का नाम लिखा है और मन में बिचार किया जब राम नाम को देखा तो हरिमान जी माराज मन में बिचार करते है जब मन में बिचार किया तो सोचते हैं कि यहाँ बड़े निसाचरों की नगरी में इतने बड़े रावण की नगरी में मेरी प्रभूशी राम का नाम लिखा है और जब हनुमान जी माराज को मन में विचार आता है तो मन ही मन विचार करते है मन में बचन सुनत सकूचाना मन में बचन सुनत सकूचाना मन में बचन सुनत सकूचाना रहा बान बानर में जाना जब हनुमान जी माराज मन में विचार किया और देखते हैं कि इस मंदर पर इस भुवन पर राम जी का नाम लिखा है तो इस मंदर की पिदिष्टा किसकी है जब मंदर की पिदिष्टा देखी तो उसमें कौन शे भगवान थी उसमें नर्शिंग भगवान राजमान थी क्योंकि राबन उने एक बार कुबेर से छीन कर लाया था जो वो पुस्पुख मान को लेकर आया था उसमें एक बार कुब मिर प्राधा बाए एक बार कुब मिर प्राधा बाए एक बार कुब मिर प्राधा बाए उस्पाक्यान थीन ले आबाए उस्पाक्यान थीन ले आबाए उस्पाक्यान थीन ले आबाए एक बार कुबिर प्रादावा, पुष्पाक यान चीन लेयावा, एक बार कुबिर प्रधाबा, और पुस्पक यान चीन लेयावा जब रावन कोबें से पुस्पक मान चीन कर लाया था, तो उसी पुस्पक मान में नर्शंग भगवान की मुड़ती भी आई थी जब रावन की मुड़ती लंका में आ गई तो रावन की जो पिता थे बशित्वा, उन्होंने रावन से कहा कि अगर तुने इस नर्शंग भगवान की पुझा नहीं करवाई तो तेरी लंका का बिनास हो जाएगा तो परंतु रावन भगवान शिव का पुझारी थे बो नर्शंग भगवान की पुझा कैसे करता तो इसी कारण से रावन ने उसका पुझारी भिवीशन को बना दिया थे जिस पर लिखा था रामा युद अंकित गिरे शोबा बरन न जाए और नब तुलशी का बिन्द तैदीक हरशिक प्राण अब थोड़े आगी चल कर हनुमान जी माराज ने बिवीशन जी की कुठिया को देखा विवीशन जी की कुठिया को देखा तो उनके कुठिया की द्वार पर ही राम राम लिखा था और आगन में तुलशी का ब्रक्ष था तो हनुमान जी माराज ने सोचा कि यह जरूर मेरे प्रभू का कोई शेवक है इसलिए इसके द्वार पर मेरे प्रभू का नाम लिखा है अब हनुमान जी राम जी का मन ही मन शुमरन करती राम राम ती सुमरन की नाम राम राम दी सुमरण की ना राम राम दी सुमरण की ना फिर दे हरस का पीसा जन चीना फिर दे हरस का पीसा जन चीना राम राम दी सुमरन गीना और हिर्दे हरस कपी सचन गीना जैसे हनुमान जी माराज ने अपने मन में बार बार राम जी का श्मन गिया तो तुरंद ही भिवीशन जी आ जाते हैं और जैसे ही भिवीशन जी आए और हनुमान जी माराज को तुरंद की पैचान दिया अब हनुमान जी को जब पैचान लिया तो भिवीशन जी कहने लगे कि तुम कौन हो तो हनुमान जी माराज ने कहा कि आप कौन हो अरे मैं तो कब से अपने मन में विचार कर रहा हूं कि इने साचरों की नगरी में भला इतने बड़ी राक्षत की नगरी में एक मेरी प्रभू का शिवक रहता है विभीषण जी ने कहा कि मैं प्रभूशी राम का शिवक विभीषण हूँ जब विभीषण जी ने राम जी का नाम लिया तो हनुमान जी माराज ने भी पैचान लिया कि ये मेरी प्रभू की कोई ना कोई शिवक है अब हनुमान जी माराज कहते हैं कि ही विभीषण जी आप निसाचरों की नगरी में कैसे मेरी प्रभू की शिवा करती है लंका निस चर निकर निवासा लंका निस चर निकर निवासा यहां कहा निकर निवासा यहां कहा निकर निवासा यहां कहा निकर निवासा यहां कहा निकर निवासा जैसे हनुमान जी माराज ने कहा प्रभू आप निसाचरों की नगरी में प्रभु की सिवा कैसे कर पाते हो तो पिवीशन जी ने एक सूत्र दिया कि हे प्रभु जैसे इन 32 दातों के बीच में एक जीवा रहती है उसी प्रकार से इन राक्षतों के बीच में मैं प्रभु की सिवा कर पाता हूँ अब विवीशन जी से राहनमान जी माराज ने पूछा कि हे माराज क्या आपको पता है कि माता जानकी कहा है विवीशन जी ने कहा कि तुम माता जानकी की सुद लेने आई हो हनमान जी माराज ने कहा कि इतनी दूर से माता जानकी की सुद लेने यी तो आए है परदू मुजी प्रभुशी राम ने यह अंगुठी के तोर पर निशानी दी है जिससे माता जाने की मुझे पैचान इली तो परदू मुझे कहने लगे कि है अलुमान जी मैं आपको माता जाने की तक पोचा सकता हूँ परदू आपको भी एक बचन देना हो कि हम आ पको माता जानगी की सुद्ध देंगे और आप हमें प्रबुशिराम जीशे मिलबा देंगे तो हनुमान जी माराज ने कहा ठीप परें तो अभी आप हमें माता जानकी से मिलवाईए और जब सही समय आएगा तो प्रभुशी राम आपको श्रम ही मिल जाएंगे जब इतना कहा तो विभीषण जी ने बता दिया कि माता जानकी असुक वाटिका में जब इतना सुना तो हनुमान जी माराज अशुक वाटिका में पोच जाती हैं और अशुक ब्रश के उपर पत्तों में छुपी बैटी है आज साय काल का समय है रावण मंदोदरी को साथ लेका राया और माता जानकी से कहने लगा की है जानकी एक वार भी लोग ममोरा एक वार भी लोग ममोरा एक वार भी लोग ममोरा एक बार वी लोग मोरा एक बार वी लोग मोरा तब यान चरी करूपान मोरा एक बार वी लोग मोरा और तब यान चरी करूपन मोरा राबड कहने लगा कि ही सिता तू एक बार मेरी तरप देख अगर तू एक बार मेरी तरप देखेगी तो इस महल में जितने भी रानिया हैं जितने भी दासिया हैं जितने भी राज कुमारिया हैं सब को मंदुदरी सहित तीरी दासी बना दूँगा जब इतनी वड़ी बात राबड कहने लगा तो उस समय माता जानकी ने कितने का उठाओ त्रणगार ओट कहित बेदे सुमर अबद पते परम सने राव मुसीया राम सीय राम चेहे राम तन दर्यात का तुबध सुमर यहद पती परम सने राम सिया राम, सिया राम, जे जे राम राम सिया राम, सिया राम, जे जे राम त्रन्धर उट कहित बेदी ही और सुमर अबद पति परम सनी है तुम माता जानकी ने उस तिनके को उठाया और अपनी आखों के समिप कर कहती है कि हे राबन सटी सूने हरे लायो मोही सटी सूने हरे लायो मोही अदम निलाज लाज नहीं दो ही सटी सूने हरे लायो मोही और अधम निलाज लाज नहीं दो ही माता जानकी बोली कि हे राबन तु मेरे लिए मंदोदरी सहित सबको दासी बनारी की कहे रहा है पर अगर तु सच में बीर होता अगर तु सच में बलवान होता तो मुझे प्रभुशी राम के सामने लेके आता अगर तु मुझे रानी बनाना चाहता तु मुझे बीर गती से जीत कर लाता त। ऐसे काईरों के तरह छुपकर नहीं लाता माता जानगी ने तिनका क्यों उठाया है क्यों कि एक तो माता जानगी का जनम प्रत्वी से और तिनका भी प्रत्वी से इस नाटी भाई हुआ और फिर अबदपती कैसे तो इसे लिए अबदपती का एक बार महाराज जसरत ने माता कोसलिया से कहता कि है कोसलिया बधू है लरकनी पर गर आई बदू है लरकनी पर गर आई बदू है लरकनी पर गर आई बदू है लरकनी पर गर आई और राखो नेन पलक की नाई महाराज जसरत ने माता कोसलिया से कहा कि हे कोसलिया जैसे आँकों की रक्षा पलक करती है जैसे जिना आँकों को पलक बचाए रखती है ऐसे ही तुम सीता की रक्षा करना और कहा कि हे गोशिल्या अगर ये अपनी पुत्रवदू होती तो कोई चिनता की बात नहीं है परन्तु ये जटाओ की पुत्रवदू हो इसे लिए तुम इसकी पलपों की तरह रक्षा करने तुँ परन्तु महराज अश्ट ने उस समय माता कोशिल्या से कहा था कि हे कोशिल्या अगर जटाओ को पता चल गया कि राम की साधी हो गई तो भी पुत्र और पुत्रवदू सीता को लेने आ जाएगा और मैंने तो भी पुत्रवदू के हाथ से भुजन भी नहीं किया तो माता कोशिल्या ने कहा कि हे माराज आज सीता आपके लिए भुजन बनाई की तो उसी समय माता जानकी ने भुजन बनाया कहीं से हबा के जोके से एग तिनका उस खीर में जा गिरत तो माता जानकी ने अपनी नो सक्तियों को याद किया जैसे ही नो सक्तियों को याद किया सभी नो सक्तियां बाए नित्र में आ गई और जैसे ही माता जानकी की द्रश्टी उस तिनकी पर पड़ी तो तिनकी का पता नहीं चला कैसे जलकर खाक हो बेग क्योंकि गोजूती अगनकी थी इसलिए महराज जस्रत ने पेचान नहीं और कहा कि ही सीता आज मैं तुम से कुछ मांगना चाता हूँ माता सीता ने कहा कि हे प्रभू हूँ हे प्रताश्री मैं तो आपकी पुत्र बदू हूँ आपको क्या दे सकती हूँ परंतो महराज जस्रत ने कहा पुत्री एक बचन तो माता सीता ने कहा प्रताश्री आप जो बचन मांगोगी मैं बेचन आपको देदू तो उस समय मारा जश्रत ने माता सीता से कहा था कि हे सीता आज जिस दृष्ष्टी का प्रयोग तुमने इस तिनिकी पर किया है उस दृष्ष्टी का प्रयोग किसी के पास मत करना आज इसे लिए माता जानकी ने रावण से कहा कि कि हे रावन मैंने अपने पिता मारा जिसरत को यह बचन दिया है नहीं तो आज मैं तुझे तिनिकी की समान भस्म कर देखे माता जानकी ने इस बात को बोल कर और कहा कि हे रावन तो भूल गया उस बात को जब दुरवासर इसी तपश्यक रही थी कमल लाल पर बैठे और तुझे शाप दिया था कि तिरी शापली भूजा बाली से बद हो जब रावन ने इतना सुना तो रावन आग भूला हो गया माता जानकी ने रावन से एक और बात कही कि है रावन तो उस बात को भूल गया और एक और बात भूल गया अरे तु जानता है उन रगवन सियो को महराज रगु को जिनके बानों के डर से तु अपने महल में छुप गया था अरे जिसमाराज रगु के प्रताब से तो अपनी मंदोदरी के पीचे छुप गया था जब रावन ने इतनी बात सुनी तो रावन आग भूला हो गया और चंद्रहल सलबार उठाते हुए कहा के है सीता मास दिवस माओ कहार माना को में मार की काट है कपानारा लाँ सियरां सियरां हम जैदेरां लाँ सियरां सियरां दैदेरां मास्दिवस महें कहानवाना माता जानकी ने कहा मांश दिवश महु कहा न माना सो में मारक काट करपाना कि हे सिता अगर तुने एक मास में मेरा कहा न माना तो इसी चंदरहस तलवार से तिरासर काट दूगा इतना कहा और इतना के कर राबण माता मंदुदरी राबण को समझा वुजा कर ले जाती है इसी के शाथ मेरा शमे हो गया एक भजन और अपनी वाड़ी को बनागा जेशी रादेव देखो आज कथा का चोटा दिवश है पाचबा दिवश है और इस पंचम दिवश में कोन कोन नित करेगा देखो भगवान का दरबार है इसमें श्रमने वाली कोई बात नहीं हो सब अपने मन से ही खड़ी हो जाए हमसे बार बार नहीं किबब जेशी रादे उकाना बरसानी में आए जईयो बुलाए गई राधा प्यारी काना बरसानी में आए जईयो बुलाए गई राधा प्यारी मुझाना परिसाने मेह आए जही हो, को लाए ने दादा प्याए काना परिसाने में आए जही हो, बुलाए गई राधा प्यारी को काता यो में अप्यारी में भूम की लगत है जब कहना तो है भूम की लगत है रमाकन और माकन और माकन में शिरी खाए जईयों बुलाई गई राधा प्यारी बुलाई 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 भूम की लगत है बुलाई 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 भूम की लगत है जब कहना तो हैं प्यार से लगट है और घंदा और घंदा और घंदा पानी भी जईयो बुलाए गई राच्वा प्यारी कि यार्ट बुल्ड़ों बुल्ड़ों अब बुल्साइब यह कोजेश्वारी बुल्साइब कि अगर एक ही नित करेगा और बाकी नहीं करेंगे तो कैसे कम चलेगा काना की दिबानी बनी जाओंगी मैं काना की दिबानी बनी जाओंगी कि अगर बनी जाओंगी दिबानी बनी जाओंगी दिबानी बनी जाओंगी कि अगर बनी जाओंगी दिबानी बनी जाओंगी जब कहना तुम प्यास लगत है कि अगर बनी जाओंगी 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 कि अगर बनी जाओंगी काना की दिवानी बने चाओंगे काना की दिवानी बने चाओंगे जब कहना तुम गौल बनती हो मैं गौलन बनी जाओंगी कहना तुम गौलन बनी जाओंगी कहना तुम गौलन बनी जाओंगी कहना तुम गौलन बनी जाओंगी मुखे में करो दिल लगाईगो में कर दो लटी जंगे जाउन में तेरी लटी कन पे लटी जंगे जाउन में तेरी लटी कन पे अरी में तो अरी में तो अरी में तो अरी में तो भरजन सुनाएगो मोई प्रेम को रोग लगाएगो एनन में जाउन समाएगो मोई प्रेम को रोग लगाएगो में नन्न में जाम समाईगो वही प्रेम को विलगाईगो प्रेम सिभुली रधरनी सरकार कीजे अनुमान जी महराजी कीजे रामलला सरकार कीजे शित्वी महरानी कीजे शंकर भगवानी कीजे जै जै सीताराम किसी के साथ अपनी वारी को बिनाम जै सी राधे जै सीताराम प्री राम जै राम जै जै राम प्री राम जै राम जै जै राम प्री राम जै राम जै राम प्री राम जै राम प्री राम जै राम जै राम एक बरो सोले के बरे एक यास बेजवात इक राम जै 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 राम कर दो कर दो कर दो को जोड़ कर आए तुम्हारे ज्वार एकर राच किलार ले गेरी ओने हाद कि दुम्हाराँ जेराँ जेराँ कि दुम्हारे जेराँ जेराँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि ये अबलादा हम करें भगे बने पूरी हो कि ये राम जै राम जै ये राम पहलो घीराम, जे राम, जे जे राम आमें दीरी राम जे राम जे दीरा दीरा जे राम जे जे राम साम यनंद यनंद गुणे आमें कदाब सार आमें आपिरा जिना माने जिनके भी मल मिचा इ दीरा जे राम जे-रा आमें क्यों जे जिनके भी राम इ रामते वीरा जे राम देकल दीरा जे जे आम चाने चेड जद्वन ज़र मैं हैं है कंचे हैं। जर्णाम् जे जर्णा प्रेग्या भोथी के जो बाइले शबोके आप्डरी होई जुझे भूदाजाने दामों जे माईकुषे तेरा एना तो कि लु Peat कि लु पिसको करते हैं हाव घफ। इघ आ ए लेड़ी दिनंग लेड येड आ इना न दो मुंदों पार हाव हा ने इना हाव एऔ लेड अटना झारा कर दो कर दो कि ठाल में थे ग만 राल जजोर छिजा दो फिछाँ थे पुढ राय झाल भया बहाँ प हंular लुप ख कर दो श्रीताग श्रीताग दिल्चाना श्रीताग बोट ये अज्द्धानाद की चिल्चाना हर हर दी मयाकिन रामायन मयाकिन जै जै सीता अब भूलने दो मैं भूलने नहीं भूलने आपी जै बड़ी चुंदर कधा महमवान जै हन्मान दीने ख़बर जब सुना दी जांबत दीनकार नात कार कीनु हन्माना राथी शकल कपन की प्राना अब क्या देर होना चाहिए पूरा चरेतर जब अन्मान जी ने सुना या ख़ब काउने कहिए जामन जी ने कहा कहिए तुम दो इसे करो सीदा दे कहोसोदाई तो किदे करी आए काउन राम जी मुले कैसे गैठी है तुम अन्मान जी बोले कहें सेंड आचक पुर जारा उनसी तरगनमद भिपिन हो जारा तुई दुखने जी से काम करते जया बंसत्री कहां ट्रेटिक भी तूम्ग हमें सभिट रचम्ग रमें सबसें तुम्ग हम नहीं लांगे तूम्ग हमकों कार को ड्राइवर चला रहो कार काव ड्रारी चली जो कह अज कह नाए सबन को माँ था तो चले हरस ही ये धर रखुना था राम जी बेठे थे तो भी ले गए जे से ले गए हूँ सुपार हो गए कज़पने फिर लगका मैं तो लगाई आगए बोले हमने कायठों लगाई तो बिनाही ने तेलदारों बिनाही ने कपड़ा लपेड़े विनाही ने आख लगाई थे हम वो उलत फिर इतरा ले गैए ये जख वेड़े क्वेर् कि तुम खाए नहीं मरे थे कि हम जासे नहीं बरे भे बोले फाबक ते उल्ला का है तुमने माता जी से कई थी कि तुम फाबक में करो उने पाट क्या की मता ही जा बेती हुए बाँ लरका को का में गर भी बाट हमाई मता ही खुदा ही सीचा जी अगणी में बैस कर रहे हैं तो फिर हमें आखकाई को लगती, फिर के जो बनों के से, ये बरे तो भी अपने प्वाम से बरे बिनने गउसाला मारी, तो भीन को बन को बजार करो, और जो जेसा करता अवत देओ, भूब, तुबयम, करम, सुभा, सुभा, तुराणी अपने करो, अवत सही होगा, नहीं चा कबाउ का थे वो के हम वामें ठाने में और कमरा में डरेने मचरन पेका जाए, वो तो चोरी जासे करत के बढ़िया कूल लें लगा है, भी जाई की कमरा बनेगा, आखरी में का हो लाओ, तो का अवत में भूब, तुबयम, जैसा करो, जैसा अवत मिलेगा, तुमने अपने बाप मताई की सेवा करी, तुम्हाई लड़का तुम्हाई सेवा करें, और अगर तुमने नहीं करी, तो नहीं करें, कि अई बाप का धमाल लड़का बेईमान करें, हमने यह से ब्याट कम बनाए, कि यह कब हो न बनावे, तो का यह न बनाए, तो तुमने बेईमान ही करी, वे गाउसे भन्यक्स हैं, तो तुमने बनाई और फिर अब तुम्हाई लड़का तुमसे नहीं मानी कर भी तुम्हे माह में परनमना दे एक दिन कि तुम माह में लेट जाएं, कि जो जेसा करेगा उसे वोई फल भोगना पता है, फल तो फर्मात मा के हांथ में है, हमाए अपनो भर्ज मानना चाहिए, जैसे क्या यहने कर, कि हमाए बाब मत आई नहीं कौन कछू करो, बचने नहीं दाओ कछू, नहीं बचन दाओ, तुमने भगवान मानो, ये परमात माही है, तुमको जनम दाटा है, भगवान मानो अपनो भर्ज चुबाओ, बिन्ने कछू नह कर जाओ, तुमने की सेबा कर जाओ, तो तुमा ये से लरका जनम हैंगे, कि तुम्हें कर नहीं नहीं पर के पानी देदे, मैं तुम्हें पहलाई पहलाई थे लेने, प्रजाजी पानी आओ, तुमका जी, प्राणी अबच से भोगता है, वो अपनो करम राबन में भोगो, तुमका जी बोले, अब का देर होना चाहिए, बोले, अब तो जै है, कि सेना को चलाओ, और लंका पर चड़ाई करना है, तो जैसे ही, आदेश मिलो, पानर लोग सब चले, और वो, उस समय की बात है, कि जो, जो नहीं कह सकर के मंदर किते हैं, पारबती जी बोलिंग किते है कि जो, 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 जो पूचिया आए वह फिरांट करते हैं अब बंदरन को पोग मिशाब लगा पारा तो ये संग्याती वोने पूरा कोई सो गिंती करें इनकी गिंती होता नंज्या जी एक जगा ढ़ा ही नहीं तो गिंती का होग है तो ये साथ लोग समुत्र के किनारें आ गए हैं कि अब क्या करना थे कि जो समुत्र है कर जाए सबरे थोड़ी फूल ले तो कई एक जो भीवीचन बोले कि देखो मर्यादा अपनी करें से ते ठ्रपु तो मार उकुले गुरे जले दे है कहाया जुपाले निचार प्रुटमाने को लोड़े करने कहाए उभाए निटार बिन प्रियां के था गरे सा रहे शकल भादा कुदार बिन प्रियां के समुद्र तर जाओगी ये तुमाई पुरखन्य समुद्र मनाई थी अज ये समुद्र है और ये साकेज में कृष्ण भगवाद के साथ अभजरकाह से जब रादाजी ने सराम जाईती आप उसमें तुम लड़ते हो जाओ तुम घटी पे अलग कि रहोगी पानी हो जाओ तो ये पानी ये खारी समुद्र है मदू समुद्र है जीड समुद्र है तो ये समुद्र का अलग-अलग जो जैसे जो रोया था और रोवेस हैं भगवान की लिखकी नीद छूटी थी तब रादाजी ने सराम जाती जाओ तुम कभी मिलोगी नहीं सब अलग-अलग गिरा हो गई अब केसें जो समुद्र पाई होना चाहिए तो कस्तों में निप्टियां बिनाय करो राम जी ने कब बिनाय करें लजमां जी बोले करें देव जो हो साहि लजमां जी बोले जी आल सिंगन के काम ना करो देव देव होते तो सीटा हरत नहीं होती हम बनन से देवी सोब सब काउं हम सबसे क्या गए ते देवी देव तक हमारे कुठिया को ख्याल करें जो काउने नहीं करी हरत हो गया जो कर हम ये देविद ये उटा नहीं मान रहे हैं राप जी बुले नहीं दूसरों आदमी बता रहा हूँ और जाको उते लंका में सब्माद नहीं बहूं मंतर काओ लाते गली तो जिनकी बात हम मान रहे हैं तो वो हमाओ हो के रहेगा तो जा विभी संसरे ने देखो को तरे क कि लश्मान जी के मन की बातना जिया तो विभी संसरे ने काई अब नूं गिरन लगो भी ज़िवी पोगो तो राम जी ने कहीं करन वोई करेंगो जो तुमने कहां वोई करेंगे यह राम जी जब आसन मिशा करके कुसा की आसन पर बैठ गए एक दिना होगा ओ दो दिना बिने नमानत जलत जलओ गये तीन नभी मिनाय नमानत जलत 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 कैन सीनत नती कोले रामत को पत्तमा जैजन होजन प्रेश कोले रामत को पत्तमा जैजन होजन प्रेश रामत कीने काज बिंती नहीं मान रहाँ जिन्ये एथे लोग जल लोग बिना भ्यके नहीं नहीं मान इन्हें भय होना चाइए लचमण मान सरासना ओन नहीं चुनात जिन्ये बोज लोग है ओन मामतारत सन ज्ञान कानी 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 मामता ये कैसी भीमारी है इसको थिवी सन ने तो वो बता जई मामता तरुण तमी अधियारी बिनने जीव का करे वो तो अधरिजा में बठा कई जार तो यह राम जी के मुखारत सन के बचल है देखने रहे ममतारत सन ज्ञान कहानी काउनको ममता में ज्यादा फ्रेम होचा reduce ममता हुए काउको अबने कीध कै शे ज्याहो आद्कानीच आफिशन ममता को और शो और पने गोनस हैं ममता मंतम रही नहीं बतारे you में ऩुछ को मर गयो चले गए तो Petra D parties नहीं भता Okay करा के भटाना के भोड़ान को ढ़कैं था और हम जाए चले गया तूआ धरुका काउ को अलग अलग लेंगी, इकट सब को बराबर दीखेगों, परसाद बाट है, तो बराबर उनका चलते, जो नहीं के अपने आगए सो बरकत के देते, और के आगए सो ने पूलों सो देते, कि ममता रत सन ग्यान कहानी, अत लोवी सन बिरत पखानी, अती लोवी से बिरती ना बताओ, बिरती का जेसे धना बगत की पहानिया सुनाओ, धना बगते से हो गए, कि जिनने खेट में भीज बेवे खोले जा रहे, घर किनने कई के देखो किसी माटमा को ले आओ, तो हम तुम्हें घर से काल को, किसी माटमा को करे नहीं लिया हो, वो खर्चा कर रहे हो, जिबने खनाने कई नहीं कर रहे हैं, अपिजादी अब नहीं कर, तो जेसे कजाओ ठेज बियाओ, बनो डरो, गए प्यवे के लानें धीज गाड़ी में धरें, और जेसे कए नारी ग महाराण, बन्यक कसर पर रहें सेवा कर भी में का, तुम्हें हम घर नहीं लेचा सकते हैं, अपिजादी नाराण, तो के लोड़ चलो खेत पर, खेताई पर बने हैं रोठी, यहोई पर बने चूकाओं सो बने, और जेसे गए हैं, चो खेत में ले गएं, बजार में गएं, नाज बेती हैं, और आटो सामान ले आए, चामल ले आए, जाल ले आए, गी ले आए, अब सामान होई, ठेट में सब्सक्रान ने बनाई लोटी, वहोई लगो बहुआनों को भोगो, वहोगो समने खाओ, धना को भी पर शाथ में लो, अब धना को उचाओं के साथ हूँ ख तो पिदा नी घर संकार ने, जा संका करें, जूटो बेदे, जूटो, तो नारी लगा दा ही रेता बेदा ही पूरी कीजी, अहर जैसी रेता भई के तई को कहे है, कि तुम्हाँ खेज जबो इन्जा, जो कहे हैं कि हमने फेली मी एरे खेजी करी, होगा उनकों के रहो उनपर, जिस तो होज ना जमा हुपे, पिआओ, अब धीरे धीरे दो तीर चाहतों जो वह जुब कई, बिनके पिदा जी ने ओर से पूची का जु तो हमाँ खेजर नो गए, एक धना आम दियाओ तो खेज को जमराओ कर नहीं जमराओ बिबुने अलिभा जो तुम्हों दना हमें यह तर लगा कि बहुत उस्यार होगा खेती ती यह से ठाले दो दो आंगोर पेकों बिल्कुल लपे नपाय दो आंगोर पे छाले दना के कान में आब आज परीचु को किलाओ सब मसकरी कर रहे जब मसकरी कर रहे हमने जब बहुई जब देंगे तो जम्हें वो काई अब यह से फिर और उने कई धनाने कई दीख तो आवें डराओं डराओं यह से गर तो खेत में अर्याली फेल गई पढ़िया गयां जमो दनाने कई यह भवार अब धना की बाद को पदो परो घर के पिता जी को के धनाने तो रेता बाई को गयां जमें अब भाईया ते खूब ख़बा साथ मन भौ और घर ही ख़बा घर ही लिया भी करें आज से अब यह सो नहीं करने तो अत लोवी जन फिरती बखानी यह अती लोवी हो एसी कहानी को नहीं सुनेगा ममता रत्सन ह्यान कहानी अतिलोवी जन फिरत बखानी त्रोधी सम त्रोधी आनमी होई वासें कहां कहे हैं सब एक से यह बाने के दाई कुई तो काई कुण लचला है पहला है एक कखाना सम पराव रही कि यह से तुमाई चूट लगा जैसे काके लग जै आए वो नहीं मान स क्रोधी कभी जब नहीं है नहीं लड़े काई को गो दो मुदेखा ही रहो एक से मार के पहुंजा रहा हो का रही देह रहा है तो वागोट वो दिखा रहर है एक नहीं है और जहां एक संसार दखाई दे सकता तो उसका जोत नहीं रहे का जिरोदी सम्प और कामी हर कथा कामी आद्मे को बगवान की कथा में मन नहीं लागा बाग है तो काम ना जग रही चुईते हैं उते हैं फुन लबकत रहे नई यह तो देख तो वही ले कामे को हरी कथा अठी नहीं लगती नारज जी सुनना जब काम चरत नारज सब आखी यह कहानिया जाना कामी लोग काम की कहेंगे कथा जो बिरोज लडाई करवावे बारे जैसे मंतरा ने कही ती कही कथा सथ सबत की जैमिद बाड बिरोज बिरोज की कथा कही ती घर में नहीं आरे हो जाएं एजो सुधिन की कथा मा सुधने जो करो बाड सुधने जो करो तो एक नहीं सो कहानी सुनाई तो का ये नहीं अत लोगी संबिरत बखाने यहां फिर लाम जी ने बाड ल्याओ लच्मन लच्मन बाड सरासन आनू सोकों मारे दिर बिसिक करसान हूँ अब मैं समुत्र को सोगना जाएना हूँ लच्मन जी बाड ले आए और जैसर बाड चलाओ उठी उठी उधदी और अतर ज्वाला आग लग गई समुत्र में बाड चलाओ समुत्र में आग लग गई जोड़ी समुत्र अब आए कि त्यलम के रहे दे कि भेवन होई नंत्री जो जड़ लोग है ने ब्यज़त प्रेम होता जोड़ी आगे दे विप्र रूप धर राम्मन का रूप बनाया ना के ठारु महरु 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 मुण नाना तनक धारो बरो मतिकर्दाना लगटक धारो बरत मंगर नाणा से प्रूबया ये सजमाना से प्रूबया ये सजमाना सब ब्राम्मन बनगाओं और सोने के धार में मनी इत्यारी भरके ले आओ जे कौन के कजू पईता खड़ाब हो जे चो पोई है जो राम के लाने जो दान में बटो तो काउने नहीं राखो तो सर्बसदान दीन सब काउ हो जे पाबा राखा नएता हो जम्हदारत खोंदाऊगा हो तो कि ले ले बूम नहीं ले रहा हो तो जर वारी भॉरी का चौह राजा को लरका लेका ओ ठागिए है तो फिरके हम से छोटो नगे नहीं पो बोलिए छोटो नगे तो सर्जू को बेरें टार दो तो ऑब तो सर्जु में डारी आँगा, सर्जु ने कई हम कि ते धरे रहे, ये फेग पानी बर्स जाए अच्छो, तो पानी बर्स तो साब रदन जाके समुत्र में पहुंच गए, वो जब से समुत्र में पहुंचे आज बो समयाओ, के आग लग गई उठी, वो नदे हुआ रहे, अं को काूँ ने, तो हम कैंजरा ठेले, सवच दाती को आकर की जा अरका क्यान लगाओ, मुले ढोल गामार सूत्रपसुनारे, शकल डाल नादे अधकारे, ढोल गामार सूत्रपसुनारे, रोल कामारी सूध बशनारी सकल ताड़ना कि अधिकारी सकल ताड़ना कि अधिकारी जमुत्र बोलो धोल औगमार सूध्र पच्छुनारी मुझे ये तालना के अधिकारी है, का तालना आजो छरीर ही डोल है, जा धूलखों धरोरंदो परे परे कमाव पीमार होजे उते मत, छरीर ही डोल है, और जा जो डोल देखलों तबला डोल देखलों, ये तालन के अधिकारी है, अगर चड़ाएगो अच्छी तरा से तो तेसो कि दालन के अदकारी जैसे दालना वारा द्यक्ती हो बैसे तो अब दो लगेगो शटल दालना के अदकारी ढोल गमार गमार मन है अपने सरीर में गमार मन है जो मन बहुत चटोना चाहता ही, जाने कहां कहां चाहता ही, छन में इते, उते जा थिन में, जो मन बहुत चटोना चाहता ही, जो मन बहुत चटोना चाहता ही, जो मन है, ये दालन का अधकारी जाकों कथा सुनवाई जाए, राम के मंदर में जाओ जाए, जनक जी कंचे, सहर विराग रूप मन मूरा, और ठके तो हो तो जन चंत चकोरा, अगर मन को बस में करने हैं, तो सत्षक में जाओ, और मंदर में भगवाद की दशन करो, तो मन थमझे, और पसुन नारी इंडरिया है, ये पसुन सक्या है, और जिनके लहने पसुन को, जिया में चाहिए, तो जेजिए, तो मैं ऐसे मान लो कुटा, और मालक कुटा में देदे डर्ड़ा, तो रूठ जेए कुटा, आख जेए, दूर बेढ़ जेए, और जाह से चोट सरा आगई तो फिर को पालक दिखाना सो बातरे आखें करी, तो आख में आख मिली, जो इनने पूछ मटकाई, और धीरे धीरे बेढ़ आगए पाउन में, जा किसा आगए, ग्यान भाओ, नहीं भाओ, एक जने ने वुक्रा फरावे की सर्थ रख की थी, एक राजाने, कि को अमाओ, ए में, काउ की बात नहीं मरी, काई बोटों चिरिया की जाता ही ऐसी, कि खा ले और भूमी रे जे, फिर खा ले, फिर अफरा दो, फिर खा ले, संत जी बोले हम अफराए, तो फिर ले अगाए एक भरकावे, कि तो उप कड़वी तो गेलना रही, और ये खरियाई को लेला जो का, और बाए, बतावे, जे तो खावे आवे, तो एक डंडा मारे, मुह में एक डंडा मारे, जब पे अर्याई दिखाए से, पीछे को उलल लगे, उन्हे अब अफरागाई जिया थी, तो जैसे ले गए राजाने का याद तो और माला हो जाना है, बाबा कुने सजार थी, जैसे मिल लेगा, जैसे मिलने को जो आर्याई के लेलो परिक्षा, राजाने आर्याई करी, जो उनके दूप ठाड़े, पिक तुमने करो का, बोले जे खबाए से नहीं अफराज, ये इंद्री है, ये आल प्यातरा बजलती, आज जो खाने, आज जो खाने, अब जो खाने, जाने, काई काई पर जाती ही, इन्हें जेवत, विशाय दिवारत, नितने, नूंतन, मार, जैसो जे इंद्री हैन को खबाओ, वो त्येस के इनकी इच्छा ओर ओर बनात, जैसो खबाओ तैस ही पढ़ेगी, तो समुद्रने का, हम तुमारी साहिता करेंगे, नल नील पढ़ का पुल बनाएंगे, इन्हें बच्पन में मिल गाओ तो वासीर बात, तो ये तुमारी साहिता करेंगे, बंदर लोग पथल लिया में, और जाकों जे नल नील छूलेंगे, वो फुल बन जाएगा, पथर पानी पे तहरेंगे, बानर लोग चले पथल लियाने लगे, में पूरा फुल बनके तैयार होगा, वने महराच, अब तो ठीक है, तो राब जी पोचे का तैयारी करो सब लोग, तो तत्यारी बेटे का सामान मादने ने तो के जोलन है, ये सही राफ जी गए, तो सेट बंद धेंगे, चाड़रा गोराई, जेत बंद धेंगे, चाड़र सब्सक्राइब सेखற आजाजा चुराइब तो राम जी ने जैसो देखो, तो राम जी भाए फुल के पगल में ढ़ाड़े, और ये ये प्रिय सबय जहां लग प्राणी, राम जी सबय प्यारे हैं, तो जल करने देखे, मच्छरी का छुआ मंगरा, एक दूसरे को खा सके, साब, आई साब, उतराया है, उपर राम जी के दर्थन कर रहे, राम जी के दर्थन में भूले, अब इसे बंदरने, चलबो सुनू करो, तो इसे फुल है, और इसे जानबर है तो सेत्य बंद भाई धीर यत, तपी नवो पहमते उडाएं, तो बंद भाई धीर यत, तपी नवो पहमते उडाएं, अपर जल जरन ऊपर, जल जल पार जाएं, अपर जल जरन ऊपर, जल जल पार जाएं, शेत्य बंदू पर बहुत बड़ी भीर हो गई, वो बंदर लोग, वे जल जरन पर होखें जा रहें, वो का उपर नहीं खा रहा हो, ऐसे हुए एक सिने जे खाई, और चार्ट से खोज पूरे समुद्र में ये कई ढरो, एसे एसे जान में, जिन पर बंदर चले जा रहें, वो उन्हें फरकाई नहीं पर रहा हो, वो कच्छू आखात से उड़ रहें, तो बेबी नहीं गिर रहें, और कच्छू पुल्षें चले जा रहें, जैसे लाइं, समुद्र पार भाए, अब उटे समुद्र की बार चरब जाकर के लेका, तो बहुत सिब्राक्ष ठाल है, ये उटे में तो मासा आरी है थे, बिने फलन की का जरूरत, जैंगल में फल बानर लोग ठाबे की तैयारी में, ठाने लगे, अर इसे रामजी का रुखना चाहिए, तो यहां सुबेल सहल रगराई, सुबेल पर बात पर जाकर रामजी पोचे, ओ वहीं पर मिरक्छाला विचाई, उस रामजी दराजे, वहां पर भिवीशन भी है, जिनको मंत्री पद है, वहां सुग्रीम भी है, उनका मंत्री पद है इसे जो जाम मंत्री है इनको मंत्री पर है तो कि सभी मंत्रियों को बुला करके राम जी पूचने लगे पूचा मत सबों सचब बुलाई पूरे मंत्री बुलाए राम जीने का अब अब आप लंका में आ गए तो बो लोग कैसे लड़ाई जिरू करना चाहिए कर इनकी पहले में देखो कि इनके भाव कैसे है उजाके जैसे भाव हुएं उनकी उसी प्रकार का मत्री जो जिया भाव में पल रहे हैं वो इमा जुगे जिनने का पूँचा मत्र सब सचे वब बुलाई जो काई थे पूजो राम जी ने पूजा राम जी के थे मंत्री नों थे सची मैं कहे प्रभू सच मैं में चक टाई कहाओ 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 ने जे ने जे मां ते भाई कहाओ खाये में जे मैं जो भाई कहे प्रेव उठाथो मैं में जग ताई कहाओ खाये में जे मैं जो भाई राभ जी बोले चंद्रमा हो गये हो रहा हूं जिस चंद्रमा में खाला पन कहा है कहा है तो कचुँ उसे बंदर पीचेज में दे बोले कि टुकरिया रेशा काता रही कावने कई नीम को फेड़ा उठा रहा हूं हमें कहें मंत्रियां न पूछ रहे तो मंत्री सब में बड़े मंत्री कौन है पहल से जो राजा सुक्रीम है बंदरों की राजा इन से पूछा आप बोलिए आप मंत्री हैं आप को क्या मात है सब एक कहन लगें कहें सुक्रीम सुनोरा गुराई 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 राम जी बोले, बोलो जो का है स्या मलता, सुग्रीम बोले, ये धर्थी की छाया है स्यांद्रमाम, धर्थी की छाया, तो ये धर्थी की छाया का है दिखाने, रुजा की रही भावना जैसी प्रभु मूरत दे की छेन जैसी, जनक पुरी में राम जी बेठे जे, फिर राम जी में जब भावना लोगन की गई, कितनी इस तरह के लोग अचे, माम योगी, बिद्वान जन, और बीर, और भगवान के भारी भगार, ये साब लोग बैठे से, जनक जात के लोग, जनक जी और महराने जू, सब के अलग अलग मत थे, और भगवान, सब को फुरू से ही दिखाने, जाधी जैसी भावना आती, बिद्वानन को बहरात दखाई देते, योगियों को प्रकात दखाई देते, और बीरों को बीर रत दखाई देता, भगवान के भगतों को इस देव दखाई देते, जो भगवान के भगत है, तो बिद्वान के इस देव बन के दखाई जै रहे, और जनक जाती के लोगन को, तो सगे सज़त दखाई दे रहे और जनक जी को मारा ने जुपो अपनो बेटा सिसु छोटा बच्चा दखाई दे रहे तो जो भावना से भगवान को देखा एस के ही भावना संसार में चाह देवता को देख लो वो चाह काई आदमी को देख लो तुम्हाई जैसी भावना है तेस्वाई को दखाई देगा तो यहां चंद्रमा सुग्रीब को दखाई देरा के पिर्थभी की चाया है कई और बोलो तो दूसरे बोला लगी का बोले मारा चथी है राहू गए को मारा चथी है राहू काई को कुर में बचिये स्यामता जोई मारा चथी है राहू काई को मारा चथी है राहू काई को कोई कोई कहने लगें के फिटाई हो जाना तो करिकर पर जात जिसे चोट गलत तक तो कोटो कुटाओ है चंद्रमा कोने मारा राहू ने मारो राहू ने तो ये को कह रहा है ये कह रहा है बिभी संद मंत्री साथ ये अपने बड़े वज्जा की लात खाकें आए बड़ी दर्वारत तो ये ने चंद्रमा कुटो देखा रहा हूं पुटेगों कुटो ही दिखाई देखाई देखा रहा हूं तब तक एक बोले हम बताए मने आत्मों बोलो तो दूसरे बोलन लगे जब बिदर रति मुक कीना वो सारे भाग सा जिकर हर लीना छित्र को प्रिगट इन्दे उर्माई ओ तैमग देखिये ना वो परचाई एक बोले है के रतिकों को बनाओ बेदातान है सो चंद्रमा को बीच को भाग काठ लाओ चंद्रमा में होगा ओ छेद में उस्चेद में माई दिखा रहा हूँ आकाज सो वो है लीला पन्स यह कूँ बोल रहे कजि आकाजी भोल रहे खाए कई इनके अंतर छित्र है कैसो जैसे भईन भईन में छित्र हो जाए बज्ज़ा को इससा को खा लेए बज्ज़ा तो बाप की पिर आत्मा हुमान अरेबा के छेत्र होगा कि तुम हमाइन होईन नैजा तो अंकर को छेत्र हो गया कि तुमने पिता मध्यवर मार हुई राकि उ दूराम हुरना हुई हमाइन बाप को clar तो हमें का छोड़ सकत बुट राम के हाथ में हाथ देगा गाओ पिता अंगती, इनहीं खेद्र है अपने परिबार में शिπαर है कि मैं एक दुसरे से भाएबीट हैं to अब कहुंहों रहें को गोलबे भूँ, राम जी बोले हमाई कह गु दि कहिं प्रमगरल बंदु छतरिकेरा कहिं प्रमगरल बंदु छतरिकेरा अज प्रिय जान तो दीन बसे राँ विश्ट चुट तै विश्ट चुट तै विश्ट नर नारी जान तो दीन बसे राँ बसे राँ रभ जी बूले चंद्रमा को बज्जत जेहरे तो अपने भाई को हिर्दे में बसाएं तो जो बिस्की मिलमा किरने भैका तो इस तरी पुर्स जो पर रही हैं पत्नी से पत्नी दूर रहा तो बो अलग ही लेगी और बो अलग ही रहे पत्त को जलाता है इसलिए जब चंद्रमा को नश्कत दे में तोनों हनुमाजी बोले महारा हम तो रही गए भूल भी थी तो तुमों बोलो तो हनुमाजी बोल परिक्का बोले कहे मारूते सुथ सणाओ प्रभू स्थी गोमार प्रियदा मारूते सुथ सुनाओ प्रभू सथी गोमार्य फ्रियदा तब रे मुरत रे पथे फे जब नापाद तब रे मुरत रे पथे फे जब नापाद बे अनुमाद नी भोले महराज आपको चत्रमा दासे हमने प्यारी नहीं तो हमाई दे में आप बैठे वो दिखाते नहीं और चंद्रमा प्रियदास है तो इसे दिखा रही आपकी मुरती की खाया आप सामरे हो तो चंद्रमा के हिर्दे में आप बैठे हो जो कज्जा की रही पाबना जैसे अप्रभु बोरत देखिये तेन से थे और जो अपन में भीरत एक वेर संकर जी पार्बती जी जब्याओं के आई तो पार्बती जी भोलें के ने धिर्मन करी हैं चलो संकर जी बोले का जा रहा है धिर्मन कर वेर जैसे चंसार में चल रहे है मेरा तूडूब है यह बोले काइफों इतने शरीरदारी है उठने ही उनकी मत काइफों चल रहे हैं यह ही बनी रहा हूं मैं बोली ने चलने जो है संकर जी बोले चलो नंदी संकर जी और पार्वती दोई जने बैठे और जैसे संतार में कोचा नंदी उतरे सो मेला मंडल एक जागा ठाने जी पानी भरके आई तो बात हैं कर रहेंगी ठाने दोनों दखा गाएं चाह भेलें…. अए देखो थम कैया संतोस्थ है गो पियला इंको मारेंगे प्याला इखो के दोई प्याथे और यह कई जोडर नंचाह तो यह कई कहने है और आप यह का दोड़ नंचाह काऊ यह काहिके द्यान नचाहन हुम आप इनक दियार ना कऊ वैंटी तो शंकर जी ने दूर फकर लई एजे अवे कैसे लड़का जे फुरियन पे बैठा ताबारा तुब्वे बैठे निन्ने दजवा रहा तुमोले काई साफ तुन्ने लोग चेरा देखे विन्हें कुछ तुदे हैं लोग चीरा देयारे स्रीमाद जी जोर फकरे स्रीमादी बैठेयारा अब मैं कह रहा हैं इदे चलने तो जलने कि हैं लोग चीरा शंकर दीपने कहीं कि अब इनकी तो है भावना लोग चीरा तो अब का करें तुम उठरी आओ उठरी आओ जैसे बेब पारवती उठरी हो संकर जी बैठ गए और जब संकर जी बैठे कड़े गाओं में भाई सो महला है सब ठाणी हो गए पुली दोष्ट संगना देर में जाता तो जाता भलो नलक को पाता ये नलक में परेश्माल लई पिचारी सूधरी है तो डूर फगराई पर रहा को चंटा अपन तो बैठो पर रहा पर जब पर गए सूधरी से जात आरे ले रहा तकर जी ने कई का करी ने तो उतरिया अगे आगे चल रहे आगे बैठी थी पंच्यार तो जैसे देखे तो बोले देखो पूर को लोग देखे को हैं ये सादन लाए ना बाप सामान करें और ना ये कव बेठो पिचार लाए काई खुझार जी बोले देख लाओ संसार कोन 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 के कहें चलो तो पूर्ती नहीं हो रही है काउ के कहें नहीं तो अपने हिसाब से चलना चाहिए संसार में या या जैसी भावना उस विरकार की मानी कोलते हैं एक जगा एक आदमी पड़ो तो खांटन में वो बजार से वो जैसे चार आदमी आ रहे थे तो जैसे चार आदमी आए तो बेब बेब निगा गई तो मुझे काई था चोपो परो एक बोले हम मता हैं जो है परिया परो जोरीगी नी अधीप्रबल जाजत भीती रहे चोड़ी कीदी याजत बीची रहे ताथे काचो में प्ला नहीं दरीर कोचें परी चोड़ी करी जाने पूरी राद करीं वह चोड़ी यह को बोलो करना ही तुमाही बाद ठीक नहीं जाएं है हमें नहीं लग रहा हूँ वाया अजो मड़िया पर तुए ना कियल की किनार इस्तो नहीं बोजाने का दुख्या पर तुपूए है है हो बोलो हम मत आ रहे है हारो हुए जुगा में ओमर पीग उस्रा ताचे काटो में पड़ा हूलो अप़ो जाने जुगवा में आरका उपे तो जाए गप भलाओ ने थी तो जाने पी लई है तो डरो जो जो आणी है इक बोलो ना इंत भई टांबाद आमें चैस रीने गुपकाई जो आणी तो जा तो पीजे तो घरवारी जला रहतों के ना काई को न रो रहतों जो कि भे बोले सादू है जो कि सादू है सुकादल मैं न रो कि याओ सब सो मैं सादू जगे करके जागे मैं सो सबसु बैसा जो जगे जागे जागे मैं सो राम द्यान में बचने मरमन जाने को इनने काई जाद हुए है कि एक जने बोले सुमाई बाद हम के जमाने जई तो फिस तक जब कि प्रमान हम जब सामने पर जगा आखे देख लो तो बेई गहते है लो ओले उठो बढ़िया तो बाई याँ खुली ते हैं यूगे बढ़िया ते उससाब घर बढ़िया हम का के बढ़िया जाए जब साने के बढ़िया जाए में जब बोले हम नार्या काई मरमाई दूसरे पे बोले हम जान रहे हैं काव साफ ओवर पी गए तो जुगा हमें हर गए थे आभ बोलो हम जुगातों पत्तव ने जानत के सोगों ते तो प्रत्षाद में बोले हम बतार जो महतमा हैं बोले जैसे क्राइम महाराज कैसे परेकादर में का सृति कर रहे है बोले काई कोंपाप में डार रहे हम नग्या महतमा तो बोले पोहुट हो जो बोलो बें बोले हमें तो मुखार चलो अपने महत्मा है न मर्या है भूले तो आपने मोगा है अलग अलग दिखाई नहों एक बिन मैं इसें बोले मन रूपी दर परे रगो जैसी इस रेटी देखाई मतरू पीजर पढ़े रगों जेदी दुरेंच दिखाय नहीं को वला न मुराये निजमत जोँ दर्गा नहीं को वला न मुराये निजमत जोँ दर्गा मैं भुले मन रूपी दर्पन जेशो रखो है जाको ताकों तेशो सत्तार दखाई देता बढ़े आकों बढ़े दखाई देथी मांदार कों ही मांदार दखाई देथ जो जियतो है वो सत्तार को अपने इसे नापन लगा विश्वास ही विश्वास कर रहा है वो विश्वास है में लुट जाता अन्दा विश्वास होँद एक विश्वास में तीन आखें होती शकर जी ये मिस्वास और इनके हैं तीन आखें ये जियान की आखें एक बहराग की आखें अज ये तीसरा नेत्र वो जलाने के लिए है जिकार जे क्रोट का नेत्र है जिकार जे जाको जे सो मन रूपी दरपन रहो उसी यही धर्ती दिखाई उसे ही सब दिखाई दे रहे हरो पाच लगो चसमा लगाए सो हरे दीबादे दिखाई दे रहे है लाल लगो सो लाल दिखाई दे रहे है और सुपेज लगो चैसे कुछ 200 दिखाई दे रहो है तो बुह विभी दीक का चसमा है सब दिखाई दे गिया चैया, परमाद मां, जिस शब मंत्रियों का मत लेते, अब क्या करना चाहिए, सीधी चलाई कर देवे, अनका महराज चलाई नहीं, अब चलाई नहीं, एक बेर ओर दूद बेजो, का अब दूद पोने बेजो जाए, हनुवान ची गैसे, अब की में अंगर जी बन दूद हो जाए, चैज़ अंगर जी से बुलाई पास में, और बोले, कि तुम लंका में जाओ, और हमारे काम से जाओ, तो अंगर जी ने कही, काम मुद्द आप बात करेंगी, तो राम जी बोले, काज्य हमार, यहीं जो घ्यान का सरूप है राम जी, यहान ही जहां होता, वो दूस इसरे उपो काम नहीं बेगार है, बाके सक्या काउना बुरो करो हुए, तो वो जो ही कहते हुता से भगवान, सब को भलो करियो, कीजे के हमाओ करियो, सब को एक सा देखने बाला, और जहां क्रोधी है, वो अलग देकर, वो क्रोध के मासी देखे, तब जाने हम समय माता, ग्यानी लोग है, इनको ग्यान नहीं है, और ग्यानी तो कहिजेंगे, अब भोई बात रामजी ने कहीं, कार्य हमार, वो ताथ से हिस होई, और रिपसन करोबत कही ही होई, जुस्मन से ऐसी बात करना, कि बाकों भी काम न बिगरे, वो हमाओ काम बन जाए, ऐसे तुमने काम में जाना, और क्यों कि तुम्हारे इस पेता थे, वो जाबड से इस बितता भी की, यहीं समय बाने को बिराम देते है, यह चार बती, जीत मुने डूचते, बज यहीं पर बिराम है, राप जी बोले, चैट का हम बताएंगे, हम बोलो, बोलो आप, आप, बोलो, आप, बोलो, जाको चैट्र मा को बच्चत जहरे, तो अपने भाई को एर्दे में बसाएं सो जो बिस्की मिलमा के रने भैका सो इस तरी पुरस जो पर रही है पत्नी से पत्नी दूर रहा तो वो अलग ही लेगी और वो अलग ही रहा फिर है पत्त को जलाता है इसलिए जब संद्रमा को नस्ट कर दे मैं तोनों हनुमान जी बोले महाराण, हम तो रही गए भूल भी थी, तर तुमों बोलो, सो हनुमान जी बोल परिक्का बोले, कहे मारो तर्सो तर्सो नाओ प्रभो, सथी तुमार प्रियदा, प्रुड़ सुन्ट तर्सो नाओ प्रभो, सथी तुमार प्रियदा, तर्सो नाओ भी थी, तर्सो नाओ प्रियदा, रहा दो बेंगे अन्माजी भोले महराज आपको चंद्रमा दास है हमने अग बियारी नहीं तो हमाई दे में आप बैठे हो दिखाते नहीं और चंद्रमा प्री जास है चो इसे ढखा रही आपकी मूर्ती की जया आप सामरे हौ तो चंद्रमा की हिर्दे में आप है रेठे आओ, जो कज्जा की रही पाबना जैसे, अप्रभु मॉरत देखिये चेन से, और जो अपन में भी रही, एक में संकर जी पार्मती जी जब्या हो के आई, जो पार्मती जी भोलें के ने एक धिर्मन करें हैं, चलो। संकर जी बोले, का में ज़ॉ रहा हुआ, इतने शरीरदारीे, उठने उनकी मत, काए फो चल दी, यह इंग के बनी रहुए मैं बोली निए चलने जो है, संकर जी बोले चलो नंदी, सो नंदी हो गए सज्जार, संकर जी और पार्बंधी दोई जने बैठे, और जैसे सतार मैं कोच्छा नंदी उत्रे, सो मैला मंडल एक जागा ठाले जी पानी भरकें आई, सो बात हैं कर रहें की ठाले, तोनों दिखा गाई चो भेले, एह, देखो थो, क्या सुन्तुस्थ हैगो, प्यला इको मारेंगे, जो के धोई प्यठे, और ये को कम चोड़ नंजा, तो ये काई से हो बाब येला है मारे ल संकर जी बोली तो ये काम कर लो, तो बैठी रहा हो, हम उतरी जा, जो फार मसी बैठी, तो संकर जी ने दूर पकल लई, ए जे अब एक कैसे लरका जे पुरियन पे बैठा ना मारा, तो बे बैठे ने दे ज़वा रहा, तो बोले काई साफ, तुन्ने लोग चीरा देखे, ब जो बैठे आरे स्रीमात जी, जोर फकरे स्रीमाती बैठी आरे, अब मैं कह रहा है, इदर चलने ठोंजने, जेहें लोग चेरा, जब इनकी तो है वावना लोग चेरा, जो अब का करें, तुम उठा रहा हो, उठा रहा हो, जे सिव बेब पार्वती उठरी हो, शंकर जी आरे, कड़े गाओं में भाय सो महला है, सब ठाणी हो गए, बुली दोष्ट संगना देर में जाता, जाता भलो नलग को पाता, ये नलग में परिष्माल लई पिचारी सूदरी है, तो डूर फकरा, फिर आपको चंटा अपन तो बैटो पर लाँ आपन, जब पर गई सूद सुदरी सुदरी ने कई काखरी ने तो उतरी आप, तो अब नोग दोई जब उतर के, आगे आगे चल रहे, आगे बैठी टी पत्यार, सुदरी देखे तो बोले, देखो, मूर को लोब देखे, को है, पे शादन लाए, ना बाप सामात करे, उना ये को बियठो, फिर चार ल को ले, देखलाओ संसार, कोन-कोन के कहें, चलो, तो पूर्ती नहीं हो रही है, काउ के कहें, नहीं तो अपने हिसाब से चलना चाहिए, संसार में, तो या, या कहा जैसी भावना, उस विरकार की मानी बोलते हैं, एक जगा, एक आदमी पढ़ो तो, खांठेन में, वो बजा से उजे से चार आदमी आ रहे थे, उजे से चार आदमी आए, सो भेव, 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 नहीं निगा गई, चो मुझे कहें, चोपो परो, एक बोले, हम मता हैं, जो है, भडिया, भडिया परो, चोरी की नी अधीप्रबल, यागत बीती रहे, जोरी की नी अधीप्रबल, याज़त बीती रहे, तासे काचो में पला, नहीं दरीर कोचें, तासे काचो में पला, नहीं दरीर कोचें, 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 परी चोरी करी जाने, पूरी राद करी, वह चोरी, ये को बोलो कर नहीं तुम्हाई वाद ठीक नहीं चाहिए हमें नहीं लग रहा हुआ या जो मड़िया पर तुए ना क्याल की किनार इस्तो नहीं वो जाने का दुख्या पर तुपूए है है हो बोलो हम मत आ रहे हारो हुए जुगा में मोबर पीग उस्रा टाचे काटो में पड़ा उलोओ-पेनो आफो जाने जुगा में आरगाउ पर तुझाए गप लाओ ने थी सो जुआने पीलाई जालाई तुढर तुझा रओ जुआ जुआ लो जुआ ने जुआ जुआ धो जुआ है सबसो मैं सादू जगे जगे जागे मैं सुझागे मैं सुझागे राम ज्यात में भगने हैं मरमन जाने को राम ज्यात में भगने हैं मरमन जाने को इनने का सादू है कि एक जैने बोड़ेगे तुमाई बाद हम कैसे माने जगे तो बोले फिस तक किम की प्रमान हम जब सामने परो जगा के देख लो तो बेई गए प्यालों बोले उठो बढ़िया तुमाई आख फुली ते हैं यूगे बढ़िया ते उस सब घर बढ़िया हम का के बढ़िया प्रमाई दूसरे पे बोले हम जान रहें तब जुगा हमे हर गए थे वह बोलो हम जुगा को पस्तव ने जानात के दो तो प्रत्री कान्माई तो लूट हम अधा जो माथ में बले जैसे करा महाराज कैसे परीकांटन में का स्रिद्धी कर रहे विले काई को फाक में डार रहे हमने क्या मात्मा तो बोले को हो जो बोलो में बोले हमें तो मुखार चलो अपना मात्मा है ना बढ़िया है अपने तो मुखार क्या लाओं गुले चो अपनों बोताया लग्या लग्या दिखाई दा हो एक बिन मैं सें बोले मन रूपी दर पढ़े रगो जैसी ज्रेची दिखाई मन रूपी दर पढ़े रगो जैसी ज्रेची दिखाई नहीं को वला न मुराए निजमत जो जर्थाई में बोले मन रूपी दर पढ़े जैसो रखो है जाको ताको तैसो सत्तार दिखाई देता बढ़े आको बढ़े दिखाई देती मांदार को ही मांदार दिखाई देता को जाको जो याज तो है वो सत्तार को अपने इसे नापन लगता विष्वास ही मिस्वाश कराई औहो विष्वास ही में लुट जा तầ एक विस्वास में तीन आखें होती संकर जी यह विस्वास और इनके हैं तीन आखें यह ग्यान की आखें एक बहराग की आखेंड़ू जिया करें जिलाने के लिए हैं तिरका जे जाको जे सो मन रूपी दरपन रंगो उसे ही धर्ती दिखाई उसे ही सब दिखाई दे रहे हरो पाँच लगो चसमा लगा है सो हरी दी बारे दिखाई दे रहे लाल लगो सो लाल दिखाई दे रहे और सुपेश लगो तो जैसे को जे सो दिखाई दे रहे तो वो विवेग का चस्मा है, सब दिखाई दे गया, चाहिया, परमात मां, जिस सब मंत्रियों का मत लेते, अब क्या करना चाहिए, सीधी चलाई कर दे मैं, अनका महराण चलाई नहीं, अब चलाई नहीं, एक बेर और दूद बेजो, का अब दूद कोने बेजो जाए, हनुमान जी गयते, अब ही में अंगर्ची बन्दूद भीजो जाए, चो अंगर्ची से बुलाई पास में, और बोले, कि तुम लंका में जाओ, और हमारे काम से जाओ, चो अंगर्ची ने कही, कि काम को ताफ़ बात करेंगी, तर आप नी बोले, काजे हमार, परमात मा जेई, जो गियान का सरूप है राम जी, गियान ही जहां होता, वो दूसरे उपो काम नहीं बेगारा, बाके सक्या काउनों बोलो करो, तो वो जो ही कहते होता से, भगवान, सब को भलो करेंगी, पीजे के हमाओ करें, सब को एक सा देखने वाला, और जहां करोडी है, वो अलग देकर, वो करोड के मा सी देकर, तब जाना है, अब समय मा था, सत्थ की सांची जब आपको दोड़ा कर जा, कर्द्धे, कर्द्धे हैं करोडी, अग्यानी लोग हैं, इनको ग्यान नहीं है, और ग्यानी तो कहेंगे, अब भोई बात राम जी ने कहीं, काज हमार, वो तास हिस होई, वो रिपसन करो, बथ कहीं होई, जुश्मन से ऐसी बात करना, के बाकों भी काम न बिगरे, वो में जाना, और क्यों कि तुम्हारे एक पिता थे, वो राबर से शिकता भी की, यहीं समय पाने को बिराम देते हैं, यह चार बत की, जीत मुना डूचके हैं, वो रही पर बिराम हैं, कुई का के देखे दे, आजाते हैं राम जी बुला के जिमें, राम नाम अच्मी का हैं, कोई का के देखे ले, राम नाम अच्मी का हैं, कोई का के देखे ले, राम नाम अच्मी का हैं, कोई का के देखे ले, आजाते आप कोई बुला के देखे ले राम नाम अतनी जाए काके देखे ले आजाते है राम जी बुला के देखे ले करण साथा बुला के कीकज तरह राम जी बुल खिसखे ले भी बुला कैजिक्श남 के देखे ले राम नामम का मत के देखे ले पाललस मे बुला के देखे ले सहलाच जैती रखना लगा के देखने आजा के रामजी बूला के आजा के मेरामजी बूला के देखने साम नावत बीटा है आजा के देखने आजा के तुलिटा है की देखने क्त्व करें मेgen जिस घर में समान नहीं महमान कहां से आए जिस घर में अबमान बरा भगवान कहां से आए आजाते है राप दिक बला के देख ले आपना में अतमीजा है वोई काँए देख ले आजाते है राप दिक बला के देख ले आपना में अतमीजा है आपना में अतमीजा देख लेख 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 आपना में अतमीजा देख लेख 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 क्श ECB आपना में अतमीजा ख़्यों का देख grosग लेख में डिर वेख लेख लेखut लेख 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 avec लेख लेख में अतमीजा को भановा है में अतमीजा है वें लेख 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 क सबड़िफ़ ती रम जे रम जे जे राव जाते हैं नाम जे राव जाते हैं नाम जे राव जाते हैं बोलिए जुट्यारा उठके इसब को नमस्कार करके और जब चलते हैं अंगजी जब लंका में जैसे पहुँचे नगर के दुवारी के देल है चोराओ वो लड़का खेल रहे बोर जैसे अंगजी पहुँचे हमारा पूरा समाज आगे बने कौन है राम को नहीं जानते हैं अगर रामन को लड़का बोलो हाँ जानत है हमाई पेता जीव उनकी पत्नी हल ले आए वह राम अंगजी बोले जिनके भज्या ने तुमाई भूगा की नाक्कान काटे बेराओ बात आई बात बही बढ़े आई और यूगल तरुण है दोनों जुवान हैं अर अंगजी के लाने तेरे अंगजी का लात उठाई अंगजी पे लात उठाई लात मार दें अंगजी ने पकल लई केज कल लई लात तुमाई भूम भूमाई भूमाई पहले फर पचालों दाक्ती में जितने लर्गा आजब बुदे हिना कैसो आओ हिना कैसो आओ भीर को ढूट भीर भीर काई तूट भीज़ा ज़ा का यहां कैसो आओ बोले हमाई को तुमाई हमाई पेजाजी की तुमाई बढ़ता रहिकेले रहें काभोग है मब जनते को इंताये मब जनते को इंताये ते हिदकारन आयों भाई मामन जद्यद्वे रही मिजाई इदिकारन पे आये ते हिदकारन आयों भाई हमाई और तुमाई हमाई जड़ा और तुमाई में से सरही कभव लावट में दिमांग और रहा बाल मानर में ज्याना हम ज्यानत हैं आपके जो पेसर है बहुत अंचे कहाँ भुले बाल कैसो है मन्जे में हैं अंगर जी बूले दस दिना बाद में तो होई पूच्छा उसु बतरात रच्छो कि यह हमाई पिताजी है वोई तुम पहुच रहें 10 रो दस रो दस दिना में तुम पहुच रहें कोई पाली को जो नमाफ में चरतो भाई को अंगती बोले हाओ अचब भापालक अंगत बही पालकर पालक उपजेओ बंस अनलक को लगठालक जैसे मात में गात हो जाता बार देखों प्यदा हो गाओ एक गर्म ना गए हूँ केरों से पेट में आओ तो मठाई कि मैं तब यो गर्म करें अगर्जी ने गई खाए हूँ हमने दोगा करदा हूँ बले में जे मुखता आपस दूर तक कहाए हूँ जाने तेरे बात को मारदा हूँ सुनिया कब है अगल देदो अपने मुखता ना काहिने मुखता अरे तोई डर है रावण को बनो तेरे पिता का मैट्र है वो बदलो लेले मुखा है अबे अकर भूले सुनसट हो ये वेद मन जाके सुरे रंगबी रहे नाइटा के वे उंसको होता है जिसके फराहतमा हुते में न और जिसकी हिंदआ में फराहतमा का बात है वो काउं से भीद नहीं माना था, वो कच्छों वो कर रहा हो, सो हो रहा हो, हम काउं काउं की कहते हैं, अगती कहते हैं, सुदसट भेद हो यह मन ताके, फी रगमीर हिर रहे नहीं जाके, वो रगमीर कोन हैं, का जिनकी तुम पत्री को अहरण कर ले आए, रावण बोलो, ऐसे मन उसमों हैं, जिनको हमाई राच्छा सरून खा रहे हैं, खाए ने साथ और दिबसने से, ऐसे मन उसमों अनेक हैं, और जिन जानता नहीं है, मेरे बल को नहीं जानता, अंगती बोले, हमने कच्छों सुने थे रावण, एक रावण तो वो है, पाचाल में बली को दीतन गाओ, तो बावण भगवान ने अपनों बन देदाओ, वहां के लर्कन को, छोटे छोटे छोटें को, तो सबने गेर के पकल लाओ, और फिर घुरसार में बांदाओ, और पिर चाबकन से मार दे रहे, जैका ये, आज एक तो वो रावण हैं, और एक रावण को सहस्रावाओं ने पकर लिया, और हाथ बांद करके, और खौने में ठिका दाओ, और दसव सिर पे दस दिया धरे, और दोसी समय, नाप देख रहा था बाना सौर, एक तो वो है, और एक रावण, जहां देवताओं के लोग में चला गया, सोई दीब में, एक पूरी डुगरैन पकर के भैघो, तो चलोगा पाताल गो, एक बो रावण, बोले भी रावण न नहीन, रावण भू है हम, दिकपालन में नीरबरावा, जिक पालन में नीर भरावा उन्पो जैसे कलम और सुनावा जिक पालन में नीर भरावा जिक पालन में नीर भरावा प्रूम्ठो जैसे कलमोह सुनावा प्रूम्ठो जैसे कलमोह सुना drug सुना def. लिदिध्व के थिता मुठ तरवा यहां में क्वलावन हुए कि बूडसार में बधूर ओ झातियादारी यह नाईं अंबे रावने कि दिख्युपाल जिताओं के हाथी बेरों को वादी भरन आए और निकार आजा के लड़का की बात लगाते हैं इने दवसिनों की बात कहता है अंगर जीने का कदेको मेरे प्रभो हो मेरे प्रभो गयाते हैं कि इनके यां जो भी दूट आये हैं बेर दूट युमाई भलाई कि इंकों आये हैं बेरे प्रभो कभी दुपिन चाहिते कि तुम मारे जाओ मेरे प्रभो कहते कि तुम्हारा भी इता हो और हमारा भी को उनकी पथ्ड़े दो जावर ने का तूँ आ गया जई बाट में तो हमने अपने भाईया को नहीं मक्सों का श्रकारदा उलाद मारे के जिने का अंकत जी ने का इसमें देना पड़ेगी हम लोग आपके हैं अगर तुम्हें इतना है तो और लोग बोलेकर अंकती बेटे पूझ पे और रावर के सिं सुनों अगर जो में चलने सके सट टारी तो फिरे रहा सीता में हारी अगर मेरे पाउं को कोई चिका देगा तो मैं कहता हूँ कि सीता को हार कर सब चले राएंगे रावर ने का कर दो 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 पकर कर पचाड़ दो और जैसे बीर आए और ये तुमने उठा पाएं मेगनाज तरी से कलोरों आए उनने भी नहीं चिगा पाओ तो रावण ने कई हमाई न ठेक देमें और जैसो आओ रावण से अंगद ने लात धालाई बेर अंगद ने का हमाई पाउं शुबे से का उरम जासे लाम जी के चरण शुगो आई मंपत गहे नतोर उमारा हमाई पाओं पक्रे से सेरा कल्यार नहीं होगा होगा तो रावण जी के चरणों से होगा तो रावण सर्मा जाता तब तक अंगद जी ने दोनों हाथ धरती में पढ़के तो रावण के जो मुकुट से तो बेर सब धरती में गिर गए तो अंगद जी ने चार मुकुट पक्रे औ और फेक दाए राम की सेना में, राम जी की सेना में जयता, ऐसे लगो मानों दिन मैं इतारा गां चूट रहे हूं, सब इने देखा, सब तक हलमाची ने का, कोई मत दरो, ये सब, ये क्रीज दसकंतर केरे, आवत बाल तनाय के पेरे, ये बाली के बेटा जथेते हैं, कहें, किस साम दाम दंड बेदा, नेफूर मसाय सदा कहें देदा, बेद कहते हैं, साम दाम दंड भेद, ये राजा के अंदर गुन होते हैं, देखोणी ही आए, राबन को परमात्मा से बिमजान कर भूपोन, वहां राबन को छोड़ के चलियाए, ये परमानी को गुनाब है, वोले फिर वेडाबन को जदेखें पनाओट, पिर वेड़ राबन को ते Hackira मुझा, बेर कर लोड़ा से बिम् सादे कहने, जए को आ कुन से, राबन को जए, इभाबन को परमात्मा होते हैं, साम नेखुया को छिर वे घए, उपुराब। आपको तीदे महाराजी है जोड़ता हूं आदरनी महाराजी है जै सरी राम हर्यों हर्यों हमारे इस अथा इस कारत्र के यजमान है याँ जोभाग है उनका, उनकी पुल्नों का उदे हुगा जो उने यह जमान बने का मोगा मिला इस गाल जाले में, पानी है पर इस गाल जाले में, पानी हो तूबार जिस गाला हो कि द्यू जाला है जो हम, तीर्थास बदंदधंशिव वेरंचे नोखंदधंश्रण्यम प्रेत्यार्ति हम प्रणत पाल भवावावण बमसी वीभूशित करावण नवनीरदावावावण पीतां बरादरुन बिंच बफलादरोष्ठाद। पीतां बराद। पूर्णेंदु सुंदर मुखादर्मिंद नेत्राद। प्रिष्नाद्परंखिमपिताद्वमहं नजाने। नारायनं नमस्कृत्यनरं चैवनरोत्तमं देवें सरस्वतीं व्यासं दतो जय बुदिरें श्री रामह शरणं समस्त जगताम रामं बिना कागती रामेण ब्रदिहन्यते कलिमलं रामाय कार्यम्नमह रामाय कार्यम्नमह रामात्रस्यति काल भीम भुजगों रामस्यसेवं बशें रामेण भक्ति रखंडिता भवतु में रामत कर्मे वाश्रय हुआ नाम बुजश्या मलकुम लांगं सीता समारू पितवाम घांगं पानो महां शायक चारुचापं नमा निरामं रगुवंश नाथं नमा निरामं जे जे श्री राधारमन जे जे नवल किशोर। जे गोपी शित चोर प्रभू जे जे माखन चोर। चर्णों में खाऊ सीता राम तुम्हाए चर्णों में मुझे को तहार साधा मिल जाए जि अराम तुम्हाए चर्णों में यदी प्यार किसी का हो जाए जिराम तो आए जर्णों में यदी प्यार किसी का हो जाए दो चारों की तो संसार उसी का हो जाए संसार उसी का हो जाए सी आराम तुमारे जर्णों में सी आराम तुमारे जर्णों में कर दो हो जाए जर्णों में लाए जाए जिर्णों यह जाए जलह को जवशना कितरे जजशना चाना शबरी ने कहां थे वेद पड़े सबरी ने कहां थे वेद पड़े गणिका कब यक कराती थी जिसने छल देश कालेश नहीं जिसमें घर देश कालेश नहीं श्री राम उसी के हो जाए श्री राम उसी के हो जाए श्री राम तुमारे चर्णों में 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 रावण ने प्रभू से वेर किया रावण ने प्रभू से वेर किया अब तक भी जलाया जाता है बनभक्त विवेशन शरण पड़े हर बार उसी का हो जाए करवार उसी का हो जाए सी आराम तुमारे छरणों में सी आराम तुमारे छरणों में याद प्यार किसी का हो जाए याद प्यार किसी का हो जाए सी आराम तुमारे छरणों में कर दो जाए सी आराम तुमारे छरणों में कर दो जाए सी आराम तुमारे छरणों में पहलाद तो छोटा बालक था पहलाद तो छोटा बालक था पर प्यार किया पर में संसार का हो कर ख्याले ना इस बार उसी का हो जाए इस बार उसी का हो जाए सी आराम तुमारे छरणों में याराम तुमारे छरणों में पियार किसी का हो जाए याराम तुमारे छरणों में संदार उसी का हो जाए सियाराम तुमारे चर्णों में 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 जनके मात्र वात्सल्य मैं छाया में हम सब रामचरित मानस ज्याने के कालाब ले रहे हैं भगवती हर सथी मैया को नमन करते हुए परंप्रिया आप सभी के पूजनिया बंदनिया स्वामी राजा राम नंदी महराज जो किस प्रतिकूल छेत्र में भी अपने अथट प्रयाग से अपने संकल्ब बल से यहां आयोजन कर रहे हैं उनको भी बहुत-बहुत साधुवाद इसमें है सभी छेत्र वासियों सभी के हिर्दय में भी राजमान परमात्मा को मेरा प्रणा आप लोग लोग पिछले पाँच दिनों से राम कथा श्रवन कर रहे हैं राम कथा के मात्यम से कुछ चर्चाएं श्रवन कर रहे हैं हरी अनंद, हरी कथा अनंद भगवान अनंद हैं और भगवान की कथाएं अनंद हैं तो भी अनेक प्रकार से संत और भक्त कहते हैं, सुनते हैं जिससे कहने वाले का भी उत्धार होता है और सुनने वाले का भी मन और जीवन पवित्र होता है आज बंडारा है इसलिए संचेत में हम लोग चर्चा स्रवन करेंगे मेरे लिए तो बड़ा कठीन हो जाता है लेकिन आप सब का प्रेम स्वामी जी का प्रेम खीच लियाता है रोज आना जाना महां से बड़ा कठीन हो जाता है और कुछ हम लोगों की साधना भी चल रही है इसलिए समय का भी अभाव रहता है आप कथा सुनते ही हैं कुछ सार सार बाते हैं मैं आप लोगों को थोड़े में कह देता हूँ भगवान के कथा साक्षा भगवान का स्वरूप है यदि राम जी का चरत्र हम सुरू से लेके अंद तक देखें राम जी ने वह सब कुछ किया है जो एक आदर शमानों को करना चाहिए इसलिए उन्हें मर्यादा पुरुशुक्तम कर देखें भगवान के अनेक अवतार हुए जितमें दो मुख्य अवतार हुए रामा लोटार और कृष्णा वतार हुए रामा वतार में भगवान मर्यादा पुरुशुक्तम कहलाए और कृष्णा वतार में लीला पुरुशुक्तम कहलाए मर्यादा उन्होंने इस्थापित किल ती कैसे जीवन जिना चाहिए यह सारा ब्रह्मान्द मर्यादा में ही है सूर्य भी अपनी मर्यादा में है यदि सूर्य मर्यादा छोड़ दे तो जीवन संभव नहीं होगा विचार करो सूर्य मर्यागा छोड़कर थोड़ा नीचे आ जा vet कि सब के खोन जम जाएगा चारो तरफ जल जम जाएगा तो सूर्य बिल्कुल मर्यागा मेँ रहते हैं जहां भगवान ने उन्हें इस्थापित कर दिया वहीं रहते हैं उतना ही नीचे आते हैं जितनी जरूरत हो और उतने ही उपर जाते हैं थोड़ा जितना जरूरत हो ज़्यादा नीचे आगे या ज़्यादा उपर चलेगा तो जीवन संभव नहीं होगा मर्यादा में रहते हैं ऐसे ही पृत्वी मर्यादा में रहती है जिस समय जो फसल होनी चाहिए वह फसल पृत्वी देती है वायू मर्यादा में रहती है सब कुछ मर्यादा में रहता है और जब मर्यादा चूट तोड़ता है कोई तो हम परिशान हो जाते हैं जैसे नदी पीछे प्रवाइब हो रहेंगे ये जब तक अपनी मर्यादा में है तब तक तो बहुत अच्छी लिखती है लेकिन ये नदी यदि अपनी मर्यादा तोड़ दे तो नदी अपनी मर्यादा तोड़ दे बढ़ जाए तो सब परिशान हो जाते है बेचैन हो जाते है मर्यादा में हैं तक-tok नदी को पूज blanc करते है नदी में इस्ञान करते है जब नदी बहुत बढ़ गई थी तो स्वामी जी वो स्टीले पर बैठ जैते अब भे अब गहे अब गहे लेकिन भगवान ने बचा लिया मर्यादा तोड़ा नदी ने तो संकट खड़ा हो प्या ऐसे ही जब वायू मर्यादा तोड़ देती है तो आंधी आ जाती है वायू जैसे सीथल बह रहे ही है मंद मंद बह रहे ही है वो मर्यादा छोड़कर जोर से बहने लग जाए तो आंदी हो जाए फिर चारो तरफ तबाही नुकसान मर्यादा में है तब तक वायू अच्छी लगती है लेकिन मर्यादा का उलंगन करे फिर वो वायू सुखद नहीं लगते सब मर्यादा में ही अच्छे लगते है बेटी धर की मर्यादा में है तो सब को प्रिये होती है और मर्यादा के बाहर जाने लगती है तो सब को चिंता होने लगती है परिवार की प्रतिष्ठा दाओं पर लग जाती है ऐसे ही बेटा मरियादा में हो तो समको प्यारा लगता है लेकिन मरियादा तोड़ दे, मरियादा से बाहर जाने लगे तो फिर किसी को प्रिया नहीं लगता चारो तरफ उसकी मिंदा होने लगती है उसको लेकर परिवार को चिंता होने लगती है यानि सारी चीज इस संसार में, मरियादा में ही अच्छी लगती है किसी भी चीज की मरियादा में रहो, सीमा रेखा में रहो तो अच्छा लगता है सभी को और कोई भी ब्रह्मान्ड की कोई भी चीज हो, कोई भी कारे हो मरियादा से बाहर हो तो अच्छा नहीं नहीं किसी को सुहादा नहीं तो भगवान ने हमें मरियादा सिखाई मरियादा में निमन जियो सुरू से लेकर अंत तक के जीवन को यदि हम भगवान शिराम के देखे कोई भी ऐसा चरित्र नहीं होगा जो मर्यादा रही थो सब में मर्यादा है एखने की भी मर्यादा है बोलने की भी मर्यादा है चलने की भी मर्यादा है हर कारे की मर्यादा यहां तक रावन के साथ युद करने की भी मर्यादा है जब भगवान श्री राम का जन्म हुआ अबद मैं भगवान शिराम आउतार लिया है संचेप में सुरू से लेकर के अंध तक राम जी का च्रिक्र आप लोग से कहेंगे जिसना समय होतने में और उसका आध्यात्निक अर्थ आप लोगों को समझाते जाएगे राम जी का आउतार कहा हुआ अयोध्या में हुआ अयोध्या का एक आध्यात्निक अर्थ भी युद्ध न भवती इतीस अयोध्या जहां युद्ध नहीं होता है वही अयोध्या यानि हमारा हिर्दय इस हिर्दय में जहां युद्ध न होता वह अयोध्या सबके मन में युद्ध चल रहा है सबका मन बेचैन है असांत है दुखी है छुप्ध है तो जिसके हिर्दय छुप्ध हो दुखी हो असांत हो वो अयोध्या नहीं है जिसके हिर्दय में कोई युद्ध नहीं हो जिसका हिर्दय शांत हो आनंद में हो कोई द्वंद नहीं, कोई विकार नहीं, कोई विशय नहीं, कोई वासना नहीं वह हिर्दय ही अयोध्या है और हिर्दय रूपी अयोध्या में परमात्म अवतार लेते हैं एक तो अयोध्या है उत्तर प्रदेश में जहां राम जी की स्थाफ नहीं तिर्थ यात्रा के लिए वहाँ सभी जाते हैं और जाना चाहिए और एक अयुद्या है वह हिर्दय हमारा आपका वह हिर्दय जिस हिर्दय में युद्ध नहीं होता युद्ध न भवति इति अयुद्या जहां युद्ध न हो युद्ध जहां न हो इस हिर्दय में भी राम जी का अवतार हो इस हिर्दय में भी राम जी प्रगट हो इसके लिए क्या बनना पड़ेगा हिर्दय में कब राम जी प्रगट होंगी अयोध्या में तो प्रगट हुए जिसकी कथा आप कहते सुनते लेकिन हमारे हिर्दय में कब प्रगठ हो है हम नेत्र बंद करें और हमारे हिर्दय में हमें राम जी का दर्शन हो ऐसा कब होगा जब हम दसरत और कोशल्या बनागे दसरत दसरत कौन हो दसरत है हमारी दसों इंद्रिया पांच ग्यान इंद्रिया आख, कान, नाक, जीव, तपचा पांच फर्म इंद्रिया से हाथ, पाउं, शिश्न, वानी, गुदा यानि यह जो हमारे हाथ पाउं अधि अंग है मुख है जीवा है आख है कान है यह दस इंद्रिया यही दस रथ है जिनकी दसों इंद्रिया उनके अधीन हो जिनका अपने दसो अंगों पर नियंत्रन हो आप्षों में देखने पर नियंत्रन हो कानों से सुनने पर नियंत्रन हो जीवा से खाने पर नियंत्रन हो जिसका अपने हर अंग पर नियंत्रन हो कुषल मा ही कुषल्या है जो मा अपना हर कर्म करते हुए राम को हिर्दय में धारन करें जो जीव अपना हर कार करते हुए कुषल्ता पुर्वक कुषल्या यानि कुषल्या क्या है आप हर कर्म भी करते रहो और मन में राम को भी रखे रहो ध्यान भगवान का रहे और कर्म संसार का रहे यदि ध्यान भगवान का है और कर्म संसार का है वही कोशन गया है जब आप हर अंग पर नियंत्रन रखोगे आपका अपनी दसों इंद्रियों पर नियंत्रन होगा दस रत्र दस इंद्रियों पर नियंत्रण होगा और पुशलता होगी हर छण बगवान को याद करते वे कर्म करते रहोगे तब आपके भिर्दय रूपी अयुद्या में राम का अतार होगा मास दिवस करे दिवस भा मरमन जाने कोई रथ समेत अरिथा के ओ निशा कवन विधे हो मास दिवस करे दिवस भा मरमन जाने कोई पूरे महीने एक दिन नहीं दो दिन नहीं महीनों आपके हिर्दय में उजाला ही रहेगा आपके मन में उजाला ही रहेगा कभी अंदकार नहीं होगा, जिस जण किसी संत या किसी भक्त के हिर्दय में राम अवतरित होते हैं, भजन करते करते, ध्यान करते करते, साधना करते, जब भक्त की भक्ती का फल प्राप्त होता है, जब साधनक की साधना पक कर फल के रूप में प्रगट होती है, और हिर्दय म जान जान जाता जाता है उधार मन जो और कोई संसारी तर भूम को नहीं दो कि से जुँदे की जब बाईयों के साथ मित्रों के साथ खेलते हैं है हारा हुआ खेल भाईयों को जिता देते हैं खेल में जब देखते हैं कि मैं जीत रहा हूं राम जी जब देखते हैं कि मैं अब भाई खुश हो जाते हैं कि हम जीत गए हम जीत गए हम जीत गए बच्चे खुश होते हैं जब को इसी खेल में जीते हैं तो हम जीत गए हम जीत गए और राम जी देखते थे कि अगर मैं जीत गया इस खेल में तो मेरे भाई दुखी होंगी कि हम आ रहे हैं मैं तो बिलने में भी मरियादा है फाईयों का कितना द्यान लगते हैं पिता जी जब बुलाते हैं महराज दसरत जी का ऐसा नियम है कि बिना राम जी को साथ लिए बोजन नहीं करते हैं राम जी को बुलाते हैं, अपनी गोद में बैठाते हैं, फिर भोजन पहले राम जी को भोग लगाते हैं और फिर सेल करते हैं एक दिन राजा दस्रत बार बार राम जी को बुला रहे हैं, लेकिन राम जी अब छोटे बच्चों के समाज में खेल रहे हैं और बार-बार बुलाने पर भी खेल छोड़ कर नहीं आते कौशलिया माता जो बुलाने जाती तो ठुमक ठुमक कर भाग रहे लगते हैं जैसा तुलसी दाशी ने वरणन किया ठुमक चलत रामचंद ठुमक चलत रामचंद भाजत बैजनिया ठुमक चलत रामचंद ठुमक चलत रामचंद ठुमक चलत रामचंद भाजत बैजनिया ठुमक चलत रामचंद खिलके खिलके उठत धाएं खिलके खिलके उठत रामचंद ठुमक चलत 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 रामचंद बुलाते हैं बेटा आओ, हे राम आजाओ, भोजन कर लो, तुम भोजन नहीं करोगे, तो मैं भी भोजन नहीं करोगे, तो मैं भी भोजन नहीं करोगे, अब पिता ऐसे बार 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 बुलाते हैं, लेकिन राम जी छोड़ कर नहीं आते हैं, क्योंकि राजा के लिए तो सभ में भी राजा के पुत्र हो तो आप मुझे ही क्यों गुला रहे हैं बाखी बच्चे भी दो हैं और आप राजा है पिता के समादा जो सभी आपके है इसलिए राम जी नहीं आवद तरी बाल समाझा जाओ उपस्क और घृलने में भी मर्यादा है अब हर कार में बच्छपन से लेकर हर कार में मर्यादा है और दूसरी तरफ हमारे लीला पुरसुत्र भगवान स्रिकिष्ण है जिनके कार में लीला में मर्यादा नहीं है लेकिन लीला है एक तरफ राप जी के इतनी मर्यादा है कि बाल समाज को इसलिए छोड़ कर नहीं आते कि माराज दसरत के लिए बराबर है तो दूसरे तरफ कर नहीं है दूसरे गर चोरी करकर के मांखन खाते हैं और चोरी का भी अर्थ है मन ही मांखन है भगवान मन की चोरी करते हैं सारा प्रिष्टी भगवान की है तो भगवान क्या चोरी करें लेकिन माखन का अर्थ होता है मन मन की चूरी करते है तो जहां श्री कृष्ण लीला पुरशुत्तम है वही श्री राम मर्यादा के साफना कर रहे है पतारे कैसे मर्यादित जीवन जीना चाहिए श्री राम जी दिरे दिरे बड़े हुए विश्व के कल्याण के लिए संत जीवन जीते है जो को संत में और संसारी में ज़्यादा अंतर नहीं है थोड़ा अंतर संत उसे कहते हैं जो सब के लिए जीवन जीता है सर्वभूत हिते ही रता है जो सभी प्राणियों के हित में लगा रहता है सबके भले में लगा रहता है वो संत कहला याद रखिएगा संत और संसारी कौन है किसे कहेंगे संसारी और किसे कहेंगे संत जो केवल अपना भला चाहे जो केवल अपना भला चाहे और अपनों का भला चाहे वो संसारी है और जो सबका भला चाहे वो संत है भगवान सिर्यान के जब सारे संसकार हो गए एक बार विश्व कल्यान के लिए यग्य करने वाले विश्वा मित्र मुनी पदारे विश्वस्य मित्रस्य किती विश्वा मित्र है जो सारे विश्व का मित्र है वही विश्वा मित्र है विश्वामित्र का अर्थ क्या हुआ है विश्व काम मित्र जो सारे विश्व के प्रती मित्र भाव रखता हो वही विश्वामित्र है ये भी मेरा है ये भी मेरा है जो सब्द में परमात्मा को देखकर सब काम हित सोचता हो सबकी प्रती मित्रवत भाव रखता हो वह विश्वामित्र विश्वामित्र जी सारे संसार के कल्याण के लिए उन्हें अपने लिए कुछ नहीं चाहिए लेकिन सबके भले के लिए यगे करते हैं तो मारीज सुबाहु आदी यगे में विगन डालते हैं तो गाधी तने मन चन्ता व्यापी है हरी बिनु मरही रनी से चरपा हो गाधी तने विश्वामित्र जी के मन में जो विशार उत्पन्न हुआ कि बिना राम के बिना नारायन के ये राक्षस नहीं मरें विश्वामित्रमुनी आयोध्या बदारे राममदी राम को मांगनी की महाराज दसरत सिंगासन छोड़कर दोड़े विश्वामित्रमुनी का श्वागत सत्कार किया आप किसी आए है महाराज हम ग्रियस्तों के घर आप जैसे संद के चरण पड़ जाए तो हमारा महल पावन हो जाता है हमारा जीवन धन्य हो जाता है हमें आग्या करें मैं आपकी क्या सेवा करूँ विश्वामित्रमुनी ने कहा महाराज आप आप राम को देदीए यग्य की रक्षा के लिए राजा-दसद ने कहा सारे खुत्र मुझे प्राणों के समान प्रिये है राम देत नहीं बनए गोसाई लेकिन राम को देते नहीं बनता राजा-दसद बड़े व्याकुल हुए है राम को देने में समझाया वसित जीने पिश्वा मित्र जी तो परम शक्तिमान है राम को सिर्फ इसलिए ले जा रहा है कि राम इनके साथ जाएंगे तो राम का नाम राम का यस तीनों लोकों में फैले जा ये राम को अने करके असर ससर दिब्यासर देंगे और राम का विवाह भी करा देंगे राया दसरत को जब विवाह की बात सुनी तो बड़ा आनंद हुआ और उन्होंने जाने के आग्या दिया राम जी महाराज दसरत से आग्या लेकर विश्वा मित्र मुनी के पीछे पीछे दोनों भाई चले हैं राम और लक्षमाट ताड़का राक्षसी का मार्ग में उद्धार किया देखो भागवद में भगवान स्रिक्रिष्ण पूतना राक्षसी के उद्धार से पूतना राक्षसी के बड़ से लीला प्रारंब करते हैं बागवाद मज़े बाद सुनोगे तो सबसे पहले कृष्ण जी ने किस राक्षासी का बद किया? पूतना का ऐसे ही रामायन में भगवाद श्विराम ने सबसे पहले ताड़का का उत्भार किया पहले वासना का बद करो तभी परमात्मा का तुम्हें अनुभव होगा जिसका मन वासना में फसा हुआ हो वह बद बजन नहीं कर सकता पहले वासना आई पूतना यानि वासना आँखों से देखने की वासना जिवा से न खाने यो जैसा खाने की वासना अमारे मन में जो वासना है विश्यों को भोग नेक दे सुप भोग नेक दे वह वासना ही पूतना है भागवत में और वही वासना रामयन में ताड़का था पहले इस्त्री भी भागवत में भी पहले इस्त्री के रूप में पूतना आई इस्त्री का बदिकर के लीला प्रारमुर्ण और रामैन में भी पहले इस्त्री ताड़का आई उसके बद से लीला प्रारमुर्ण इस्त्री जाती से अपने हैं यहाँ बासना से अड़कर ताड़का गाबदिकर के भगवान सिराम आगे बड़े विश्वामित्र मुनी के यग्य की रखवाली के अपना सारा जीवन यग्य मैं बनाओ, तुम्हारे यग्य की रख्षा कब हो गी? यग्यानी जीवन, जीवन ही एक यग्य है जो भगवान के लिए जीवन जीता है उसका जीवन ही यग्य है आँखों से जो भगवान को देखता है सभी रूपों में वो यग्य कर रहा है वाणी से जो भगवान का नाम सतत बोलता है वो यग्य कर रहा है हाथों से यदि आप किसी गरीब की सहायता कर रहे हो यदि इन हाथों से किसी असहाय की सेवा कर रहे हो माता पिता गुर्जनों की सेवा कर रहे हो तो आप इन हाथों से एक यग कर रहे हो यदि पाउं से मंदिन में तेर्थों में चल कर जा रहे हो तो आप इन पाउँ से एक यग्य कर रहे है partner यग्य की रख्षा कैसे हो कि विश्वा मित्र मुनी ने यग्यशाला के द्वार पर राम और लख्श्मन को विराजमान किया आप अपने शरीर के हर अंग पर राम लख्श्मन को विराजमान करो तब तुम्हारे जीवन की रक्षा हो अपने आखों में राम को भी राजमान करो नेदन में राम समाएगो मुहें प्रेम करो के लगाएगो काएंगे नहीं कि बजन तो आप लोग बहुत सुन लेते हैं कुछ चर्चा सुने आप ने बगवान की बात ने बजन तो बहुत हो जाता है लेकर कुछ ग्यान की बाते सुननी चाहिए आखों में जिसके राम आजाए उसे सब राम दिखाई पड़े आखों में जब राम आजाए एक बार तो सब राम दिखाई पड़े इसलिए हमारे नैनों में राम आएं हमारी वाणी में राम समाजाएं और ये वाणी सकत राम का गुड़गान करती रहे अपने हर अंग पर राम को विरारिवान करो भागवत में यमल अर्जुन जो नंद बाबा के आगण में अर्जुन के दो व्रिक्ष है उखल बनन लिला में जब भगवान कृष्ण दोनों व्रिक्षों के बीज से निकले और उखल अटक गया भगवान ने जोर लगा कर खीचा दोनों अर्जुन के व्रिक्ष धरती पर गिर पड़े उनमें से दो देवता प्रगठ हुए और वे प्रार्थना करते हैं जो भागवत की बड़ी सुंदर इस्तुपी है वानी गुणानों कथने स्रवनों कथायां अस्तव चकर्म सुमनस्तव पाद योर नहां स्मृत्यां सिरस्तव निवास जगत प्रणामे प्राणान्नमों भगवते पुरुशाय दुप्यं वानी गुणानों कथने स्रवनों कथायां उन्होंने कहां मेरी वानी सदा बगवान का पुरुशाय दुप्यं वानी गुणानों कथने इश्रमनों कथायां करने के लिए तब मारीच और सुबाहु यह यग्य में बिगन नहीं डाल पाए ऐसे ही जब आप अपने हर अंग पर नित्रों में कान में वानी में हर अंग में राम को विराजमान करोगे हर अंग से प्रभु की सेवा करोगे हर अंग से प्रभु की भक्ती करोगे तो फिर मारीच सुबाहु यानि काम और क्रोध यह आपके भीदर प्रवेश नहीं कर पाए यह आपके जीवन में बाधा नहीं डाल पाए विश्वामित्र जी का यह के संपुर्ण हुआ जनकपुर से पत्रिका आई परमात्मा भी शक्ती के बिना अधूरे ही हमें जीवन में शक्ती की बड़ी आवश्चा हुआ है बिना शक्ती के जगत में कोई भी कारे नहीं हो अगता हर कारे में शक्ती चाहिए डेखने कि भी शक्ति होनी चलिए अगर आखों में देखने की शक्ति नहीं थो इस यदिता तो यह कान ब्यर्थ है वाणी में बोलने की शक्ति नहौद दो वाणी k cancellation को करने के लिए आव शक्ता है अब तक राम अघूरेद्मु जब जनत्पुर में जाकर के सीटा जी का वरण की है तब तब शक्ति से संबन्न होए बिना शक्ति के जीवन में आप अधूरे हो लेकिन शक्ति से संबन्न कैसे हो पाए जब उन्होंने रावन का धनुष भंग किया शिव जी का धनुष रावन से पहले भंग किया रावन वहां आया तो था, लेकिन रावन भी आर मान कर चला गया थे, उसकी कथा इस प्रकार है, अब कथा सुनाने का तो भी स्थार्ट से समय नहीं है, लेकिन संचेप में पता जाते हैं, जब सिव जी का धनुष वहां पे रखा गया थे, जिससे रावन अपना मानता था और कहता था कि यह मेरा दनुष, रावन का दनुष, तो, भगवान शिव, राजा जनक के पुर्वजों के बास, अपना एक दनुष रख लेए, राजा जनक के पुर्वजों को प्राप्त पाल, सभी को पंद्रिका भेजी गई, रावन को नहीं फेजा, रावन आकास मार्ग से जा रहा था, उसे ने देखा मनिडप लगा हुआ है, स्वयंबर रचा गया है, पूछा अपने साथी से, यह इतना बड़ा आयोजन क्या है, तो का, राजा जनक अपनी बेटी सीता का स्वयं कर रहे हैं, रावन ने पूछा, मुझे नहीं बुलाया, ना, आपको नहीं बुलाया, रावन आकास से ही मन्डप में पूद लिया, सबको बड़ा वैय हुआ, कि इस पवित्रकारे में, यह कहां से आगया, रावन ने कहा जनक, तुने सभी राजाओं को निमंत्रन बेजा, तो मुझे राजा नहीं समझता, क्या, मुझे क्यों निमंत्रन बेजा, बेजा, राजा जनक ने, कहा, महाराज, मैंने निमंत्रन बेजने को कहा तो था, लेकिन लगता है, यह लोग बूल, रावन ने कहा, जो हुआ, अब अपनी बेटी सीटा को बुलाओ, और उसके द्व सीटा का विवाया मेरे साथ नहीं किया, तो यह अच्छी बात नहीं हो, एक तो तुमने मुझे निमंत्रन न देकर मेरा अपमान किया, अब तुमारी बलाई इसी में है, कि तुम सीटा को बुलाओ, और वो मेरे गले में बरमाला डावता, राजा जनक बोले, महाराज, मेरी बेटी के लिए मैंने एक प्रतिक्या किया, कि जो संकर जी के इस धनुस पर प्रत्यंचा चढ़ाएगा, उसी के साथ मैं अपनी बेटी सीटा का विवा करूँगा, रावन जोर जोर ते रजा, अरे मुर्ख जनक नक, क्या तो मेरे बारे में नहीं जानता, शिव और पारव पारवती के लाज से विराजवान थे, मैंने अपने भुजाओं के बल से पूरे के लाज परवत को उठा लिया, तो ये छोटा सा धनुस कौन सी बड़ी बात है तोड़नू, रावण, धनुस की दर्म पढ़ा, इदर, सीता जी माता भगवती की, यानि पारवती जी की, वं पारवती जी ने तीन सो रुद्र गणों को भेजा, कि तुम लोग गुप्त रूप से, सुक्ष्म रूप से, धनुस के उपर बैढ़ जाओ, किसी को दिखाई मत पढ़ो, और धनुस को इतना बारी कर दो, तो, कि रावण का अभिमान चूर-चूर हो जाए लेकिन धनुस तो, कि रावण जब चला, तो कुसने, अपने पीस भुजाओं से, धनुस को उठाने का प्रयास किया, एक हाथ रखा कमर पे, और 19 भुजाओं से, धनुस उठाने लगा, इसने धनुस उठा लिया, अब 300 रुद्र गण धनुस के उपर बैढ़े, और धनुस को दबाने रावण को धनुस बड़ा भारी लगा, वो धनुस सीधा आकर उसके चाती पर गिना लगा, रत की उल्टी करने लगा, बेहोस हो गया, मरा, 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 मरा तो भगवान श्री राम ने कथा आप समने सुनी है मैं तो एक मर्यादा अगवान के हर लीला में मर्यादा है सिर्फ आपको ये संकेत कर रहा हूं मैं कथा नहीं सुना रहा हूं कि कथा का तो बहुत विस्तार है वो 15-20 मिनट आदे गटे में पूरी होने वाले नहीं है लेकिन हर लीला में भगवान के मर्यादा कैसी है उसका संकेत क्या है हमारे जीवन के लिए हो समझा राम जी ने धनुष भंग करके तब तब सीता जी का वरण किला सीता का अर्थ है शान्ती और सीता का अर्थ है शक्ती मैंने कहा बिना शक्ती के जीवन में कुछ नहीं कर सकते हैं और फारे करी शक्ती चाहिए जब विमार हो जाते तो कहते हो आज कोई काम नहीं में आधक किगांonds ऑद कार रहा है शक्ती काम नहीं कर सकते शक्ती ही सीता हा लेकिन शक्ती कैसे प्रात्वी को जब भा जी ने निने दनुष बंग किया हो दनुस क्या है अभिमान अभिमान ही दनुस है जब आप अभिमान छोड़ते हो अभिमान रूपी दनुस को बंग करते हो तब आपको जीवन में शक्ति प्राप्त होती है अभिमान तोड़ते हो तब शांती प्राप्त होती है अभिमानी व्यक्ति को कभी शक्ती प्राप्त नहीं होती शक्ती प्राप्त हो तो अभिमान मत करना अभिमान छोड़ कर तब शक्ती प्राप्त करना पहले धनुस तोड़ा उसके बाद सीता का वरण दिया तुम्हें धन की शक्ती प्राप्त हो, पद की शक्ती प्राप्त हो, लेकिन उस शक्ती को पाने से पहले अभिमान रूपी धनुस को तोड़ दे अभिमान छोड़ करके तब धन पाना, ये धन प्रभु की क्रिपा से प्राप्त है, मेरा नहीं है अभिमान रूपी दनुस तोड़ करके तब किसी पद को प्राप्त करना, ये पद भी भगवान के दिर्मा से प्राप्त है, ये मेरा नहीं है सीता जी का बरण किया, सीता जी को प्याह कर लाए, लेके लेके राम जी के विवाह में भी मरियाधा है, देखो, जब राम जी का विवाह होने लगा, वर्माला की बारी आई आज कल तो लड़की और लड़के कैसे विवाह करते है, गाउं में तो बहुत मरियादा बची हुए लेकिन सहरों का आपको पता ही है राम जी के विवागे मर्यादा देखना वर्माला लेकर कि सीथा जी आई इदर राम जी खड़े हैं सब कह रहे हैं कि गले में वर्माला डालो लेकिन राम जी सीथे खड़े हैं सिर्फ जुकाते नहीं अले सब कहते रहे हैं कि कि राम जी थोड़ा जुक जाई है राम जी थोड़ा जुक जाई है लोकि नहीं जुक जाई है सिया मेरे छोटी सी सिया मेरे छोटी सी रुक रही ओ निकर घुबी सिया मेरे छोटी सी तुम हो बड़े बलबी तुम हो बड़े बलबी सिया मेरे छोटी सी रुक रही ओ निकर घुबी सिया मेरे छोटी सी रुक रही ओ निकर घुबी सिया मेरे छोटी सी सिया मेरे छोटी सी रुक रही ओ निकर घुबी सिया मेरे छोटी सी रुक रही ओ पुलगे दिंखाय का दोी जच़ते समय मैंने पिताजी से के दिया है कि मैं राम के लिए बहु लेआओं सब्सक्रjenigen लेया है और वर्माला जांगी को पहना लेकित के अम बहुत है पবर एप पीद्म आता की यह इश्चा widi कि मैं वीवा करन出ग आपधी मान लेकिन सीटा से ही विवा करने एक्षा है क्या कि वो सकता है उनको दूसरी लड़की पसंद दो और उनकी आजया कि विश्वा मित्र जी अवी नहीं और झाने आते समय मैंने तुम्हारी माता कवशल्या से कह दिया है कि सीटा से विभाग कराने की दिए और सीटा को वुशल्या माता बहुत पसंद करती है तो उनकी भी ऐसे इक्षा है जब पिता-माता की इक्षा है ऐसा सुना तब रामजी ने अपना सिर जुगाए, यह है भगवान की मर्यादा, इसलिए मर्यादा पुर्शु दम परहे है पितबाता की इक्षा के बिना विवाहा भी नहीं करना, उनकी अनुमती है ऐसा जाना तब शीज जुगाए तो और फिर सांधी रूपी भक्ती रूपी शीता का मरण किया अभिमान छोड़ करके शक्ती प्रापते करो शक्ती सीता है अभिमान मानुश है अभीमान तोड़ से के साथ यादि संपक्ती होगी तो वो संपक्तिस होगी कि तुस्पक्ति थी दोगेन अभीमान सै इसलिए सीता प्राप्त नहीं ही रावन को बहुत बल्वान था जिसने कहलास परबत को दोनों बुजाओं से उठा अपने सभी बुजाओं से उठा लिया हो दीसों बुजाओं उसके लिए सियुजी का धनुस उठाना कौन से बड़ी बात था लेकिन अभीमान के कारण उसे शीता प्राप्त नहीं हो जिसके भीतर अभीमान है उसे भक्ती प्राप्त नहीं होती भक्ती शीता है सांती शीता है उसे शांती प्राप्त नहीं होती अभीमान जिसके भीतर है सबूंद कर दोभिया इमान को थोड़ो कि तब वक्ति प्राप्ट होगी निए कोुए मिति शांति सब्सक्राइब का था राम जी को जी और में खश्टृ स्वय कृश्ट और इसने फिरंडुर से दाप हो जाते हैं हमारे जीवन का कष्ट क्या है हमारे पास बहुत धन नहीं है यही तो हमारे कष्ट है हमारे पास गाड़ी नहीं है यह हमारा कष्ट हो सकता है इससे जदा हमारे जीवन में क्या कष्ट है राम जी के जीवन में क्ष्ट देखो एक दिन पहले उनसे कहा गया कल आपका राज्या भी शेख होना है कि अधिक राजा बना राम जी के मन में कोई प्रसंता नहीं यदि आप से कोई कह कि दे एक लाग रुपे दिये जाए जाए तो मुस्थ कितने प्रसंद हो जाओ अगर कोई बिना करण आपको दो लाख रुपे दस लाख रुपे देने लग जाए तो आपको कितना अच्छा लगेगा और राम जी को पूरे अधिया का राज मिल रहा है तो भी राम जी के मन में कोई प्रसंदा नहीं हुई कि इतना बड़ा राजी मुझे मिल रहा है कल में राजा हो ज है और अगले ही दिन उन्हें कहा गया कि आपको चौजा वर्स के लिए बन में जाता है राम जी के मन में कोई दुख नहीं हुआ राज पाने की बात सुनकर के हर्स नहीं हुआ और वनगमन की बात सुनकर के कोई शोक नहीं हुआ दुख नहीं हुआ एग जैसे किस्ती बनी सुख दुख़्े समय कृत्वा लाभा लाभो जया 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 जीता में यही तो कहते हैं समत्तम योग पुछ चति सुख में दुख में हानी में लाभ में जय में पराजे में एक जैसा चित रहे यही योग है यही भगती है राम जी राज मिलने पर जैसे थे ऐसे बन में जाना पड़ गया तो भी वैसे ही ने और देखो मरियादा जिस कहकेई ने राम जी के लिए 14 वर्ष का बनवास मांगा किसके कहने में आई थी मन्थरा यानि जिसका मन अइस्थिर होई वही मन्थरा है और बिगड़ी हुई पुद्धी केकेई है जीव जो दशरत है वह परमात्मा से दूर हो जाता है राम से दूर हो जाता है भरत और सत्रुग्न ननिहाल गयल हुए थे भरत जी वेराग्य है और सत्रुग्न जी सत्विचार है जब वेराग्य और सत्विचार जीव छोड़ देता है तभी परमार्मा से दूर होता है दुख में पड़ता है यदि भरत और शत्रुग्न ननिहाल नहीं गए होते हैं तो महराज दसरत कभी भी कहकेई के कहने में नहीं आते हैं जब भरत और शत्रुग्न चले गए जब भेराग और विचार, सद्विचार सद्विचार कैसे प्राप्त होता है सत्संग से जब सद विचार आप छोड़ देते हो कुबुद्धी दुरबुद्धी रूपी कहकेई के बसिबूद हो जाते हो तभी आप शोक में पढ़ते हो तभी परमाणा का आप से भी योग होता है प्रिय का आप से भी योग होता है भगवान सिराम जिस केकेई ने बनवाज दिया उस केकेई से क्या कहते पता है माँ मैं तो ऐसा सोचता था कि तू भरत से ज़्यादा प्रेम गटती हो क्योंकि भरत तुमारा जन्माया हुआ है लेकिन आज मैंने जान लिया हे मेरी माता केकेई कि तुम अपने बेटे भरत से भी ज़्यादा मुझे राम को प्रेम करते है तभी तुमने मेरे लिए बनवास माँआ यदि तुम्हारा भरत से ज़्यादा मुझसे प्रेम नहीं होता तो मेरे लिए बनवास नहीं माँआ मैं बन में जाओंगा रिशियों की संतों की सेवा करूंगा मनुष्य जीवन भोग भोगने के लिए नहीं है राज में रहूंगा भोग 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 लेकिन वन में जाओंगा तो इस मनुष शरीर जिस कारे के लिए मिला है वो कारे करूंगा इस मनुष्य देह के द्वारा संतों की सेवा करूँगा, भजन साधना करूँगा, इस जीवन का उद्धार करूँगा, जीवन के उद्धार के लिए आपने मेरे लिए इतना अच्छा रास्ता मांगा, वनवास मांगा, इसे सिद्ध होता है कि आप भरत से भी जाना मुझसे प्यार कर द्धार राम जी कि एसे भाव है कही कि बढ़के पर, और राम जी बड़े सहर्सता दिवीर में चले जाते हैं? हमारे जीवन का दु bir क्या है हमारे जीवन का कष्ठ कीया है, कच भी ने गूए कि राम जी के हर कारे में मरियादा है कि इतना कहा जाए जितना कहा जाए उतना कम है राम जी बड़े बड़े राजा है वो राज देते हैं जैसे निशाद राज गुः बगवान श्री राम से कहते हैं आपको अयुध्या से बाहर निकाला गया है यह श्रिंग बेरपुर हम आदिवार्सियों का छोजा सा राज है राम जी ये राज मैं आपके चरणों में समर्पित करता हूँ आज से आप श्रिंग बेरपुर के राजा बने हुए अयुध्या से आपको निकाला गया है ना स्रिंग बेरपुर का राज ये आपको समर्पित है ऐसे सभी बगवान शीराम के चरणों में अपना राज समर्पित करते हैं लेकिन राम जी राज स्रीकार नहीं करते हैं राजर में जाते भी नहीं है, वो बाहर ही रहते हैं, यह मर्यादा है, क्यों? क्योंकि कहा गया है तापस भेश विशेश उदासी तापस भेश विशेश उदासी चोदह बरस राम बनवासी राम बनवासी राम बनवासी मर्यादा रखते हैं, कैकेई ने कहा था, कि राम जब बन में जाएं, तो वलकल वस्तर पहन के जाएं राज इसी कपड़े पहन करने, सुंदर कपड़े पहन करने, कंदमूल फल खा कर रहें, अच्छे अच्छे पकवान खा करने और किसी राज की भीदर प्रविश्य करके रात न बिताड़े, राज के बाहर ही अपना रात्री वितित कर सकते हैं, अपना निवास बना सकते हैं इसलिए राम जी किसी भी राजी के धितर नहीं गये कभी किसी राजा के महल में नहीं रूपी कभी किसी के घर नहीं रूपी बलकि बन में ही अपना जिन्मा कितनी मर्यादा है कैकेई ने कहा है तो एक-एक बात का फालत करते महल में नहीं जाते किसी राज में नहीं जाते पक्वान नहीं खाते धातू किसी भी धातू जैसे लोहा हो बीतल हो चांदी हो सोना हो इसके बरतम प्रियोग नहीं कर सकते तो राम जी पत्तों में लकडी के पात्र में भुजन करते तभी तो केवट का परसंग जो आप लोग सुनते हो कि इवट जब पाउं धोने आया तो पानी कठोता भर ले आया किसी धातू के पात्र में पानी भर कर नहीं ले आया राम जी का चरण दोने के लिए बलकि लकडी के पात्र में राम जी का चरण दोने के लिए बगवान स्री राम वन में जाते हैं जब सीता जी मर्यादा रेखा का उलंगन करती है लक्षमण रेखा यानि मर्यादा की रेखा जब आप अपने जीवन में मर्यादा का उलंगन करते हैं जैसे नदी अपनी मर्यादा का उलंगन करती है तो बाढ़ आ जाती है वायू अपनी मर्यादा का उलंधन करती है तो आंधी आ जाती है लक्ष्मण रेखा मर्यादा है जीवन में जब कोई भी अपनी मर्यादा का उलंधन करता है सीता जीने जब मर्यादा रूपी लक्ष्मण रेखा का उलंधन किया तो रावन क्या है पाप ही रावन है पाप रूपी रावन मन की शांती रूपी सीता का अपहरण कर लेता है हमारी शांती का अपहरण हो जाता है मर्यादा का उलंगन करोगे तो जीवन में शांती नहीं रहेगी इसलिए अपने मर्यादा मर्यादा भगवान शिराम मारीच की कहले में आ गये थे वो आवाज बदल कर वोलता था फिर बन में सीता जी को डोड़ने लगे लेख खगमरिक ये मदुकर सेयनी तुम देखी सीता तरिक ने डोड़ते डोड़ते कि द्राज जटायू से भेट हुई जटायू ने बताया था जटायू की महराज दसरफ से मित्रता थी सनिचर्थ के साथ युद्ध करते समय हमें घड़ाज जटायू ने महराज दसरफ की सहायता थी तोनों के मित्रता थी इसलिए जटायू सीता को अपनी बेटी के जैसा देख देखी युद्ध करने लगे रावण ने जान लिया कि जटायू के रहते मैं सीता को अपारण करके नहीं ले जा सकता रावन ने कहा हे गिद्राज जटायू तुम्हें तुम्हारे इष्ट की सोगंद कसम दे रावनी तुम्हें तुम्हारे इष्ट की सोगंद तुम बताओ तुम्हारा मरण कैसे होगा गिद्राज जटायू ने कहा यदी कोई मेरे पंग काट डाले तो मेरा मरन हो जाए तिर बोले रावन तुम्हें भी तुम्हारे इस्ट की सोगंद तुम बताओ तुम्हारा मरन कैसे होगा अब रावन ने चल कर दिया जूड हो जाए रावन ने कर दिया यदि कोई मेरे पाउं के अमोठे को काट दे तो मेरा मरण हो जाए गिद्राज जटायू जब रावन के पाउं के अमोठे पर वार करने चले उसी समय चल से रावन ने कलवार निकाली यह पसंद पुरा है गिद्राज जटायू ने जैसे ही पाउं में बार करना चाहा था रावन ने कलवार में गाली और उनके दोनों पंखों को काटे तो छल से माला जबकि उसके प्राण नाभी में थे पाउं के अमोठे ने भगवान ने उसका उद्धार किया आप रोगी जो बार से बहिया पदार किया जोड़ बार से राम बनवासी जोड़ बार से राम बनवासी मर्यादा रखते हैं कैकेई ने कहा था कि राम जब बन में जाएं तो वलकल वस्त्र पहन के जाए राज इसी कपड़े पहन करने सुंदर कपड़े पहन करने कंदमूल फल खा कर रहे अच्छे अच्छे पकवान खा कर नहीं और किसी राज्ग की भीतर प्रवेश करके महा रात नहीं होतरी के बाहर ही अपना रात्री वितित कर सकते हैं अपना निवास पणास इसलिए राम जी किसी लिए बिखेदर नहीं कि कभी कि性 जाजा एक महल में नहीं रूपिके कभी किसी घर नहीं रूपिकि बलकि भर जो Pap ki अपना जिन्मे कि अपनी मर्याँदा है कि कई ने कहा है तो एक-एक बात का फालत करते, महल में नहीं जाते, किसे राज में नहीं जाते, पकवान नहीं खाते धातू, किसी भी धातू जैसे लोहा हो, पीतल हो, चांदी हो, सोना हो, इसके परतम प्रियोग नहीं कर सकते तो राम जी पत्तों में लकडी के पात्र में भोजन करते हैं तभी तो केवट का परसंग जो आप लोग सुनते हो केवट जब पाउं धोने आया तो पानी कठोता भर ले आया किसी धातू के पात्र में पानी भर कर नहीं ले आया राम जी का चरण दोने के लिए बलकि लकडी के पात्र में राम जी का चरण दोने के लिए लिए तोगि राम जी मरियादा का पालण कर रहे थे वनवास की आतू का पात्र इस परसन ही करते है राम जी के हर जीवन में जीवन के प्रतेग कारे में मरियादा है भगवान स्री राम वन में जाते हैं जब सीता जी मर्यादा रेखा का उलंगन करती है लक्षमण रेखा यानि मर्यादा की रेखा जब आप अपने जीवन में मर्यादा का उलंगन करते हो जैसे नदी अपनी मर्यादा का उलंगन करती है तो बार आ जाती है वायू अपनी मर्यादा का उलंगन करती है तो आंधी आ जाती है लक्ष्मण रेखा मर्यादा है जीवन में जब कोई भी अपनी मर्यादा का उलंगन करता है सीता जीने जब मर्यादा रूपी लक्ष्मण रेखा का उलंगन किया रावन क्या है? पाप ही रावन है पाप रूपी रावन मन की शांती रूपी सीता का अपहरण कर लेता है हमारी शांती का अपहरण हो जाता है मर्यादा का उलंगन करोगे तो जीवन में शांती नहीं रहेगे इसलिए अपने मर्यादा मर्यादा भगवान शिराम मारीच की कहने में आ गए थे वो आवाज बदल कर भोलता था फिर बन में सीता जी को ढोड़ने लगे ये खगमरिक ये मदुकर सेनी तुम देखी सीता तरिकने ढोड़ते ढोड़ते कि द्राज जटायू से भेट हुई जटायू ने बताया कि रावण सीता जी का आपहरन करके लिए जा रहा सीता को नहीं लिए जा सकता सीता मेरी बेटी ही जटायू की माहराज दसरत से मित्रता थी सनिचर्थ के साथ युद्ध करते समय गिद्राज जटायू ने महराज दसरफ की सहायता ती तोनों के मित्रता थी इसलिए जटायू सीता को अपनी बेटी के जैसा देखे थे रावन से युद्ध करने लगे रावन ने जान लिया कि जटायू के रहते मैं सीता को अपरण करके नहीं ले जा सकता रामन ने कहा हे गिद्राज जटायू तुम बताओ तुमारा मरन कैसे होगा, अब रावन ने चल कर दिया, जूड होगा, यदी कोई मेरे पाउं के अमोठे को काट दे, तो मेरा मरन हो जाए, गिद्राजा, जटायू, जब रावन के पाउं के अमोठे पर वार करने चले, उसी समय चल से रावन ने कलवार निकाली, यह पसंद पुरा हो जाए, इसके इस बात कर दो हो जाए, जैसे ही पाउं मेरा करना चाहा, रावन ने कलवार मिकाली और उनके दोनों पंखों को काट दे, तो छल से मार, जबकि उसके प्राण नाभी में थे, पाउं के अमोठे ने थे, भगवान ने उसका उद्धार किया हाँ, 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 हालो, तुचना की उप्ञाण देंगे, जो बार से बहिया पदार, सभी बढ़नारा भोजन प्रसादी ले, आधे बजन के साथ वाणी को विरा, कुछ दानदातों की नाम है, स्रीज चंद्रवान स्रीजी परिया, कल्जाद आधी का बदिगर के भगवान नाभी में, सीता जी के साथ वापस अयोध्या लोणते हैं, अयोध्या वास्यून उनका बड़ा स्वागत किया, जब जीवन में काम रूपी मेघनाद का बद हो जाता है, लोब ही कुम्बकरन है क्योंकि बहुत खाता है लोब रूपी कुम्बकरन का बद हो जाता है और एहनकार सबसे बड़ा होता है रावन एहनकार है एहनकार रूपी रावन का बद हो जाता है तब कोई हुई शांती शांती अनि सिता कोई हुई शांती प्राथ होती है और फिर जीवन फुक्ती होता है जीवन फुक्ती होता है अपने मन की मुझरियां में बढ़ें जराओंगे अपने मन की मुझरियां में राम जैसान की ना नहीं सारजगती बजरियां में जैसान की ना नहीं सारजगती बजरियां में सारजगती बढ़ें सारजगती बढ़ें सारजगती बढ़ें भी झाले भी करता है Master Master. राम का नाम प्यारा लगे, रस नापी पिठाउंगी मैं राम का नाम प्यारा लगे, रस नापी पिठाउंगी मैं में दुमुरत बसाउंगी, में दुमुरत बसाउंगी नेनों की पुतरियां में दुमुरत बसाउंगी नेनों की पुतरियां में दुमुरत बसाउंगी नेनों की पुतरियां में राम जेता तकीना नहीं सारे जगती पजड़ियां में राम जेता नगीना नहीं सारे जगती पजड़ियां में हैं छूटे सभी रिस्ते और छूटे सभी नाते हैं छोटे सभी नाते दो जरंग ना चड़ाऊंगी अपनी शामल चजड़ियां में दो जरंग ना चड़ाऊंगी अपनी शामल चड़ियां में राम जेता नकीना नहीं सारे जगती बजड़ियां में राम जेता नकीना नहीं सारे जगती बजड़ियां में जल्दी से जटन करके राठब को रिजाना है जल्दी से जटन करके राठब को रिजाना है कुछ दिन ही तो रिजाना है कुछ दिन ही तो रहना है पाया की कुठरियां में कुछ दिन ही तो रहना है पाया की कुठरियां में राम जैतान की ना नहीं सार जग की बजरियां में ठीक है अब आज हम लोगों का अपना ध्यान बजन चलता है तो वो आना सम्दों नहीं हो पाता है तो सुगर तो नहीं आ पाएंगे लेकिन साम के समय में जिसको भी गुरू दिख्छा लेनी होगी जो पूछ रहते हैं तो वो साम के समय चलता है छवी धर की आरती करिये सियावर की लाटे को अधर की आरती करिये सियावर की जान दौरा भर्वान के चितरप्ट लगाकर पूज़न अर्जन किया जा रहा है पामाई राम बत्राई राम चंद्राई वीद से ना गुना थाय ना थाय सीता पतय नमा राम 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 ए तेरमे रामे मनोरमे सहे प्रनां सातुल्ण राम नाम बरान वे शरीयत तुलित वद्धामं सुन सेलाब देहं तनर्वनकसानुम ग्यान नामं गिगन्यं शकलो दारं बानराणा मेरीशं शक्ति का किछ जनर्वन थाूर नामं गिगन्यान शक जिए उशार्ट शुर्बे देने द्वारस, शुर्चात्र को आरत स्री राहे लेकी, पीरत कलेके लेकसी अभीकी, शंत्ते कावते संभुभानी, आगट समभुणी वैग्यानी, अरुगट समभुणी वैग्यानी, जिए प्यासिया के तब मुलंगे बत्खानी, आगए बुचोंटे बंदो रुपी, आगट समभुणी वैग्यानी, पीरत कलेके लेके लेके सियापी, कलमल हरन किसे एसे फीकी, कलमल हरन विजर कुरे अमीन की, ताथ मात सभुवे दे चुन जीगी, आगए बंदे शियापी की, आगए दोट दलन रगुणाव दला की, चाके बंसे किरी मेरी कावब, तेरों के दोट से जगे लेकट नजयापी, आगए दे भी आरे अंत पठाए, पीरत का जारे प्यास दलाए, तैंग शिकोट शमद शिकाई, पीरत पवनस दे बारे नलाए, पीरत का जारे अच्रिदलमाई, देधिया रामजिक काद समारे, तैंग शमन मुच्ट परिशकारे, आनत देवनों प्राण होबारे, बेठ पतारे होरे यह मकारे, यह रामज की बुजा मुखारे, वाए, भुजा यसर संगारे, तैंग शानी बुजा संद जन तारे, यह रामज की बुजा संद आती उतारे, यह रामज की बुजा संद देवनों प्राण होबारे, धेदके विद रσपीन रहो राई, जोलस घातה तम की रचगाही, यह राति की आननमांज मुजा लागीं। यह रंहेक गुनाज कलागीं। करभूर गौ्रम करणाह गुद्यृर संसारे सार्ण। भुच्गी निहान। चर्पा अचलनत और जार बेंद। अम्हाक्पवाई सेथम्हाँ नमेर माठा पिता नमेव नमेर मडू सकात मेद। नमेर वेध्या गर्माँ तो मेब तो प्रिष्ण पहलों का तो उटे का प्रिष्ण चा की ब्रम राम कोन है ब्रम राम है कौन से राम है हमाई समय में नहीं जाओ जतर जी के पुत्र देही राम है कोई और उनाम है कौन है तो यह भरत ज्वात जी ने राम की कथा दाक्यक है कि रहसिल जी की कथा कही कि जो तुमने तेरे जाए बोले कि हम तुमा मरम जान रहते हैं तुम्हार जाना मरम तुम्हार का मरम जाना है कि मैं अगम करें तुम्हार के थारी रहते हैर जाए करुम्हार जेए सन मरम है Tu क्वार काल मोगरें पहले कंधाने सlastटे Fest вас वो कधा हो रही कि ब्रम को क्यों मनों सुसरीर अनेक प्रकार का कभी कच्छब बने कभी नत्रंग बने कभी बामन बने कैसे कैसे अनेक अब्तार लाई द्रमकों का जरूरत पर गई और इते नेर से घर पर कघा जल रही काक भुसुन कठा के रहे गणजी सर्वन कर रहे है तो यहां कोंसी चल रही है यहां जो देखो जा रहा हूँ कोंसी बिरादर अच्छी है मनुथ बिरादर के पसू बिरादर کے पंक्शी बिरादर कॉंसी बिरादरी अच्छी यहां करणे दने सुर्य रखा मनुथ बिरादरी के मानम ज्यादा और महराता और स्वर्ख मूठ चक्र पे chauffま सकता है जो जो जाए तो बीच है में टगो रे जाए तिर संग्ण के सो ना स्वरक को रहो और धंती को रहो और बीच है में तॉपंग दाओ के आमाई कोनी भाईडार और इंदर ने वहां स्वरक में रन ना रण नहीं रहो ना जाओ तो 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 एसी करने बन जाए कि भज्याबंद जूट जाए और रिष्टेदार जूट जाए वो कितव को ना रहे ना अपने न को रहे ना गेर को रहे वीट मे रहे तो यह मनोच सदे है यही से भोग तो यही से ग्यात प्रावन अपकर सकता पर एक बाद है कि जो पात में रहता क्या तो भगवान को पुझा जाए काई ना हो मंदर में रह रहा हूँ भाए उतनी सिरन्दा नहीं रहती जितनी दर्शन कर्वे को दूर से आओ बागे अंदर सिरन्दा है भाए कोल लागे कि जो बरभी थ्रेह यह जो डाता है वो काड के रसरन्दा नहीं रहा हैं, भवाक वक्ष रिसे जो नहीं रह रहा रह रोगा कि यह पास में रह रहता हैं और अवे चलो जाए तो बीट चाले ना आप है तो पूरे जोई कहते हैं कि नहीं गुश्य लाई है तो नहीं बहुत बढ़ गए इमानदार खुब गुब हैं साथ कि दूर को चालतो खुडद खा रहा है और पास में है तो अपुड़ खा रहा है जब गड़ो जी भख़वान की पास में कड़ी आये है GS WINार νारो अब चीप सोटा ला ये तो नारती है को भीजे बऒगो सिर्थ Idis खाला एंद लाग पांट से च्छटा लाएं तो अब लगन लगी किजी भगवान हुसे भगवान के जिया हमें भगवान को काम करने पर लो जरे भगवान क्या यह सै मौन दो मंदर के बाबा हम अधरी पूर सन्हां बेस है वो कहा रहा है वो फिर झी है केले खाला यह हमारेही फटापस कायाता और अब दित्राम में लेपा। अतिया तो रहे दिहन्य पती तब आये मुपाद अतिया तो रहे दिहन्य पती तब आये मुपाद यादे रहे उन्य पेर के रहे हुमारहो के लाद एक दिहन्य आतियातर आतर के तरा दो ये बुद भेयातर ये बुद प्रेमातर प्रेमी के मिलने तो इसदी तेजी में गुड़े उटके बार उपत होना पारे तेजी के ये बुद किरोद आतर बब्बा निकने पा रहे तो बुद सन के माने दोर लगाने बुड़े बिज्ञाच ये अब गरबाद अकेले वो क्रोध आको और ये अतियातर अथी जिसके अतर संदे हो जै वो अतियातर चल को आंसे निरबरे तो बडे से निरबर जाए तो अच्छी बात है ये छोकेंनों न जाने पर नहीं तो नहीं हो जैं ब्रह्म्हा जी नो गये। ब्रह्मा जी जय कहीक हम पे नो खुट पीजी दरी भी अची कहीक है। जब तुम सेंकर जी नो चले जाएंगे। जो सग्गर नुआ जी नू आए, सग्गर जी चेर है पारवची तुम तो केलास पराद हैं। वो हम उतर के केलास से नेते हैं आ गए, कुवएर केदे जा रहे थे वो तोरों में गढ़र जी आ गए, जो गढ़र जी ने हमको सन्देष तुनाया सो उस समय हमने जान लही बाद का जानी कीनो हुए कभ हुँ आभी माना कीनो हुए कभ हुँ आभाना कीनो हुए कभ हुआ बिमाना कीनो हुआ कभ हुआ बिमाना सुखो ये जहे इचिपान दाना कीन हो है कब अभुमाना कीन हो एक जुखाना सुखो ये जहे इचिपान दाना सुखो ये जहे इचिपान दाना जंकर जीन जान लाई कि कब अभुमान करो बिन अभुमान जरूर करो अब कब करो जब काग मुसंड जी ने अभियान कलाया पंची जाती का सुधार उसमें कारकिरम रखा के हम सबेरे के समय में ध्यान मुद्रा में बैठेंगे पंक्षी सुरी और फिर जब जिन चड़ेगा आठ बजेंगे तो जाप करेंगे जाप जग पाखर तर करेंगे पीपर दल दल ध्यान सो धरई और फिर दो भरे बोले आप के जाएरे में पूजा करेंगे आम चाय करमानश पूजा आम चाय करमानश पूजा करहर भजन काज नहीं दूजा आम चाय करमानश पूजा करहर भजन काज नहीं दूजा आम चाय करमानश पूजा करहर भजन काज नहीं दूजा आम चाय करमानश पूजा तो गड़ोर ने कहूं सुनो केज़े पंग की सुदार चल रहा हूं और फिर दू बजे पे दिन में फिर कथा चलती है बलतर कर हरी कताब संगा आपैं सुने अनेग भियंगा बरिया की नीची कता चलो राजा हो चलो गड़ने कही जो सुदार रहो जात कगवा नीच जब हमने राजाने नहीं सुदार पाई पंग्चियन को जो कगवा का सुदार है सो संक्यार जी कह रहा है कभाउं को पुपज खालेथ वीमारी कभाउं हो पाई आला हम धो रही होज अब जोरोबो मोका के कीनो हुए कभाउं अभमाना सो फोगे जाएं करपार ने रहाना पर मत्री जी बोली तुमने काई नहीं समझाए तुमने हमने जैसे नहीं समझाए के खाग समझे खाग ही की भाखा पंखी पंखी गई नो पुँँचाओ और जिते अभमान करो तहीं पुँचाओ वैज्वे गुरू बनाओने पर जाजन पुँचाओ कर तब ये एंकार जाएगा नहीं परमात्मा के बाहन हो गड़ोर महाग्यानी जैसे दोड़ी हैं महाग्यानी वो गुन की रास और ते तिरिकों मोई होगाओ अब बिचार खाजाएं कर तुम जाओ जा रोज कधा ओड़ू आप नवाहां करिक्षुम् काल करिए सत्थंगा सत्थंग में जाओ रोट्यम लगएगा सोधर देमें ये से नहीं लगए ओफ़ूद्यी दोचुमात्यर हो जाए मौलर का सुधर देमें इसा सुदहार से देख जली सक्संग में धीरे धीरे तब सुदहार आएगा दिन्ने का कशुपाल सक्संग नहीं यहां गड़लगी ने कई थे चलो अब वहीं चले हमेद तो नहीं पर कब वो कैसा है एक काग कैसा है कब वो राम भगत ये तो राम की बढ़ती है वो ग्यानी है और बहुत पुरानों है पुराने के अंदर ज्यादा है अब अब हो तो कर अब गड़लगी जैसे चले और वहीं समय पे कार भुसंद जी भुत परदान अब वो के तुमा आश्रम के अख़बास वो चाहर जो मालों के जा कथा हो रही उते अख़बास अपने आप बहुता बलगत अच्छो रहेगों रोजयंके कथा हो ती हो में ता तो फगी थी अपनी अपनी जगा पर पहुँच जा तो जैसे में पहुँचे और इते गलती नील सेखर के पास में पहुँचे कथा कथा रंब चार जब पीरिया कथा रंब चार जब पीरिया जिव्चमय कथाच कर्विक लाने काच मुशुद ते यार भई और भई शमय ते कड़ धी आए तब आब तुझे के शकल खगिराजा अब तुझे के शकल खगिराजा अर्द उबायतों सहित समाजा अर्द उबायते के शकल खगिराजा जार समाज के शकन हो गया आज हमारे लाजा आ गए लाजा यह से नंगार बड़ाव आदमी तो कचु कॉम से आओ धुम हुआ कॉम से चलब तो जैसे गजरती आए और काट मुसंद आसर छोड़कर के कथा सिरून यूबायती और उठर के खड़े हो गए और देर से आए दिवनिन काट मुसंद ने एक बात कही कि नातक दारत भयववव तम दरसन खगराद का हो तो आयो तो कर एक कि नो प्रेभुबाये कहें आज बहुत ही काम से आए तो गरद की बोले हाँ हम सही बात है हमारी बड़े लोग बिना काम के नहीं आते हैं अकेले आए तो काम से आथे अब कोई काम नहीं है कहें कहें सुनाओ नाथ जहिकार ने आयो तो सो सब भायें दर से सब पायो मैं जिसकाम के लाने आऊ वह तमारी ज़स्तणों से काम खूळा हो गया तो आयआ मुझ हो whilst यो ज़ चार बजये रग भीरा, ज़ चार बजये रग बीरा, connected face just to find your mother. जो छलतनार बदेए रख एरगेरा जो द चलतनार बदेए रख एरा जो छलतनार बदेए रख एरा बहुता तो कोई चरीर सुन्दर है, तै pH be Ach crane seisONE do को नहीं पूछ रहे? वह तो कोई भी बज़ सकता. नारतन समाने कब नहुं देही नतन समने कवना देगी, तर नतन समने कवना देगी, जीव चराचर चांचत देगी, जीव चराचर चांचत देगी, जीव चराचर चांचत देगी, मनुस्दे है सबसेंची, कैजी वुलि स्वारक नरक, अप बरगन सेने, अग्यान वह फिराग भगत सुभदे, जीव चराचर चांचत देगी, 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 भूटा बन गाओ तो का जो है विचार मानव दे एक नसे नहीं है अब अपना विचार है स्वार को जाने चाह रहे तो वहां सब बोलोगे अगर स्वार को जा रहे तो मैं बेठने को मंच मिलेगी वहां से तुम बासन करोगे माता बेनों भाईयो अब में बेठी गरवारी तो जो धोड़ी के देगे जो हमारी पातने सब बेन भाई पूरी बेन है माता बेन है चुग बोई भाथा अगर भयाने कव इस्टा पचआला उगे तो जो नहीं कहें कि हमार और दूस्मन है भईया तो का कहें पिदा के तुल बड़े भाई साग जिनों ने आज हमें मौका दे दिया बोलने को धन्य है भाईयों को तो तो अगर शुर्फ बोजाना है तो बडाई करना है और नरक हो जाना है तो बगवकार क्री की कैं आली में गिरो चो बढ़े जाए उपर से ले तो नरख है नरख भूग लो अच्छे प्रेश करें नहीं प्यर जा रहा है, प्यां ले रहा है, तो गंदकी में सर रहा है, और भो भी गंदकी उगल रहाँ, तो तो प्रगा मुझाई के बहारे.... जिसे ये मनुस दे है इसे शुरक जा सकती और न रख जा सकती कई इसमें जब मनुस दे में आए तो जब मनुस दे में पुन का है पुन तो करने मनुस दे में आए तो पुन करने पुन का है कब पुन्न है जगर अहिंसा अहिंसा ना करे जगर बिदेचा अहिंसा ना करे बाणी की यहंसा शरीर की यहंसा वो है का मेड़ सो जगर के बीज में एक पेड़ो जमियाओं को जिनने के जो लड़ाई गर्वा जो दाई को लड़ी के यहंसा होगा फेड़ो में गवो जो जाने के जो बन रहा हो जो जो जाने के जो बन रहा हो जो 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 ज जिन्दगी में ठाड़े हुवे को मन न लेवे। ऐसे एहंसा। जो करजे उन क्या है एहंसा। और पाप क्या है। पाप है पर निंता सम अकन करीचा। पराई निंदा न करो। पराई निंदा करना अपनो लड़का नियारो हुगा। तो ना करो निंदा। वो अपनो है कोनो भूप करो भूप का जुआ नाथी अचो कहन लगो। वो दादा बूदर अपनो का जाने की लगो। निंदा को निंदा निया। वो एकार नहीं बढ़ते रहे, जब वो अपनो रहो ही नहीं अलग होगा, वो फिर तुम निंदा कर रहे, कि वो दुस्मना सब्यदारा, तीडें बतराओ, अपने से भै हो गई, जो कब पर निंदा समन अगन गरीचा, सबसे बड़ो है, कि दूसरे की निंदा ना करना और कि या मैं मन को बीमारी नहीं होती, वे बीमारी क्या है, बीमारी मनुस जब संसार में प्यदा होता, इव जब संसार में आता, तो ये ऐसे बंधन को कारण बन जाते हैं मनुस्ट जब इव तक्तार में जर्मो, ओम परत्मा ना बरुपादी जो में परत्मा ना बरुपादी जो में परत्मा ना बरुपादी जो में परत्मा ना बरुपादी जन जीवे माया लकोटादी जन जीवे माया लकोटादी पस्टार दात्मा जन जावर गटादी जए जन परत्मा अनम होगा अनम होगादी जेटन अमल सहज सुकराती, वो दुप्ती रासी बन गो, जीव को सुक्न रही नहीं आओ, कजवसे जीव भयो सद्धारी, वो छूटन गिरंट न होई शुकारी, यहां आओ, तब से जड़ जेटन गिरंट पर गई, जड़ब में सा छूतत कठनाई, जड़ चेतन की गांठ लग गई, जड़ रस्ती में गांठ लग जाई, जड़ रस्ती में गांठ लग जाई, जो पानी भरत की रस्ती पेले रस्ती बिन में इस्दम से बाई उठाओ तो में गांठ पर गई, जड़ भाई भाई में गांठ प परिपट गई पर्जाग को के थे गांट चाती है कि अब जूट नहीं रही है तक जूट जाये अब बुर्दूरी संद्वर्वाद यह जुमान द्वारा किया जा रहा है जा बदाए यह शिद्धिवुद्धिपतेत् रक्षा लक्ष नाहा बतुतिताह नागश्वन नागवारत्वाम गणराज चतर्भुजं पुषितंश्वायु रेदिवे आशायु खुष्परश्वर्हे ए मात्रतनयाम देवे वर्दाम शंकरा प्रियाम लम्मो दरश जननेम गवरीम प्रवाम मिहम देयं सदा परिभवगनिम वेष्चरोहं तेथा स्दंसिव विरंचनुतं शर्ण्यं प्रत्यार्ते हन्पनते पाले ववाप्ति पोतं। वंदे महापरशदे चर्णार भिंदं। वंदे देगुमापतिं शुरगुरं वंदे जगत कारणं। वंदे पन्नग भूशडं रगधरं वंदे पशू नामपतिं। वंदे शूर्शशांक वंदे नैनं। वंदे मकुंदहत्रियं। वंदे अप्त चनात्रियं चवर्दं। वंदे शिवं शंकरं। वंदे स्री धूमेश्वरं। यत्र यत्र रगुनार्थ कीतनं। तत्र तत्र कतमस्त कांजलं। वाश्वबार परपूर्ण लोचनं। महारुतिं नमत्रक्ष शांतिकं। रर्ण जे रम जे रम प्री रम जे रम जे रम जे रम प्री रम जे रम जे रम जे रम ओम नामाषिवया ओम जे रम अहुण्याप्ते वाई ओम नामसिवया ओम जाम Sinarayan ऑ्त्रेफ्टavे राफंध wakingग और चक्तिव उर्ब say है मैं अमर्ण स्रीवायों ऐसे आं परोबहे लाफ्टेब परशेदाने मने नमी leg voices आहे त्री राम ये राम ये राम आजवे राम जोगंदा हरे मुरारे, सेक्ष्न जोगंदा हरे मुरारे, हे नाते नारायन वाशु देवा, हे नाते नारायन वाशु देवा, चराम चम्र भगवान की, जय जानात भगवान की, जय आपत मलिमाजी महराज की, आज के अनंद की, जय जोटा समाज की, भगत शमाज की, आज के अनंद की, नहपपार बतिपते हर हर महादे, भागे उदैन बहु जन्म शमर्ज देनों, सत शंग मंच लवते, पुषू यदावी, बड़े वागे मान शतनु पावा, बड़े वागे मान शतनु पावा, सुरे दून लवतत के लवते साइवा, सुरे दून लवतीज दन श्याव, बड़े वागे मान शतनु पावा, देना पायां पर दोक सुधारा, देना पायां दोक सुधारा, बाड़े भागे, बाड़े भागे, नम शित्तन अपवागे। बड़े शुंदर कथा में अधिस्ताम अक अल्यान कोई, कि वास्तिपुत आपका मस्त भग जन, या दूर्दार से आई शिमस्त, सोता जन, एवं संत समाज, हप समाज, सोता समाज, एवं विद्वत समाज, इशे खेले पर बड़े शुंदर भगुत चर्चा, हमरा आप सबन क कर रहे ते पूर बब्विगत दिनों ऐसे वड़े वड़े विद्वान दौरह आप शत्तंत, रहां का था, अवबत का था, सत्तं के मार्चक शे मार्चि अपना वास्तिपु जीवन का जो वास्तिक सरूप है और मानव को देज करणत से मिली उइये, इसका वास्तिक पर आपके शाधार नहीं इसके लिए देवतावी कहते हैं बड़े भाग आनस्तन पावा सुर्द लव्शत कर्णितन कावा इसके बुट करपा जब होती है कि चवरांसी लाख यायों के बाद मानवयों नहीं मिलती है कि साधार नहीं है इसका आरत कि आया किस्के लिए मिली इस शाधन धाम मोख्ष करद्वारा जिन पाए पर लोक शुधारा इक कल्यान करने के लिए में ही कंदे में माला व शिम्हा घ्रफंड़ सरुय存ें सब्सक्राइब गाष्ण सब्सक्राइब जले सब्सक्राइब कुछ सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो कि विच्वा Solutions उने में दृविंगे आपक श्राइब एक एक इक इख आपका इसे मानव दे का वासक समय है वड़ा अनमोल है भगवान विशिश करपा करके दिया हुआ आपको इसे मानव योनी एक एवनी से ही भगवान की प्राप्ति हो सकती अन्यत्र और एक जितने भी योनी है शब भूगने के लिए बने हुए है इसे आप देवता बन शकते हैं और शाक्षा भगवर कृपा आप शिताप्त कर सकते हो यह वासक स्वरूप है यह आननद स्वरूप है हम लोग फिर भी बड़े दुखी होती है जो आनन्द, शिन्द, शुक्राशी Сी करता, व्लोक शुपासी हम घर में इनकर सुखी होना चाहते है अचे बताव कौन-कौन चाहरत हम शुखी हो जाए हम हाद ठाके बताव कौन चातां शुकी रहें, सभी बात हो दो, शुकी सभी होना चाहिए, सुक का मंत्र आपको हम बताएंगे आप लोगों, मंत्र का जब करेंगे सुखी हो जाओ, गारंटी एस बात की, मंत्र जाप करेंगे सब लोग, शुक धनशे नहीं, धना अच्छी बात है, धनशे शुक सब्सक्रान शिकी बताँ शुक की thus नहीं हो सकते, शुक का मूल रूप क्या है, आप लिए कठामत से शुन रहें तो वह सुक किसके पास है, सुक है भगवान की नाम में, शुक है ठाकुरी की नाम में, भगवान का बजन करेंगे गर में सुक हो जाएगा, अपने आप앙 में कि प्राप्ठी हो जाएगा, जो आनंद शिंद शुक राशी, शीकर त्रे लोक शुपासी, जो आनंद शिंद शुक राशी, शीकर त्रे लोक शुपासी, जो आनंद शिंद शुक राशी, शीकर त्रे लोक शुपासी, जो आनंद शिंद शुक राशी, शीकर त्रे लोक वगवान का नाम लिया जाता है, हनुआ जी महाराजी कहते हैं, उस गर में हम उस्तुरंद जाकर की शोकीदारी करने लगते हैं. यत्र यत्र गुनार्त कीतनम तत्र तत्र कतमस्त कांजलिम वाश्वबारि परपूर्न लोचनम मार्तिम नमा तेराक्ष शांते कम् सहथ थांट सुन कांजलिम, नमाल एक चाल्युक में रहें जुआरे ही, नमाल एक चुरी में, हाको नमा उस्तुर में आशा हैं, हुआ है प्तों कंड़ है कि मैं गयां हिए पलगर मन में अगर आप अच्छ अच्छ है बता है भगवांच चाब लोग जाते हो अपनी और कोई निविदन करते हो ऐख़िय लोग करते हैं अपने बात को सुनाने के लिए भगवान के पास कौन-पॉन जाता, हाथ ठाकर बता जआता, जबी लोग सुना के, अपनी ब्याधी, अपनी शरशार की चर्चाएं, अपनी जोवी अपनी, हाना, सबी कहते हैं, अच्छा, कौन-कौन चाहता है का भगवान हमारी बात सुने ह सबी चाहते हैं, कौन चाहता है, बगवान हमारी बात को सवन करें, सुन लें, व्यादी कुष्य में, हमारी बेथा, लोगों भगवान की तो एक कथा है, हमारी ये बेथा, हम उपनी बेथा बताने जाते हैं, प्रभू घर में ठीक नहीं चलता है, बालक बड़ नहीं मानता, बच्चे पड़ नहीं रहे हैं, घर मे में घना आता, तो रुगता नहीं है, कोई बरंकत नहीं हो रही है, खुब कमारे पता नहीं कहाँ चला जाता है, उस항 भगवान से कहते, कारे बंट्ही बंटी रुग जाता है, तो आप लोगों चाहंते हैं, हमारी बात क मितना करें, स भगवान तो सुनें लगर हमको सुनाना नहीं आता भगवान तो आपको हर बात मानने के लिए तक पर है पर दुकव जब हम भगवान की मानने है हम सुनाने ही पाते लोग कहते हैं भगवान आते नहीं लोग कहते हैं भगवान आते नहीं लोगो कहते हैं पाने आते नहीं रोपाती की तरह तुम बुलाते नहीं लोगो कहते हैं भगवाने खाते नहीं लोगो कहते हैं ये खाते नहीं शबरी की तरह तुम खिलाते नहीं लोग कहते हैं भगवान सोते नहीं जशुदा मैया की तरह तुम सुलाते नहीं लोग कहते हैं भगवान आते नहीं लोग कहते हैं भगवान आते नहीं नर्शिंग बसे प्रति खंमन में कालन को पहला दे कहां भगवान तो आज भी आप करते हैं आप के धे हैं सरवत हर ब्यापक शरबत शमान हर ब्यापक सरबत शमान तेमस बगत हो ये में जाना अजय भगवान आप लोग चानते हो ये में जाना अजय भगवान आप लोग चानते हो भगवान प्रकट हो जाएं भगवान दरस्तन दे जाएं भगवान मिल जाएं कोई चानता है भगवान को बता है हमें लगता भगवार को कोई नहीं चानता है सब अपने आपको चाहते हैं अपने अपने गरेवालों को चाहते हैं अजय बता बगवान को कौन कौन चाहते हैं अपने लिए जाते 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 अजय बहाद लिए जा दे तो अपने अले कुछ मांगो गई तो उम समझ जाएंगे आप बहाद के लिए जाते हैं तो आप क्यों मांगते हुआ जाका आप जादे अपने लिए हम जल चड़ाएंगे भोग लगाएंगे भगवान को फर भगवान को तरी बड़ी निश्च आप जाएंगे एक में हजारों सुना दें लाण लगा देंगे तो हम बास्तों कि भगवान के पाश भगवान के लिए नहीं जाती है अपने लिए जाते हैं मंदर तो हम भगवान का बनाते हैं अपने कार के लिए अपने श्वावद के लिए हम भगवान से मांगती रहें मांगने से उन मिलेगा, भगवान को अपना बना ले। आजसे भगवान को चाहती हैं, भगवान से छो मिलनाUNG कर twórब चाहती है। अब जब जा था उपने लिए जिए पने कारयों के लिए आप करते हैं। आप चाहते हैं भगवान हमें मिले। आप जब जाते कभीने कवे क plac ने कौई ने को वहागवान के शामना रोया तु ज़ोर होगा अजय ऐसे केतने लोग हैं जो भगवान के शामने जा कर रोती रोहे हैं भगवान अपने कारियों के लिए कोई न खुआ बले उलस पड़ी निशकरतने पिछोisel औरático कैसा भगवान खुब अपना दाल रोटी खा रहा है और कोई कमी नहीं है यह तो संसार की वहना कभी पूर्ती होती नहीं है लिए बस आप मिल जाओ जीवन का वास्ते भी सार्थक है जीवन जो दिया गया है एक इसके लिए वो साधन अदहां वोक्ष करतवारा जेन अपाए प्रल और इसरसीर हों स्वार्थ के लिए दोड़ा चाहिए वांन खाना दोण तब लिए जाता है और भगवान ऑन से आंतर द्यान हो जाते है न होग काव पो फुड़नने लगतीओ की तुड़ती है एक अगम्रग हे मधुकरसेने, तुम देखी शीता ब्रगदीने इस प्रकार जो जो जसे राम जी माजरगनंदी शीता जी को खोजती से प्रकार मागोप्रकाई भी द्वापर्म भगवान को पोज रही हैं शब जगा देखा लगवान खोजने से नहीं मिले गुपकाई कोन हैं, गुपकाई हैं जीव, इस सारी गुपकाई वो जीव हैं भगवान किष्ण है परमात्मा है, हम लोग हैं जीव, और भगवान की कथा जो हम सुन रहे हैं परमात्मा कथा है कखा हमारी और आपकी ए किल भागवत तक सीमित नहीं है कखा हम और आपकी ही तो कखा है चान, यह बात ज़रूरी है जिसने भगवान की कखा मन लाकर सुली, मन्षी सुनेगा कखा ऊचा उसकी बिधा भगवान मन लगा के सुनती है और जिसने भगवान बटाना के थनली अपकर भगवान सबकी बिधा मिटाने बाले थुकूंप ढूट से घृष terug हम लोग भी दोडते हैं और जाते हैं और अधश्या कोई खूलना को पूलना को को बढदनी आते हैं कोई घर्द्वार याते ही कहीं जाते हुएं हर मेने भाग के रहती है America बात मेते हैं पर मात्मा परैख्षा नहीं है प्रतिक्षा करेंगे भगवान मिल जाएंगे आपको दोडने का विशर नहीं है परमात्मों को दोडना नहीं पड़ेगा चिंतन करिए प्रमात्मा मिलता है चिंतन से अप कइमत जाए अप घर भी पेट depa प्रपटी नाम नहीं करने पड़ेगी, किल बश्र जो कुछ बनता है आप गर में, हम भूग बनाएं, बूग प्रशादी बनाएं, आज किल घर में घर ग्रस्त आस्रम सबसे बड़ा आस्रम होता है, जो ग्रस्त आस्रम आस्रम जो होटल से बन गए, उटल में नियम होता है, कभी भी आओ, कभी भी जाओ, कभी भी खाओ, कभी भी सो जाओ, यह उटल में नियम होते हैं, आस्रम में नियम नहीं होते हैं, आस्रम में नियम होते हैं, प्रात्यकाल खड़ी होना, कौन शिखा रहा है, जो हमारे आरात हैं, तात्यकाल उठेके रग नाथा, मात पितें गुरु नावे माथा यह हमारी राम जी शिखाती है, जह हमें कैसे रहे ही? बराते खरए खड़े होना सीकला सबसवेली मैं सुखी होना चाहते हैं, तो रस्त आशेम रहना चाहते हैं, तो ब्रस्त आश्त क मुझे टीएं, आप कसा कहने, सुनने के लिए पर जब शहीं जारकर हो तो Champagne को सब्सक्राइब हो जाते हो चाहिworker सबस्टेबा कॉछता एक इस पहले या कौत है कर दो सबसे पहले क्या करना चाहिए हमाई न रहे ही हमीब सबसे warto अपने माता पिता गुरुज नोगो माता प्रणाम करने कई फायदे हैं अभिवादन शीलस्य निट्वध्योप शीवनम् सस्वार चारव धनते आयूर विद्यायशु वलम् चार चीर बढ़ जाती है आयूर विद्यायशु वल्म चार चीर अपने सुधे बढ़ जाती है। प्रणाम करने का फाल है हां लोगना हम ऐसा नहीं करते हैं तो वताव गर में सुखसामी केसी आई ज़को आई अच्क हम पिरदे की नियम है हम ख़़आ अच्छी की आपार्ट कर ताहितलों बधिया ज़को ऐसे इंद्धार भर्सनाथ करे आपाई जाती बादारी आप घर में भाधि एक शंक जो है लक्षिमी जी का भाहिया है हाँ भाहिया है सममधसे नगली है मालक्षिमी है सममधसे नीज़ नीजिवले lot za मांते ही नियal liberalization tap musim जीरो जीरो आया हमेंसा, पुई अच्छा कर रहा है, उसका रेजर्ट ना आया तो बताब कोचिंग वाला पने कोचिंग बंद करके आजड़ के चला जायागा, होगी कोचिंग, रेजर्टे नहीं उसका, तो है, महाराय तो हमारे सस्तंग करा रहे हैं, आप लोग घरगार के क अपने लिए नहीं कराते हैं, यह नहीं का नियम होता है, लाल कपड़े प्याण लगा लिया है, अपना तुझलो जैसे भी भगुल्टा शीदा भगवान का नाम लेके कल्यान ना भजन करें, तो भी कल्यान हो जाएगा, अब भूर उनके ही हैं, अब जैसे भी कूड़ा बजब आन नाम की नीग वैसी वैसे बड़र पर गमः करने अ कर topics का इसे सभी लोगों परम्वमी सक्षी किसे वर एंद करते अपे लोगों को बदेव नहीं कर पारे भजन रामा ये पड़ते थे चौपार वर्शुष्णागर की पाठ भूते थे आज पत्ता खिलती है युगा कहलती है लोग अब अब उताओ कल्युप कवास आ गया है और उस जाया जा है इस गर में घुटर लगाकर पीकर पहुंचा जो तरुम सांति हो सकते है क्या कभी नहीं है सकते हैं इसमें देवता रहे गई नहीं कोई नहीं जा सकते हैं कुरांती का इस गर में सुख हो ही नहीं सकता है सुख होगा जब भगवान का नाम लिया जाता हो वहां देवी देवताओं का वास हो जाता है यहां गरूं घंटी की आवाल होती हो शंकनाद होता हूँ गर में शाम शुबह पूजा होती हो इस गर में भर्वान का कितन शंकितन होता हूँ उस गर में लक्षमी जी का बास रहेगा उस गर में दिवताओं का बात रहेगा उस गर में सुख होगा अस्तांती होगी उसमें उस गर की ब्रकती होगी इस अब जब न लेका जाने का कि तो आभी कमाते रहो कोई बहुत हो पहले आज में प्रत्रिक व्यक्ति कर भेप पर बाहन सब पेक बोर होंगे पहले तो परवार में क्या गाउं में दूसरे गाउं सब जल्ले के आते लोग आधे अधे रहे आज घरगर में प्रतिक व्यक्ति पर भाईया भाईया पर बहुत पानी हैं सब सब्सक्राइब हैं फिर भी बड़े दुखी है हाई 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 हो रहे हैं फिर भी परेजार हैं यह अपने कारणा है कोई न काउ दुख सुख करता निजे कर्दक्रादमा भोग शबगाता कोई किसी का डेर में है अपने करमों के द्वारा हैं सब सुख दुख दे लिग भगवान करपा करते फिर भी देखी कल्योग हम लोग कल्योगी मानव हैं लिग भगवाने करपा की पहले की लोग वग करते तपश्या करते यह करते साधना करते तब और उनका कल्यान होता है तो भगवाने में अरश्ण देदिया आप कुछ न कर सको हो पढ़िया खाओ को बात नहीं लोग भजन तो करो कितन तो कर सकते हो पहले लोग ब्रत रहते थे आज ब्रत नहीं करते हैं चलो वही बात मत रहो ब्रत कमसे भगवान कीतन तो कर सकते हो पहले तपश्या करते थे चलो आज तपश्या के लिए समय नहीं है लेकर भगवान का नाम तो ले सकते हो तकना आज नाम भी नहीं ले से त अग्वान की नाम का प्रभाव उले ऑफुले राम रामु कहें जयं जमुहाइं तिनहन पाप कुण्यस्व कुण्यस्यमुवा ही एक बार कहीं जमाई लेने में भगवान का नाम लिब जाया निकल जाया मुक्षित भूले पाप जोए नस्ट हो जाते है पुर्णों की प्राप्ति हो जाती है वो भगवान के नाम का प्रभाव है यत फलम नास्तित अप्सान योगे निशमा धिना तत फलम लबते शम्यक कलव के शवकित नात जो फल यक तपश्या यक चार योगशे मिलता तो फला भगवान के अरक्षन दे रखा है हम आपको फला आपको भगवान के नाम से ही मल जाता है कीतन से जो को आप पी गाओं के लगी अगली आसपास के भुमश्य भगवान के आप सब के सही उसे कीतन चल रहा है आप लोगवी दुटी आप लोगव चला रहे तर भी चल रहा है वह जो तो लुद शेज़ आज आज आट-नो साल उगी सर्ट नो दसोंगी आप लोगश्य तो इस प्रकार घर में भी गाउं में भी जब जा करो को कम से कम कुछ ना बन सकतो आठ रहे दिन है हम जब के अधैर सुशान होना शुआ कि क।ह ना जाते हैं नहीं बान है बुद्प्रित तब भाग जाते हैं कोई नहीं आता है असुखी होने चाहते हैं तो भगवान के नाम कज़त करें भगवान करता करें अब लाप उलिगा प्रत बहे करके नहीं जपा सकते कोई बात नहीं भाब एक भाब आनक आलस हूं नाम जपत मंगलत शिदश हूं किसे हैं हैं जपको खढ़े ही बैठे उठे ही बैठे घर में भगवान की पूजा अर्षण करो बभगवान को मालिक बना अब भोग बनाते हैं अब भोग नहीं बनता है शब्म्हों को सब्सक्राइब मुष्प निलिट बनता है क्या मिलते धुग कहना है टुम्हों को लोग में चाएगा है लाधे का निल्म उनियाइगा थे शेंहें чुड ही उने agen anac dla नंसे अब candidate है इसका नागता उछ फॉट इसको लगता वह लगता वार्गवान भूजन बलता भूजन भगवान को हुए जुआ प्रसाद पाते हो आपकी बुद्धी सत्रगण हो जाते हैं, पवित्र हो जाती है, रोग नश्ठ पाने से, और अगर आप यह बिना भूग लगा यह पाते हो तो बुद्धी आपकी बिगड़े जाएगी, रोग उतपन हो जा आपको प्रसाद रूप के ग्रहन करते हैं तो भगवान को देते हैं वो मालिक थे अब भदी पहले अपने आमें है अना बाल बनने से पहले अनास्ता बनता पहले ही आज कल तो पहले टेस्ट कर लेते हैं खड़ी खड़ी होई उसको देख लिया ठीक बनी मीठी है कर नहीं है आज के लह साब तसोई ओंगे आज खोब आपको देखने को मिलेगा आज खोब सफाई बहुत है गरगर में सफाई तो है ताल चल लगी है चम चमा रही है लेकिन सुद्धता अब लकुल दूर दूर तक नहीं सुद्धता चली गई है एक मातमा जी थी मातमा जी गास्ते में शकता दो के खाए साथिन सुद्धता है डिस्ता है ज सक्रण कहये गरणाय रहा हमारागे दभी वल्कुल मिलेगा मीरा एक लोटे में पानी लेकि लेके याई जल्लिक लेके महाराज कुझे ऐसी दिया दो देखा माराज ने असी पीन्य को हुए तब तक तक देखा कर दो जैसा कोई पानी पीता है इसमें सक्रन लगी हुई है लोटार दिया चले गए आगे महात्माजी पानी नहीं पिया आगी जैसे गए आवाज लगाई देवी पानी मिलेगा और क्यों नहीं मिलेगा महाजी एक मैई आई अंदर से बढ़िया चम चमाता हुआ लोटा लेकर के ज पी ने खुब देखा उसमें सक्रन लगी हुई थी वहता वैसी भी कोलक्षणा है वह लोटार जी गोले मेरी बड़ी बहन है वह लोटा बड़ी लोविन है और के महाजी पूरे बतनों को लेकर अंदर बेंद देती है और ताला लगा देती है इसलिए उसलिए उस्या जाते अधराजी में तो बार लग देते हूं गुड़ा गुड़ा पानी छग देती है बार इतरे भी आसपास पड़ो इसके कुट्पे सब आते हो चाट चाट के चाट चाट के बलकुल चमाचम कर देते है अरे बुलते वी तु तो और बड़ी बहन निक ली उसका दिख तो रा बैण वे दी देए तो पी ली पान, तो सफाय तो है, वाप्तो सुझध्था नहीं है वाज घरोव में टालते तो लगी हुई है पर तु आज गव की गोबर से लिपता नहीं है गव की गोबर में लक्षमी कहाश है लक्षमी कहाश कहता है चोफपूर्नेकार था यही यह पहले मत्या मत्य certaines काली जाल वह रूंगी की ते घरो तो पताने की екाने आज भी करती हैं कि असलिए कि मा इसा नहीं है पहले बांते हैं कि सुवेश्चिता होती है फ्रॉक पूरा मिल तो घर नहीं हो तुपा परजा जाती है आश्रेवाद देथिस करमें से इसो कि शांती बनी रहे दन की पर्शा होती है और जिए प्राताय काल जासे वो गुम्रण प्राताय काल जाड़ बहार जाना चाहिए पहले जो बड़े चौक पुर जाना चीए उस घर में शुक्षांती और जो हमेंसा लक्षमी का बात होता है यह नियम हमारे जुग्रस्त आस्रम को नेभा हुए तो गरस्त आस्रम बन जाएगा शुखी हो जागा आप लोग कल्या जादने बाइगे तम कि अथे का बेला नहीं है यहां है अरूने वाला नहीं रहे हो एक जो घुटा नाया हुए तरफकी बने रहो रहे हैं यहां हो स्क्राण घाड़ में कारण सब लोगे हैं अभरे से कईने से पधाए जैए को अखने रहे हैं पर गतामता श्र्वन कर रह पुदुमेश्वर भगवाने की अनवांजी महराजी की वाले किष्ण भगवाने की जे नहप्पारवति पतै हर हर महांदे। शरवे भवंत सुखिनहा शरवे शंतु निरामया शरवे भत्रान पश्यंतु माकाशित दुख्वाप भवेद। पुणमदहा पुणमदंग पुणात पुणमदक्चते पुर्णष्पुणमादाय पुणमेवावश्यष्यदे। ओम शान्ति हिशान्ति सुसान्त भवतु सान्ति। प्री राम जे राम जे जे राम प्री राम जे राम प्री राम जे राम जे जे राम वजे गोविन्दंग भजे गोविन्दंग भजे मूढ मते पुनरपी जनमं पुनरपी मरणं पुनरपी जननी जठरे शयनं तदपीनम अंचत आशापिन्दंग भज गोविन्दंग भज मूढ मते श्यावराम चिंड भगवान की रे नमहाप्पार वति पताय अरहर महादे समाज में सुधार करने कि इंपरिवार में सुधार परिवार में सांती सुख वेवव आने की कुछ सूत्रा आपके सामने प्रसुतिये आप उन्हें माने और अपने परिवार में अपने घर में सुख सांती कर रहे हैं कुछ दान दाताओं के नाम है श्री पपोजी रावत डुकांदा चाथ पल्याणपर वालों की ओर से एकसो टसरुप है श्री ओधयवान चीली रावत पर्वगा वालों की ओर से श्री श्री प्रणाम जोरे जुग पानी राम सिया राम जे जे राम सिया राम में सब जग जानी और करहों पे नाम जोर जुग पानी शवी को मेरा इस ब्यास पिंट से बंदन भी नंदन और इस पंजम दिवश की कथा का आयोजन किया एसे स्री स्री एकजार स्री महराज राजा राम नंद महराजी और मेरा बंदन भी नंदन इस नईया रूपी मंच का संचालत कर रहे स्री पंडी जी महराज और अभी जिनकी द्वारा पुशंदर कता शबन कर रहे थे ऐसे स्री स्री एकजार स्री महराज पर श्राम गरी महराजी और मेरी प्रियापत आपको जो कता शबन कराएंगे ऐसे हरिद्वार्श पदार हुए ब्रम्मचारी प्रेमनंद महराजी उनको भी मेरा शादूबाद नमन संगीत पर बड़ा ही संगीत का बादन कर रहे हमारे दादाजी और ढूलक पर बादन कर रहे थे प्रमपूजे महराजी आई ये भगवान नम शनी की इतन फ्रिकता की ओड़ चलते श्रीर आप जे राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे जे राम स्री राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम जे जे राम जे जे राम जे जे राम तेम शिभुले राम लला इश्रकार जे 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 अभी आप भोती सुन्दर कथा सबने कर रहे थे और कल के दिवस में भी आपने बड़ी सुन्दर कथा सबनी की थे आई आज भी आपको बड़ी सुन्दर चर्चा सबने कराती है जब एक बार पुलुष्ट मुनी की विबाय हो गया तो जो महराज प्रभुशी राम का जनम हुआ था उशी शमय रावन का जनम हुआ था फिर तुल्षी बाबा ने से मानस में बंडा भी लिख दिया दस सिरताए बिस भूज डंडा दस सिरताए बिस भूज डंडा दस सिरताए बिस भूज डंडा रावन नाम भीर बरबंडा रावन नाम भीर बरबंडा दस सिरताए बिस भूज डंडा और रावन नाम भीर बरबंडा तुल्षी बाबा ने से भीर बंडानी और बंडा इन्हें तीन नामों से अलंकित किया जाए सरसंसार जानता है इस बात को सब लोग जानती है कि रावन जितना बलवान इस संसार में कोई नहीं था और बीर भी कोई नहीं था क्योंकि जिसने बरण को बेर कोई जीत दिया उसकी समान खोन भीर हो सकता है कि बल ब्रह्म के अलाबा उसकी समान कोई बलशाली नहीं था बरान कुबेर पवन याम काला बरान कुबेर पवन याम काला बुजवल जीते हो शकल दिगपाला बुजवल जीते हो शकल दिगपाला बरान कुबेर पवन याम काला बरान कुबेर पवन याम काला बुजवल जीते हो शकल दिगपाला बरान कुबेर पवन याम काला बुजवल जीते हो शकल दिगपाला तुलसी बाबा ने कहा कि राबन इतना बड़ा पलबान था इतना बड़ा भीर था जिसने यहां तक ब्रह्म की शिष्टी है वहां तक अपना परचे चलाया था ब्रह्मसिष्टीनगं जेतन धारी ब्रह्मसिष्टीनगं जेतन धारी गावान बसवर तीनार नारी गावान बसवर तीनारी गावान सिश्टी रग जैतान उधारी ब्रह्म शिष्टी लगो जैतनो धारी और रावन बसबर्ती नरनारी रावन ने अपने प्रताप से तीनों लोकों को जीत लिया था फिर भी तुलसी बाबा ने से बंडा ही लिख दिया एक बार मालवान अपनी पुत्री केक्सी को बर की खोज में लिए तो आकास मार्ग से वशित्रवा की आस्रम के समिप पोँच जाती है तो महराज ने केक्सी से कहा कि हे केक्सी तुम्हें ऐसा बर्खुजो जैसा यह मात्मा है तो केक्सी ने जबाब दिया कि हे माराज आप मुझे यहीं छोड़कर चली जाएं और में यहीं इसी मात्मा की पास जाती है इतना केकर केक्सी आस्रम के पास चली जाती है तो पुरुष्ट मुनी से कहा कि हे माराज यहां पर जो रिशी बेटे हैं बशित्रवा रिशी मुझे उन से कुछ मांगना है तो बशित्रवा रिशी ने कहा दिवी आप क्या मांगना चाहती है अरे आपको जो चाहिए वो आपको मिले दो केक्सी ने कहा माराज इस प्रकार मैं आपसे कुछ नहीं मांगूँ जब तक आप मुझे बचन नहीं देंगे तब तक मैं आपसे कुछ नहीं मांगूँ तो बशित्रवा रिशी ने कहा दिवी मैं आपको बचन देता हूँ कि आप जो बचन मांगोगे मैं वे बचन आपको दे दो तो केकसी ने कहा माराज मैं आज आपसे एक पुत्र की कामना करती है अब पशित्रवा रिशी बचन बद्द हो गए तो केकसी से कहा कि ठीक है और केकसी के शाथ गंधर भुवा करती है जब केकसी और पशित्रवा रिशी का गंधर भुवा हुआ तो उसी समय एक त्रिया नाम की मुनी भी उनकी आश्रम में पहुच जाती है और जब आश्रम में पहुची तो पशित्रवा रिशी ने सादू संद समझ कर उच स्री सिंगासन पर प्राजमानी की प्रतू त्रिया मुने कहने लगे कि है माराज मैं आपसे सर्संग की लालसा से यहां आया हूँ तो वशित्रवा रिशी ने कहा ठीक है अगर आपको सर्संग करना है तो सर्संग कर लीजी तो वशित्रवा रिशी ने केकसी से कहा कि है केकसी तुम जल लेकर आओ क्यक्ति इदर जल भरने चली जाती है और उधर त्रेया मुनी ने बशित्वारुशी से कहा कि ही मुनबर मैं आपसे इस जगे पर ससंग नहीं कर सकता तो बशित्वार शी ने कहा कि ही मुनबर आपको कहा तो त्रियम मुनी कहने लगे कि मुझे उस बीच में सल्सन करना है यहां पर दूर दूर तक कोई ना रहता हूं तो वशित्वा रिशी ने काठी थे अगर आपको इकांत रूप में ही सल्सन करना है तो चलिए इतना कहे कर त्रियम मुनी और वशित्वा रिशी दूनों आस्रम से निकल जाते हैं और चलते चलते कुछ दूर जाने पर उन्हें चट्टाने दिखाए देते हैं उन्हें चट्टानों पर बैट कर त्रियम मुनी और वशित्वा रिशी दूनों ससक करने लगते हैं आज ससंग करते करते कई बर्सों गुजर जाती हैं कई सालों गुजर जाती हैं और इदर वशित्वार शी और त्रिया मुनी का ससंग चलता रहता है इदर जो केक्सी से कहा कि हे केक्सी तुम जल भरकर लाओ तो केक्सी भी जल भरकर लाई और जिस सिंगासन पर वशित्वार शी बैठी हुई थे आस्रम में उसी सिंगासन की ब्राज में जाकर खड़ी हो चाती है इदर केक्सी को खड़े हुए कई परसों गुजर जाती हैं कई सालों गुजर जाती हैं उसका जो सरीर था वो जंजरित बन जाता है परन्तु केक्सी अपने पती ब्रता ध्रम से कभी भी पीचे नहीं है और जब तक द्रेया मुनी और बशित्वार शी लोट कर नहीं आए तब तक उसी सिंगासन की समिप पे खड़ी रहे थे इधर एक दिन खेल खेल में एक चड़िवा और चड़िया केक्सी के हाथ पर रखे लोटी से जल पीने लगे तो चड़िया ने चड़िवा से कहा कि हे प्रभू यह तो मुझे किसी ज़न्जरित नारी का सरीर दिखाई देता है चिड़वा ने कहा कि ये किसी नारी का जंजिरत सरीर ही है तो केक्सी के जंजिरत सरीर से आवाज आती है कि हे चिड़िया अगर तुम सच में पती ब्रता हो अगर तुम सच में पती धरम में रहती हो तो मुझे अपने पती का पता बता अब चिडिया संकूच में पर जाती है और चिडिया भी यही बात कहता है कि अगर तुम सच में पती बरता हो तो बताओ इस नारी का पती को नहीं चिडवा को भी यह बात उचित लगती है परन्तु चिडिया बसित्वा रिशी का पता नहीं बता जब वशित्वार्शी का पता नहीं बताया तो चिडवान ने चिड़िया का त्याग करती चिड़िया रोती हुई भगवान के मंदिर में पोची और भगवान से बिने करने लगी कि हे प्रभू मिरी रक्षा कीजिए तो भगवान संकर ने पबंदेव से कहा कि हे पबंदेव आप अपनी बायू से इस चिड़िया को बशित्वार्शी के कान के छिद्र से फिक दीजिए तो पबंदेव ने उसे बशित्वार्शी के कान के छिद्र से फिक दिया था जब कान के छिद्र से फिका तो उस समय चिड़िया ब्योबोस थी और जब होस में आई तो कहने लगी कि अरे वो कौन सा मात्मा है जिसकी नारी अब तक जलका लोटा लेकर खड़ी जब इतना कहा तो बशितवारिसी की समाधी तूट जाती है कि मैं केकसी भो भी जलका लोटा लेनी के लिए कह गया तो क्या पता केकसी भी अभी तक जलका लोटा लेकर खड़ी हो तो बशित्वार इसी इतना सुम्ती ही वहां से सीधा अपने आस्रम में पूंच जाते हैं और आस्रम में आकर केक्सी को देखा कि केक्सी का सरीर जल्जलित तोर से पड़ा है तो केक्सी के अपने उपर अपने कमंडल से जब जल छड़का तो केक्सी का सरीर भी फिरसी रिष्ट पुष्ट हो जाता है आज जब केक्सी का सरीर रिष्ट पुष्ट हो गया केक्सी अपने होस में आ गई तो केक्सी एक ही बात केती है कि हे माराज मैंने आपसे एक पुत्र की कामना की थी परन्तु आपने भू भी पूरी नहीं की आज मैं आपको शाप देती हूँ तो बशित्वा रिष्ट ने कहा देवी शाप नहीं दीजिए उस समय नो रिटो बशित्वा रिष्ट ने केक्सी को दी जब तश्वीर रिटो देने जा रही थी तो सुबे के चार बज जाती है मुर्गा ने बाग लगाई मुर्गा की अबाद सुनकर केक्षी और पशित्वार्षी ने बाद पशु का रूप धारण कर दिया तो रावण ने बाद पशु के रूप से जनम लिया था इसी लिए तुलसी वावा ने इसे बंडा लिखा है रावण नाम वीर बरबन आज जब तीनों भायों का जनम हो जाता है तो बिवीशन कुम करण और रावण ने घौर तपश्या की जब घौर तपश्या की तो ब्रह्मा जीह ने बर देने जाती है गईयो निकट तप देख बिदाता गईयो निकट तप देख बिदाता मांगो बार प्रसन में ताता मांगो बार प्रसन में ताता जब ब्रह्मा जी बर देने जाती है तो सबसे पहले धिवीशन बर मांगते है बिवीशन जी ब्रह्मा जी से क्या मांगते है कि हे प्रभू मुझे केबल राम भुक्ती ही जीवन में देख ब्रभू के चरणों के अलावा मुझे और जीवन में कुछ नहीं चाहिए तो ब्रह्मा जी ने कहा तता 처ut अब कुम करन ने मंगीकी छे महा के लिए वो मांगना चाहता था इंदरासन पर मुझे से निकला दिदरासन तो ब्रह्मा जी ने कहा तता इसको अब राम्ण केहता है कि ही ब्रभू हूँ मुझे संसार में इतना बलसाली बनाना इतना बलबान बनाना कि मैं नर और बानर को छोड़कर किसी दूसरे के हाथ से ना मरू ब्रमाजी से बर मांगा हम काओं के मरा है नमारे हम काओं के मरा है नमारे हम काओं के मह नमारे बानर मनोज जात दूबारे के बानर मनोज जात दूबारे हम काओं के मरा है नमारे हम काओं के मरा है नमारे बानर मनोज जात दूबारे बानर मनोज जात दूबारे हम काओं के मरे नमारे और बानर मनोज जात दूबारे ब्रह्मा जी से क्या बरमांगा कि मैं नर और बानर को छोड़कर किसी दूसरे के हाथ से नमनोज अब तीनों भाईयों को ब्रह्मा जी पर देकर चली जाते तो राबन ने अपने दोनों भाईयों का बुबाई कराई सेलू सागंगर्व की सर्मा सुता सुजान ब्याय भी भी सने का हुआ तास संग सुकुमाने की रामा तास संग सुकुमान बैर बचन की धेबती बज ज्वालात है नाम और फ्याय भी भी घवीशन का हुआ तास संग सुकुमाने की और बचन की धेबती बज ज्वाला यह नाम और यह दोनों भाईयों का ब्वाई हो गया तो इधर माता मंदुदरी लंका में रावन अहरन करके ले जाता है तो माता मंदुदरी कहती हैं कि मुझे भी तुलसी बाबा ने परमशब्द दिया में तनु जामन दो दर नामा में तनु जामन दो दर नामा परम सुंदरी नार नामा में तनु जामन दो दर नामा में तनु जामन दो दर नामा में तनु जामन दो दर नामा और परम सुंदरी नार नामा भगवान तुर्शी दास जी कहती है कि भगवान ने परम सब्द मंदोदरी को दिया और परम सुंदरी भी कहा परतो जो संसार के व्यक्ति है और इधर भुले बाबा जब माता पार्वती को पथार्शवन करा हरे थे तो माता पार्वती ने पूचा कि हे प्रभू मंदोदरी को प्रभू परम सब्द नाम मिला है परतो ये मंदोदरी पूर्व जनम में कौन थी भगवान कहते हैं कि हे बार्वती एक बार हमारे यहां गड़का नाम की राक्षती आई थी तुम्हें ध्यान होगा जब हम अंग भगूती मल रहे थे और तुम पूजा का अंधाल सजाने चली गई थी तो वो हमारी अंग भगूती अपने अंग से मलने रहे थे तो तुमने उसे श्राप दिया था कि जा तू मिंदरी हो जो जब वो मिंदरी हो गई तू मैंने तुमसे कहा कि हे दिवी तुमने उसने इतना बड़ा पाप नहीं किया आपने उतना बड़ा उश्राप दे दिया तू मैंने उससे कहा था कि इसके श्राप को कम कर दीजिए तो आपने ही कहा था कि एक बर्ष तक मिंदरी रही गी फिर यह प्रम शुंद्री नार कहलाईगी इसके समान संसार में कोई नारी सुंदर नहीं होगी आज वही मंदोद्री उसी कहलाज परवत पर एक कुए में मिंदरी की रूप में रहने लगी जब एक बर्ष पूरा हुआ तो उसने कन्या के रूप में जनम लिया। उसी कहलाज परवत पर में दानाव उसकी पतनी है मा तबश्य कन्या आया जब उन्होंने देखा कि इस पूए में कोई कन्या रो रही है तो मेनादा मेंदारवन उसे बहार निकाला और उसे अपनी पुत्री बनाकर अपने घर ले गई जिसका नाम उनोंने मंदोदरी रखा जो की मिंदरी से परम सुंदरी नार कह लाई भगवान कहते हैं आज बही मंदोदरी लंका में रावण के शाथ रहती है प्रभुशी राम जब समुद्र किनारे खड़े थे जितने भी पानर भलू थे सभी समुद्र किनारे खड़े हैं आज भगवान शी राम सबसे कहते हैं कि लंका के उस पार कौन जा सकता परतु नल कहते हैं कि ये समुद्र सोय उजन का है जिसमें से मैं चालीस उजन तक जा सकता जब नील से पूछा कि हे नील तुम क्या इस समुद्र को लाग सकती हो तो नील ने कहा कि माराज ये समुद्र सोय उजन का है जिसमें से मैं पचास उजन जा सकता हूं जब माराज ने जामत जी से कहा क्या जामत तुम जा सकते हो तो जामत जी भी कहने लगे कि मैं इस समुद्र को नहीं लाग सकता अब प्रभुशी राम ने अंगा जी से कहा तो अंगा जी कहने लगे माराज मैं जातो सकता हूं पर लोट कर पापस आ नहीं सकता प्रभु शी राम ने पूछा अंगद इसका क्या कारण है कि तुम्हें जातों सकती हूं पर लोटकर नहीं आ सकती अंगद जी केती है कि ही प्रभु अंगद कहाएं जाओं मैं पारा अंगद जी कहती है कि ही प्रभु मैं जातों सकता हूं पर लोटकर आने सकता इसके तीन कारण अंगद जी बताती है अंगद कहें जाओं मैं पारा और जह संसय कछो फिर तही बारा अंगद जी कहती है कि ही प्रभु जब एक बार लंका में जितने भी भात्तर कड़ो राक्षत कुमार हुए उन्हें अगस्त मुनी की कहने से शमुद्र में प्रिकवा दिया तो अगस्त मुनी को लंका से निकाल दिया गया है नक चोगुनी बसूनी कर सब्रे आकास मिलाए इतने निस चैए के दिन बहरा बन पुर्या इकी रावा बहरा बन पुर्या प्रभु कहते हैं कि नक चोगुनी बसूनी कर और सब्रे आकास मिलाए इतने निस्च एक दिन और भई रावन पुर्या भगवार ने कहा कि लंका में कितने निस्चर हुए कितने राक्षत हुए जिने अगस्त मुनी की कहने से समुत्र में भिखवा दिया था तो माता क्यक्सर के कहने पर रावन ने उन्हें लंका से निकल दिया गया था जब वो समुत्र किनारे आये तो वहीं पर उनकी भिट बाली सो हो जाती है बाली ने कहा कि हे माराज आप तो लंका में रहती हो आपने साचरों के गुरु हो फिर इस समुत्र किनारी क्या कर रहे हैं तो अगस्त मुनी ने सारी बात बता तो बाली ने भही आश्रम बनवा दिया और अपने पुत्र अंगद खूबी सिच्छा दिलाने भही छोड़ दिया कुछ दिनों तक अंगजी आश्रम में रूपते और एक दिन रावण अपने तीन पुत्रों अंगद, बिगनात, मूलकाशुर सबी को आश्रम में देखने आते थे उस आश्रम में आदे निसाचर पढ़ते थे और आदे बानर पढ़ते थे एक दिन पे अंगद और अक्षे की लडाई हो जाती है तो अंगद ने अपनी पूछ में लपेट कर एक गुप्त टापू पर छोड़ दिया जब गुप्त टापू पर छोड़ दिया तो अब अंगद ने मूलकाशुर का पता नहीं दिया कि वो उने एक गुप्त टापू पर छोड़ आए हैं और अपनी आश्रम में वापिस लोट कर आ जाती है जब श्याम को गुरू ने पूछा कि आज आश्रम में अक्षे दिखाई नहीं दे रहे तो कुछ बालकों ने बताया कि अंगद और अक्षे की लडाई हो गई थी और फिर हमें पता नहीं तो गुरू सुक्राचार ने अंगद से पूछा कि अंगद तुम्हें पता है कि वो कहा है अरे अक्षे का तुम्हें कोई अता पता है या नहीं है और बाली से कहा कि तुम्हारे खुत्र ने उन्हें एक घुप्ट टापू पर छोड़ दिया है तब दो बाली सोय में ही अक्षे कुलेगी गई एक तो ये कारण है इसलिए मैं लंका में नहीं जा सकता और दूसरा कारण और है अब अंगा जी फिर कहते हैं कि हे माराज एक बार आस्रम में खेल खेल में मेरी और मुलका शुरकी लड़ाई हो जाती तो मैंने मुलका शुरको शाप दे दिया और उसे समुद्र में दुआ है रहा है मैं बार बाल मुलका शुरको पानी में दुबाता और उचालता इससे मुझे गुरु ने शाप दिया था कि हे अंगत तुम जातो सकते हो पर लोट कर आ नहीं सकते इसकी दो कार्व हुए कि मैं लंका में नहीं जाता अब अंगत जी कहते हैं कि मैं वादा मन्गोदरी शी तुमें कि हे प्रओ कुमाना मन्गोदरी तुबाली ने तारा से कहा कि हे वाली तुमिदी गई कि तुबाली ने देखा कि राचा में चुप जाता था दुबालाई कि हे राचा जितने भी लंका के निसाचन है जितने भी आदी लंका की जाक्षण है इसलिए माना मन्गोदरी ने पाली से कहा कि हे वाली आपको पर भूचन कीजी मातव मन्गोदरी ने रावण को समझाया तो रावण ने गरजना की जिससे सभी लंकावासी सांत हो जाते और जब बाली ने क्रोध किया तो जितने भी लंका में निसाचन कुमार थे जितने भी माताएं थी सब की गरव गिर जाते और वो सबी बर के बेड से चिपक कर दूद पीने लगते जो आज भातर पणोर राक्षत कुमार हुए प्रेम से गुलिये रामलला सरकारी की जे अयो थाना थी की जे जेशी राथे जेशी राथे जेशी राथे आये थोड़ा भुगवान नाम श्रकीतन स्रपनी वाणी को जो जो Ś्री राम ये राम ये जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे जे राम स्री राम आज मेरी परमपुज्य गुरुदीव महराज जो की श्रीधाम अयोध्या स्रीधाम हरिद्वार स्पदारी हुए हैं उनके चनम मेरा बंदर भी नंदर किसी के साथ अपनी बाणी को बिनाम जेशी राधी जेशी किष्णा जो अज्यान में जीते हैं तो वो एसास समझते है कि मैं कर रहा हूँ आज कर रहे हो अगर हम कर रहे हैं अगर हम कुछ कर सकते थे तो आपने लिए क्यों ने कि अपने लिए मनें, अगर आप बच्पन हुआ है, वगवाँ से कहते हूँ जबाने रहे हैं, लेकि जबान नहीं रहे पाते हैं फिर बुडबापा आई जाता है, बुडबापा के बाद मिर्टू हो जाती है, तो हमारे हाथ में क्या है? हमारे हाथ में शरीर भी नहीं है, शरीर व्यादी मंद्रम का, अगर ये प्रित्वी तो हमको भी हिरना पड़ेगा, तो सबका जोरी सब उष परमात्मा के ही अंच हैं, और परमात्मा ही सिर्ष्टी का संचालक है, और परमात्मा ही सब कुछ करता है, ऐसी हमारी भावना होना चाहिए. लेकिन हांकार विं काक्मा करता हूं विती मन्यान थे हैं। मैं यह करता हूं, मैं यह करता हूं, तो यही इसी को माया कहते हैं, किसी को समझना है, जब हम इसी रहसे को समझ जाएगे, तो हमारा जिवन ही आनंद मैं पर्मानेगु में हो जाएगा, जिस तरह से संतों का होता है। आप लोग का प्रेम था, उस प्रेम के चलते आज यहां पर आना पड़ा, बारवाई जिस का टेलिफोर जाता था स्वामी जी का, गुरुजी का भाएगे, गुरुजी का भाएगे, गुरुजी बाई, जो मी पहुंचाएगे अंतिन में पहुंचाएगे, तो ठीक है। निसलिए आज अनतिन, मैंने समापन समा र만 थे हरो है, समापन नहीं है, फिर भी हुगा जिसलिए से पहले हुगा साफिर आगे ल आगे भी कालिकर में चलता ही रहेगा, तो आप लोगों का प्रेम के चलते हम लोग जो है, एक हजार क contributing हाँ बीजित बाठी डुल से, और कल रात में बारा बजे पहुंचें, बड़ा आपनों का फेम है, और ऐसे ऐसे संद, ऐसे ऐसे अनुवर्भी संद, हमारी तथा वाचत है, हमारी स्वामी प्रेमा नंदी ने अपना अबूरी समय आपर दिया. क्योंकि ऐसा समझा जाता है, कि संत दर्म, संत दरस जिन पाता पिटाई, संतों के दर्म से पाप का च्छे हो जाता है, अगर भाबना हमारी पवित्र है, तो बातम में हमारी जो सास्त्र है, सास्त्र में जो कहा गया है, सास्त्र के अमसार अगर हम चलने लगें, सास्त्र को तो हम फूछते हैं, सास्त्र की मानते नहीं है, और जो सास्त्र की मानने लगे तो इसका जीवन तर्म हो जाए, क्योंकि सांती खोजते हैं, सांती खोजने के लिए कई जगए जाते हैं, भगवान का ध्यान करते हैं, सत्र संग सुनते हैं, तो कुछ छणों के लिए हमारे अंदर सांती मैसूस होती है, लेकिन वाए सांती हमारे अंदर ही है, अगर हमने अपने मन को अपने चित को उस परमात्मा से जोड़ लिया तो क्योंकि वह परमात्मा अमारे अंदर है हम अभी विखेरे हुए हैं हम अभी अपने आंकार पर जो है आशित है अगर हमको कोई नाम लेकर के गाली दे बाला भुरा होले तो हमारे कान खड़ी हो जाते हैं अगर हमारे जाती शुचप जाती लेकर के गाली दे तो हमारे कान खड़ी हो जाते हैं तो भगवान कहते हैं कि सारी ममता भगवान के चलों में सब भगत होते हैं तो परमात्मा के ऊपर अपने जीवन, अपने जीवन को परमात्मा के ऊपर निर्वार कर देते हैं और अपना जीवन के गड़ी परमात्मा से जोड़ देते हैं, तो उसके जीवन में आनत आएगा ही क्योंकि ऐसा कहा गया है, हम लोग जो है, जिस तरह से अगर हमारी पहचान राश्टपती से है, प्रधान मंत्री से है तो नीचे जितने भी मंत्रिय हमको शलाम करेंगे, वही राश्टपती का आदमी है, प्रधान मंत्री का आदमी है, तो उसी तरह से अगर हम जिसने स्रिष्टी बनाया, जो स्रिष्टी का करता धरता है, जो स्रिष्टी का संचालक है, जो सब कहता है कि एकान से इस्थतो जगत, यह जगत मेरे एक अंसमात्र से इस्थत है, अगर हम उचसे फ्रेम करेंगे, अगर उचसे हमारा संबंद हो जाए, तो हमारा सारा सब कुछ चलब हो जाए भगवान ने कहा है कि जो अननियास सिंतियंतों माम ये जनार परियुपास्ते तेशाम नित विवता नाम योग छेमाम बाहाम्यम मैंने जो मेरा अननिय भक्त होता है जो मेरे अपने जीवन को मेरे उपर निर्वर कर देता है अपने जीवन की कड़ी मेरे से जोड देता है संसार में रहता है लेकिन उसका मन मेरे में रहता है तो वैसे व्यक्ति का वैसे भक्त का मैं योग छेम श्यम करता हूँ अनन्यास सिंतियंतों माम ये जनार परियुपास्ते तेशाम नित विवता नाम और जो नहीं है उसको प्राप्त करा देता हूँ तो ऐसे भी जब ऐसा बन्वान प्रण करते हैं ऐसी प्रतिक्या करते हैं इसके बाद भी हमारा अगर मन उस प्रमात्मा से नहीं जुटता है क्योंकि संसार में जितना भी है जो भी आपराप्त करना चाहते हैं कहते हैं, हम लोग कम आई कम आई कम आई कितना भी करेंगे उसका आती है कि कम आई, वो कम ही आती है माने भादक कते हैं लेकिन जो भगवान का भक्त होता है इसलिए जो है वोचारी शंपत्ति छोड़ करके भगवान के चर्णों में अपने जीवन को अर्पर करते हैं अभी जो है जैन जैन संपरताय में बहुत सारे बहुत बहुत बैसे बाले थे भावेस भाई गुजरात के तीन सो करोड की शंपत्ति थी उसके बेटे बेटा बेटी तो पहले चले जैन सादू हो गए फिर बाद में ओर लोग भी खुला संपत्ति लुटा करके शारी शंपत्ति गरीबों में बाठ करके, वो भी जैन सादू हो गए। बहुत शारे लोग बड़े बड़े अपना कारण vari छोड़ करके, बड़ा पैसा संपत्ति छोड़ करके, राजपाढ़ छोड़ करके, जो दिन रात मुझ में उड़ता है, मने फ्लाइट से जाता है, फ्लाइट से यात्रा करता है, और अंतिम में वो जैन साधू हो जाता है, जहां कि जो पैर में चपन नहीं पहनना है, गारी का इस्तेमान नहीं करना है, एसी में नहीं रहना है, आश्रम नहीं बनाना है, और पक कुछ तो जानने के जरूत नहीं पड़ती है क्योंकि उसमें उसी बिध्या से हमको तक तुष्टी मिलती है कुछी के लिए मनुष का सरीर मिला है और कुछी को हम भूल गए हैं और आंकार में भूल गए हैं तो इस तरह से जो है आंकार में भूलने के बाद हमारा जीवन अस्तवेस्ट हो जाता है और अस्तवेस्ट होने के बाद पता नहीं हम किदर जाएंगे चब उमर गुजळ गई दोक्रे में परिणाम जाने क्या होगा जब समय आखिरी आएगा भगवानी जाने क्या होगा हम दिखते तो यह मनस से लेकिन हमारा अगला जीवन क्या होगा हम मनस उनुन में फेण वेड़ाये के कुकरशुकर क्योनी में जाएगे हमारी गीता कहती है आश्रुमियोनि माम पड़ना मूना जन्मनी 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 जो मनुष्ट का शिर्पा करके बहगवान का भजन नहीं करता है अपने मन को परमात्मा से नहीं जोड़ता है तो उसको मैं पूकर शुकर की जोनी में बेचता हूँ इसलिए जो है जीता कहती है कि मनुष्ट अपना ही अपना सत्रु है अपना ही अपना मित्र है बार का कोई सत्रु नहीं होता है सत्रु मित्र नहीं होता है बार का सत्रु मित्र तो बदलते रहते हैं अगर आपको सत्रु ने मार भी दिया तो फिर जन्म हो जारा है लेकिन व्य पुचिंतन नहीं किया, पुपासना नहीं किया, जप नहीं किया, तप नहीं किया, तो हम अपने आप ही अपने सत्रू है, क्योंकि हम अपने आपको अधोगती की ओर ले जा रहे हैं, मैंने कुकर शुकर की यो नहीं की ओर ले जा रहे हैं, और जो कुछिंतन कुछंसर कुकर्म करता है वो तो उसका पतन होता ही है लेकि जो सुचिंतन सुवन पठन पाटन करता है उसको जीवन में रतन मिलता है तो असली रतन यही है जिसके लिए आप लोग यहां पर एकत्रत हुए है और यहां है रतन जिसके जीवन में मिल जाता है जो अपने सिश्रतन को पाकर के अपने मन को परमात्मा से जोड़ लेता है तो उसका ही जीवन धन्य हो जाता है तो ये जीवन धन्य के धन्य बनाने के लिए आप सब इहां पर इकत्रित हुए और हरसाल जो है कायर करम चलता है असाल चलता है कभी कभी मुझे बने लोग मैंने गयंत्यों तो इतरे से जो है बने जामी आपको शचंग मिलता है और आपको अपने सचन मालव से परमात्मा से अपने जीवन को जोच्छें तो वही हमारे जीवन का मूल्य शमय होता है उसी का मुल्य होता है बाकी जीवन जो है ऐसे ही अपने अपने समय नित्यागता मेरा मनन करता हुआ वा नर मुझ में ही मिले ज्यान योँ दर्ता हुआ अंतिम में अगर आपने भगवान का चिंतन मनन पढ़न कर लिया और भगवान का ध्यान करते हुए शरीट छोड़ा तो आपको रूजब जीवन में जो जो याद ले जैए जो जो संशकार जिनर आपने मन को लगाया वही तो अंतिम समय में याद आएगा अगर आप हम लोग चाहें कि अंतिम समय में आपको भगवान याद आए तो ऐसी बात नहीं है क्योंकि अंतिम समय में जो है आपने जो बीज बोया होई तो काटेंगे हम लोग जो है चिर्कुंडा जाते हैं बहुत गड़ा वहाँ पर एक मारवारी परिवार में गए प्रभाने परिवार में अपने गउल ले तो वह पर पपिताजी की पासे ले तो पिताजी का इतना बड़ा सिर्क मुझें रहा मुझे देखने कर देखेंसए जय तो भी स्रूभ द कि थोड़ा नहीं है बहुत बड़ा कैंसर हो गया था अगर अंजान बच्चा आगे और देख ले उसको उसके स्वरूप को तो जड़ा करके भाग जागा कि बूत ना जागा इतना बड़ा अशिर हो गया था तो उनका बालत का उनका बेटा का है कि महराजी इनको समझाई है बुले इनको क्या समझाए जाए तो मिट्चू के करार पर हैं अंतिमी ठिती में हैं बुले महराज हम लोगोंने चार-पांच पंडित रख रखे हैं एक आता है भागवाद सुनाता है एक आता है मानस पढ़त है gitka culture अच्छे सभने घ תाशु तो क्या करते हैं हम लोग में लोग अने माला दस्ए रख्या ओ फेक दिख और किया करते हैं को हाता वाही ले आओ खातावाई किसा बाती है कॉन मैं बैजने नारे ऐू उसकी में में रूर अमल लगता यह जाता हूं बचारो जाता हूं और हम लोग कहते हैं पिताजी इसको छोड़ो भगवान का बजन करो आपका अंतिम समय है सरीर बदलने को है मिर्चु की शया पर लेटे हुए लेकिन भगवान याद नहीं आते हैं तो उसी तरह से हम लोग कहते हैं कि एक बजन गाते हैं कि कहीं दैट सब सोजे नाची मूँ पर भीन भीन करिये माची टोला कही चुपाव बाची बहुत करी तो रामायर बाची तब परल परल हम रोई गोह राम परू दूर दिन से पहले आजागा ये भुजबरी वजन असाद आप लोग समझ में आजाएगा कोई कहीं असाद रोग हैं कोई कहीं अभ्यर्थ दवाई गोईठा मैंने कंडा में के घ्यू सुखाई इनका मर गईला में बाव अलाई हम तब परल परल आए भरावं के करा के गोहर आई भोह राम प्रभु दूर दिन से पहले आजा कोई कहीं असाद रोग है तो इस तरह से ऐसी इस्थिति हमारी अंति में आती है और उसी इस्थिति ना आए इसलिए भगवान से अपना मन भगवान से जोड़ लिए और तभी हमारा उदार होगा तभी हमारा मन से जीमन लेने की सार्थता होगी यही हम इसी के लिए हम लोग आये, इसी के लिए हम लोग शत्सन करते हैं, यग करते हैं, दान देते हैं, और संतों के पास जाते हैं, बड़े-बड़ी लोग क्यों संतों के पास आते हैं, दीरुभाई, अम्भानी, सब लोग मात्माओं के पास जाते हैं, सब लोग वापर प अपने आपको अधोगती को और ले जा रहे हैं तो विशेश मैं कहें करके आप लोगर बहुत कुछ सुना होगा और समझा होगा और अपने जीवन में उतारने की कोशिश करेंगे तो इसलिए जो है मैं कहने का ताथ पर है कि आप अपने जीवन में क्या किया है इसका लेखा जोका कमचकम बैठ करके भिचार करना चाहिए अपने जीवन में क्या किया अपने लिए क्या क्या अपने परिवार के लिए आ पने परिवार में आपने जीवन खपा दिये लेकिन वह विकास नहीं है, असली विकास है कि अपने भावान का चिंतन मनें पठेळ पाटन किया जी नहीं। क्योंकि ये जीवन हमारा जो है, असली जीवन तो, एक मुझे याद आ रहा है कि हमारा जीवन है ना, चार भागों में बांटा गया है और चार भागों में एक वार बहुत बड़ा ब्रह्मा जी जब सृष्टी बनाए और सृष्टी बनाकर के सब सभी जड़्चे तंजी प्रशु पक्षियों को जुटाए और सब को काम दे दिया और सब की उमर निर्दार्श कर दिये सब करने के बाद जब अन्त मिष्टी में जब आपना तंट something समयडने लगे तो अनूश्य दौड़कर के पहंचा था है मनुष्य भुड़कर के पहुचा है कि प्रभू त्राहिमाम पुले तूं को नो नो ने सर्कार आप ही ने तो बनाया है तो बने तूं कहाँ था यह तो मैंने जो मुझे बाटना था, जो सब कुछ जूटी देना था, मैंने सब को दे दिया, अब मेरे पास कुछ नहीं है, उन्हें अरे सरकार आपने बनाया है, तो मैं मुझे इतना सुन्दर शरीर दिया है, तो मैं जनम लूआ और मर जाऊना, तो ब्रह्मा जी ने कहा कि अच्छ देखता हूं, तो कि इसी में देखें तो 25 पर उम्र है, औरिजिनल 25 पर उम्र उनके पास था, तो कहें कि जाओ, 25 पर उम्र तुमको दिया, और अपना 25 पर साथा है, बुले, अरे भाई, वो कहें कि 25 पर से तो मैं जाओँगा, पढ़ूँगा, लिखूँगा, कि अधियापन करने के बाद आऊँगा, तो मर जाऊँगा, भुछे सरकार किजे, सरकार किजे लोत के तो मैं तो जिंदी की भर्जो है, हल में जोतूँगा, लोग हल में मुझे जोतेंगे, तो इसलिए मेरी उम्र का, मैं इनको 25 वर्स उम्र दान कर देता हूँ, तो बोले चलो भाई, तेरी 50 वर्स उम्रोगे, बोले सरकार, 50 वर्स मैं पढ़े लेकर के आऊँगा, फिर साधी कर मुझे इतनी लंबी उम्र देने से क्या फाइदा, मुझे जो है, मैं भी अपना 25 वर्स उम्र ही इनको दान करता हूँ, तो 75 वर्स हमारी उम्र होगे, 75 वर्स होने के बाद, फिर वो कहते है कि प्रभूत, क्या मैं 75 वर्स के बाद उमर जाऊँगा, तो महाँ पर उल्लू ख मैं भी अपना 25 वर्स दान करता हूँ, तो इस तरह से सो वर्स हमारी उम्र हो गई, तो पहली उम्र जो ओरीजिनल है, उसमें हम गुरुकुल जाते हैं, अध्यापन करते हैं, पढ़ लेकर के आते हैं, कोई इंजिनियर बनता है, कोई जाक्तर बनता है, कोई मन बड़े- पूरा कमाई करके अपनी पचनी को कलाएंगे, बचों को खलाएंगे, बचों को पेड़ाएंगे, जब बच्चे पढ़ लिख जाएंगे, पचास वर्स के बाद, तो बहू आईएगी, इसके बाद काल बवाय करदेंगे, आपकी 50 वर्स के बाद उम्र हो जाती हैा, कुत्त तो जो बढ़नाईगी वही खाना है नाइक होता, तो डाट देगी, तो पर 25 बीचेतर बेर स्चौ्ते के ऍम्र हो जाती है, 75- sofort होने के बाग पिर हमारी वर्ष सो उम्मर हो जाते हुवका और उन्लू आप जंगल में रहते हैं जो जंगल में जाते हैं अर्लू रात में ऐसी ऐसी आवाज सुनाता है कराहता है तो प्चातर वर्ष के बाद शरीर काम नहीं करता है, इंद्रियान काम नहीं करती है, तो कभी भूझन नहीं पच रहा है, तो कभी ये रोग हो गया, कभी वो रोग हो गया, तो इसलिए हमारा 75 वर्ष के बाद उल्डू का उम्र शुरू हो जाता, तो इस तरह से जो है, यह हमारे जीवन, यह जीवन की असली हकीकत है, इस असली हकीकत को जान जाता है, समझ जाता है, तो उतिष्ट जागरत प्राप इसलिए हमारे साथ कहते हैं, उठो जागो सतकर्मे में लग जाओ, क्योंकि ऐसा कहा गया है, नाकों से बहेगा नाला, आखों पर तनेगा जाला, लाठी से पड़ेगा पाला जरा जिंदगानी में, खड़े खड़े करते रहेंगे, बस्त्रों से भियोकर भजन भगवान का करिये जवानी में, इसलिए भगवान का भजन जब भी कोई शंत, अगर कोई जूत्र बता देते हैं, मंत्र बता देते हैं, तो उसी समय हम लों को जो है, संध्या बंदन करना चाहिए, और संध्या बंदन करके साधना, आराधना, उपासना, ज लुख दोशानी दरसनम् जो अपने जीवन पर विचार करता है कि हमारा जन्म हुआ तो मिल्ठु निश्यत है अगर जन्म हुआ है तो जवान होगे, जवानी के बाद बुडापा आएगा, बुडापा के बाद हमारी मिल्ठु हो जाएगे तो इसलिए अपने जीवन पर विचार करता है तो उसका जीवन धंड हो जाता है और जो अपने जीवन को ऐसे ही गतीत कर देता है इसलिए मातमा पुद् इसलिए मातमा पुद्ध का चैनल हुआ तो उनों ने अपने जीवन उनके राजा ने बुलवाया बोशनारे जोतिसे उनको बुलवाया पूरे राजी के जोतिसे लोग आए उनोंने कहा के मेरे बालक की बवी से बताइए तो सभी ने बताया एक सौर से कि ये बिक्षू हो जाएगा मातमा पुद्ध जो है राजा का बेटा मैंने बिक्षू हो जाएगा तो राजा ने कहा कि इसका उपाय क्या है राजा का बेटा बिक्षू हो जाएगा ये तो बड़ा कर्मर है इसने इसका उपाय बताईए, बोले इसका उपाय यही है, कि इसको महाल से बाहर मत जाने दीजिएगा, और इसकी जन्दी साधी कर दीजिए, और इसकी पराई लिखाई महल में ही होने दिया जाए, और इसके सामने कोई रोगी ना जाए, और इसके सामने कोई पूरा ना वहां पर सम्मेलन में महान gotta वह वह हमार नर्ट खुर्द वहुंआ पर शमेलन में। चुर्णा प्रशार किया गया कि कोई भूरा उनके सामने नहीं आएगा और कोई रोगी नहीं सामने आएगा कोई बुढ़ी कि प्रबंदन किया गया और सभी अगया जम नगर में ब्रमर करने के लिए काजय-वाजय के साथ निकले तो एक भूरा आई गया लाथी लेकर के np मिई मनुष्या है पूले난 ऐसे क्या हों चल रहा है Пट्रामामा treats चल रहा है अजे चार कशे बूरापज़ को अगर ही पॉले ये आदमी था रोग घ्रस्त हो गया है लोगी हो गया है चल नहीं सकता है इसको अगर ठीक हो जा यागिस तो ड्र ने बैसा करें के मल जाए inhसले अ बुले अच्छा, आदमी रोगी भी हो जाता है, आदमी रोगी भी होता है, ऐसी स्थिती भी आती है, उसको चारा रोगी उठाने के लिए चाहिए, बुले कोई बाता है, आगे बढ़ते हैं, तो राम नाम सत्य है, बो जा रहा था, मुटा जा रहा था, राम नाम सत्य है, और इसके परिवारी के लोग जाकर जला देगे इसको, जब इसे जीद निकल जाएगा तो जला देंगे, बफ़े अच्छा चलो, बुना हो गया। अब वो बिशहार करने लगे आदमी बुरा भी होता है, आदमी रोग ग्रसिगी होता है। आजमी मर जाता है, अब उनको ना रोटी, ना भोजन अच्छा लगे, ना नीद उड़ गई, भोजन खतम हो गया, उदास रहने लगे, और एक दिन अंतिन में रात में निकल गए मान से, तो इसी तरह से हम लोगों को भी विचार करना चाहिए, कि जीवन में हमारे, हमको वग गाते हैं, वरावर गाते हैं, तो जुर जुर लव सद्ग्रंतन गावा, सादन धाम, मोक्षिकर द्वारा, पाय नजे पर लोग समारा, तो इस तरह से हम लोग यह जो मनुष्का सरी मिला है, वो चाहदन भजन करने के लिए मिला है, क्योंकि हमारे अंदर इतनी सक्ति है, अ ..........पने संतु हैं, रूपने आपको उस परमात्मा से जोड़ लेता है, जो आत्म साथ कर लेता है, तो उसको सब कुछ मिल जाता है, अगर होग शंकल्प कर देतो यह स्धे का, होजाईगा माने कुछ भी संकल्प कर दें उसके जीवन में कोई कमी लहीं रहती है अगर हुआ शंकल्प कर दें तो शूर की गती को रोख सकता है ऐसे हमारे अंदर ऐसी सक्ति है लेकिन उसी सक्ति को हम लोग नहीं समझते हैं कि अपने जीवन को ऐसी ब्रथ दमा जते हैं आप बाहर की संपत्ति के लिए और बाहर की संपत्ति से हमको फूरी संतुष्टी नहीं हो पाती है क्यमकि बड़े बड़े इतने पैसे बाले लोग हैं उतना पैसा तो आपक मा नहीं सकते हैं इसलिए कम्से कम ऊस परमाहत्मा का रजन, कीतन, सक्षन, कीजे, त का मनुष्यका सेरीन, उसकी सरिकता, हम पूरा कर सकेे, मनुष्यका से चेह, इसलिए गया है, इतना ही कहएंगर के हम जिऽाने को लिजआ में ayamagadi, बीच में हमारे प्रवक्ता, हमारे अच्छे कथा कार, हमारे स्वामी जी बड़ा सादन बज़िद करते हैं और आप लोगों को अच्छी सुन्दर कथा सुनाते हैं, इनकी कथा का बहुत पुरे इंदुस्तान में मांग होता है स्वामी प्रेमान जी हमारे विराजमान है और आप लोगों को आप सब को लाभान मित करेंगे आपका प्रेम देख करके और स्वामी जी का प्रेम देख करके विचारे चले आए चोटी कथा में भी जाना चाहिए और गाओं में भी जाना चाहिए क्योंकि हम लोग कहते हैं खेडा वसंती भूताना, साहर वसंती दानवा, अगाओं वसंती मानवा एक कहावत महाराथ में उजर खेडा जो उजर खेडा होता है वहापर तो भूती बास करते हैं खेडा बसंती भूताना, साहर बसंती दानवा, साहर में जुए दानों बास करते हैं, आपका परोची है साहर में, और आप समझते हैं किAg हमारा ख़रोशी है इसकी दुकान पर जा करके हम कुछ ले ले तो आपका भी जिप काटे है आपके भी नफ़ा कमाना चाहेगा और आपके घर में अगर में कुछ हो जाएगा तो अपना किमारी बंद कर दे रहा लेकिन हमारी गाहों की संस्क्रिटी ऐसी है आज भी अगर जीवित है शानात्र शृष्क्रिटी के भाहँ में है इसलिए आप बहुत बहुत भाँ प्रहabout है आप लोग है कारिकरम पड़ाबर करवाते है अर जो इस कारिकरम में भाग लिया है जो करवा रहे है मुनको भी बहुत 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 साधू भागवान ने था का सहित की, जद गंतों की, बत्तोर वगवान की, पर्मात्मने नमह, स्री रामचंड्राय नमह, स्री सद्गुरु दिवाय नमह, के,. खेवं, खेवं, स्दाक्व त्वरिभव, नमह, स्री अन्हक्ना, तेथास्पदंचिवविर्यंचिनोतंशरण्यं बृत्यार्थिहं प्रनत्पाल भवाधि पोतं वन्दे महा पुरुषते चरणा विन्दम् वन्सी विभुषित करा नवनीर दाभाद पीतां पराद रुणविंद पलाद रोष्ठाद पूर्णेंद उसंदर मुखाद दर्विंद नेत्राद प्रिष्णार्परं किवपितत् वमहं नजाने नारायनं नमस्कृत्या नरम्चैवनरोत्तमं देविं सरस्वतीं ब्यासं तो जय मुदीरे श्रीरो महसर्णं समस्ति जगतां रामं बिना कागती रामेन प्रदिहन्यते कलिमलं रामाय पार्यं नमहं रामा त्रस्यति काल भीम भुजबो रामास्य सर्वं पशें रामे भत्ति रखंडिता भगत में रामत में बाश्रयत् जय जय श्री राधार्मन जय जय नमलकिशोद् जय गो पीछत चोड़ प्रभू जय जय वाधार्मन चोड़ जो बार बार के नम का संक्रितन की दिए लुज कर थे ओंडित राम्न पु mask जय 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 ए स्री राम जे राम जे राम स्री राम में जे राम स्प ये रम् जा जे राम जे राम जे राम जे राम स्री राम जे राम जे राम स्री राम जे राम जे जे सी आराम जे जे सी आराम सी आराम चंद्र भगवान की पवनस्त हनुमान की वो स्वामितु सिराजी महराज की हर सिद्धे मैया की ओ माता की श्री गंगा मैया की श्री यमुना मैया की सबसंतन की सबभतन की सदग्रंतन की सद्यसनातन धर्म की अरियो नम्ह पार्वती बदे अरहर माने प्राते स्वर्णिये अर्जनिये वंदनिये भक्त वाइचा कल्पितरू सबकी हिले मेरमन करने वाले मर्यादा पुर्शुत्तं दसरत नंदन कोशल्या नंदन स्री रागवेंद्र सरकार के चरणों में सरपथम कोटी-कोटी प्रणाव जनकी अध्यचता में इनकी पावन सन्मिधी में हम छे दिवसी स्री राम चरित्मानस ज्यानियग्यों के अंतरगत आध्यात्री चर्चा कर रहे हैं भगवान के दिर्मल चरित्र को कह और सुन रहे हैं भगवती हर सिंधी माता का बंदना करते हुए मंचासेन स्री गीता घाट विदाश्रम योग पीट ट्रस्ट की अध्यक्षत सासाराम से चल कर आए हुए पुझे स्वामे कमला नंदी माराज जो राणी घाटी का भी संचालन करते हैं उनके साथ आए हुए सबी संतवरिंद और मेरे परंप्रियों स्वामे राजा राम नंदी माराज जनके संकल और प्रयास से यह कारिकान हो राणा यहां उपस को मेरी माताओं बेहनों समस्त धर्मान उरागें भगबत कखा प्रेमियों सभी के हिर्दे में मेरा रिमान परमात्मा को मेरा प्राणा आज विश्राम का दिवस्या स्वामे जी ने अभी अभी कहा कि छोटे छोटे गाओं में भी जाना चाहिए कथा करने सत्संग करने मैं ऐसा समझता हूँ कि छोटा या बड़ा भाव से ही कोई होता है अमीर और गरीद भी अपनी भावना से होता है जिसका भाव जितना बड़ा है वह उतना ही महान है उतना ही बड़ा है और जिसका भाव जितना संकुचित है वह उतना ही छोटा है पूरे नामैड में भाव की बात की गए गए भाव अबस्य भगवान भगवान भाव की वशी भूत है जब जब होए धर्म केहानी बाढ़ ही असर अधम अभिमानी जब जब होए धर्म केहानी बाढ़ ही असर अधम अभिमानी तब तब प्रभु धरी विविध सरीरा तब तब प्रभु धरी विविध सरीरा हरणी के पानी दे सचन पीरा जब जब होए धर्म केहानी जब जब धर्म केहानी होने लगती है और अधर्म का बोलबाला बढ़ने लगता its जब जब कोई भक्त संकट में हुता है अधर्म का नाज करके धर्म की रक्षा करते हैं असरों को मार कर भक्तों और संतों को आधर प्रदाने करते हैं भगवान इस गरादान पर आते हैं उसका सबसे बड़ा कारण क्या है यह एक प्रक्ष्ण भगवान इस घर्थी पर क्यों आते हैं इसका सबसे बड़ा कारण क्या है कोई कोई कहता है कि भगवान धर्म की स्थापना के लिए धर्ती बनाते हैं लेकिन यदि भगवान को धर्म की स्थापना करना होता तो बहुत से संतों को ज्यानियों को भेज कर जैसे जगत गुरु संकर आचारे हुए, रामानंद आचारे हुए, माधवा आचारे हुए ऐसे बड़े-बड़े आचारे और विद्वान और संतों को बेज़ कर भी धर्म की स्थापना करा सकते हैं तो धर्म की स्थापना के लिए विशेश रुप से भगवान का अवतार हो स्वयम भगवान को आना पड़े ऐसा दिखाई नहीं बढ़ता धर्म की रक्षा, धर्म की स्थापना अन्य उपायों से भी हो सकती दुसरा असुरों के नाश के लिए बगवान आते है बगवान को असुरों का नाश करने के लिए राक्शसों का बल करने के लिए रूप धारण करके धर्थी पर आना पड़ता है यदि ऐसी बात हम सुईकार कर भगवान बिना रूप धारण के बिना धर्थी पर आए अपने संकल्प से ही सभी असुरों को मार सकते हैं उसके लिए उन्हें कोई रूप धारण करके आना पड़े ऐसा कोई विशेश आवश्यक दिखाई नहीं पड़ता लेकिन शबरी जो भगवान के आने के पतिक्षा कर रही है राम आएंगे तो अम्हेरा सजाओं राम को जोपड़ी में बुलाओं राम को बेर खिलाओं यह जो शबरी पतिक्षा कर रही है जब तक राम कोई रूप धारण करके दंग आये हैं तब तक सबरी की पतिक्षा पूरी नहीं होगी सुतिखण, सरभंग, अगत्सिय, आदि विशी मुनी मुनी जो जंगल में एकांध में कठें तपस्या कर रहे हैं कर्णमूल फल खाकर जब तक परमात्मा कोई रूप दारण करके उन्हें दर्शन न दे तब तक उन्हें संतुष्टी नहीं होगी दसरत और कौशल्या जिन्हों ने पिछले जन्म में मनों और सत्रूपा के रूप में घोर्द पस्या की और भगवान से बर्दान मागा हे प्रभू आपका यह रूप देंकर मन में ऐसे इच्छा होती है कि आपके समान हमें पुत्र प्राफ्टों भगवान ने का मेरे समान दूसरा कौन हो सकता है मेरे समान तो मैं ही हो सकता हूँ इस वे मैं सयम आपका पुत्र बनकर आऊँगा भगवान जब तक रूप धारण न करें तब तक दसरत और पोशल्या जिरोंने मनु और सत्रूपा के रूप में तबस्या करी है उनके भाव की रच्छा कैसे हो तो भगवान रूप धारण करते हैं इस धर्ती पर आते हैं इसका बहुत बड़ा कारण धर्म की स्थापना नहीं है इसका बहुत बड़ा कारण असुरों का नास करना नहीं है इसका एक सबसे बड़ा कारण यही है तुम सारी खे संत प्रियमोरे भगवान जे साहिम कहा है तुम्हारे जैसे भक्ट तुम्हारे जैसे संत मुझे प्रिये है तुम सारी के संत प्रिये मोरे भरव देह नहीं आनमि होरे तुमारे जैसे संध तुमारे जैसे भक्त बुझे प्रिये है इसलिए मुझे देहधारण दरना पड़ता है बाखी सारा कारे भगवान अपने संकल्ब से कर सकते हैं लेकिन वक्तों को दर्शन देने के लिए वक्तों के भाव की रक्षा करने के लिए बगवान को देह धारण करना पड़ता है। भाव के वर्शिभूत होकर के परमात्मा देह धारण करते हैं। देव भी देह में प्रवेश करते हैं। देव भी देह की रचना करते हैं इसलिए भाव का महत्र भाव से ही कोई छोता होता है भाव से ही कोई बड़ा होता है हो सकता है इशाल में बड़े लिखे बिद्वान न हो इनके पास बहुत बड़ा आश्रव नहों हो सकता है स्वामी जी बहुत बड़े लिखे विद्वान नहों हो सकता है स्वामी जी बहुत पैसे वाले नहों और है नहीं लेकिन भाव से अमीर है भाव से परम धन्वान है तभी तो सारे संथ खीचे चले आए आपके कुछ तो भाव होगा बुलाने वाले तो बहुत होते हैं लेकिन इनके भाव से खीचे चले आए गीता घाट, बेदा असरम, सासा राम से स्वामी, कमला नंजी और भी बड़े बड़े संथ हमारी भी सच पूल, पूछो, तो मन से इच्छा नहीं थी कि घर्मियों में इधर वोई कारेक्रम किया जाए चुप्चा पेकांद में रहकर गए साहरना करो स्वाध्याय करो, ऐसी ही इच्छा मन में थी लेकिन इनके भाव ने मुझे भी विबश कर दिया क्योंकि ये धन से बले धनवान नहीं है ये बस तो जो भाव से परंधनवान है आप सब भी भाव से परंधनवान है अब ही तो संथ यहां बनाए हाँ, आप लोगों ने इन शे दिनों तक जो रामचरित मानस के माध्यम से ज्ञान चल्चा स्रवण को सुनने के बाद अब उस पर विचार करने की दिरूरत है सुनते तो हम बहुत है सुनने में हमारे कभी नहीं बहुत बागवर होती है खूब सुनते, लेकिन करते बहुत कम है करना हमारे लिए बड़ा कठिन हो जाता है इन छे दिनों में छे बाते भी यदि आप याद रखों छे बाते भी छोड़ दो इन छे दिनों में यदि आप एक बात भी याद रखों रामायन में हजारों चौपाईयां लेकर तुलसी दाशी ने कहा सतपंच चौपाईय मनोहर जानी जो नरु उर्धरे तारून अवित्या पंच जनित अविकार श्री रखुबर हर जादा नहीं सत पंच पांच साथ चौपाईयां भी सत पंच चौपाईये मनुहर जो किसी के मन को हरण करने वाली हो मनुहर हो यानि प्रिय लगने वाली हो साथ पांच चौपाईयां जो भी आपको प्रिय लगती हो इन साथ दिनों में या और भी दिनों में जवाब रामैन पढ़ते हो तो जानकर उसे जो अपने उर्द है अपने हिर्दय में धारण करता है केवल कान तक नहीं हिर्दय तक भी उतारता है दारुण अविद्या पंच जनित अभिकार श्री रगुबी रहे उसके समस्त अविद्या को और काव, प्रोद, लोग, मोह, अभिवान ये पाँच प्रकार के जो उसके विकार है उन विकारों को श्री रगुबर हरे भगवान स्वेम हरण सब लेते जादा नहीं हैं सिर्फ साथ पाँच चोपाई है एक चोपाई आप लोग बहुत गाते हो, जो सभी को याद है, चाहिए बच्चा हो, बुड़ा हो, जवाद हो एक चोपाई सभी दोड़ादा, सभी गाता है और मैं उससे भी विशेस बात कहूं, तो अधिशयोक्ती नहीं होगी साथ पाँच चोपाईआं भी छोड़ दो, कोई एक चोपाई भी अदि आप अपने जीवन में उतार लेते हो तो वो एक चोपाई ही आपके जीवन का उध्धार करने के लिए परियाद करें आपके सारे बंद राश्ते खोलने के लिए परियादत है राम चरित मानस की जो चोपाईआं हैं उन एक चोपाईःον में सवयंश्री राम और जान की निवास करते हैं पूरे राम चरित मानस में एक बी चोपाई ऐसी महीं है जिसमे रकार और मकार नहों ऐसा विध्वान कहते हैं रा यानि राम, मा यानि मा में ही सारा ब्रह्माण्ड समगे थे रा मा, रकार मकार रा और मा, ये दो अक्षर या दो में से एक अक्षर हर चौपाई में आपको मिल जाए कोई ऐसे चौपाई नहीं हो कि इसमें नौ सिर्फ बे की चौपाई है पुरे रामाण में जिसमें रा और मा ये दो अक्षर नहीं है राम में रा और मा ये ही दो दो अक्षर हैं, रकार और मकार ये दो अक्षर एक चौपाई ऐसी है जिसमें नहीं है बाकि रामायां के लितनी चौपाईया हैं उन सभी में रा और मां ये सभी चौपाईयों में हैं इतनी भी चौपाईयां गरंतित की हैं दोस्वामे दुसित आजी ने इससे सिद्ध होता है कि राम चौपाईयां के हर चौपाईयां में राम जी का निवास है रामायन का अर्व योदा आयन है राम धन आयन राम का जो घर है जिसमें राम समय निवास करते हैं उसे कहते हैं रामायन राम का अपना घर रामायन है जहां राम रहते हैं वो रामायन है और हर चौपाई ने कोई भी चौपाई उसमें रा और म ये दो अक्षर में से कोई ने कोई अक्षर आपको जरूर मिलेगा या फिर दोनों मिलेगा यारी हर चौपाई में राम है इसलिए कोई साधारन चौपाई नहीं है बलकि साक्षात राम की शक्ती इसकित हर चौपाई में एक चौपाई ऐसी है जिसमें नर्रा है नमा है और वो चौपाई है जूठई लेना जूठई देना जूठई भोजन जूठे चबेना जूठई लेना जूठई देना तो उसमें किवल रा और मा ये दो अक्षर नहीं हैं बाकि हर चौपाई में आपको रा और मा ये दो अक्षर मिलेंगे जूट लेना जूट देना जूट जूट सब कुछ जूट हैं तो उसमें राम को रहे हैं तो मैंने आपके निवेदन किया कि इन शे दिनों में आपने बहुत कुछ सुना ऐसे भीषण गर्मी में आप पैदल भी चल कर आए अपने साधनों से भी आए और यहां बैट करके अपना समय दिया किस लिए दिया कि हम कुछ सेखेंगे कुछ जानेंगे तो आप बहुत नहीं जान सकते बहुत नहीं सीख सकते तो किवल एक चौपाई बेदी आप अपने हिड़ने में दारण कर लो जैसा तुलसिदाशी कर लो सत्पंट चौपाई मनों हर जान जो नरो नरे आप साथ पांच भी मैं मैं और कंप कर देता हूं तुलसिदाशी से छमामान करके यह कहीं चौपाई यह कोई जीवत में दारण कर लो तो भी वह उसके मंगल के लिए परियादते जैसे यह चौपाई के मैं चर्चा कर रहा हूं जो सभी को याद है यह चौपाई यह अपने हिड़ने में दारण कर लो तो श्री राम तुम्हारे हर बंद द्वारक पूल दे के तो चौपाई क्या है मंगल भवन अमंगल हारी रभभु सुदस रथ अजिर पिहारी मंगल भवन अमंगल हारी एक वार दो चार बार हमारे साथ दो रहा है क्योंकि अभी राम होने वाला है इस चौपाई से अपनों विराम करते हैं मंगल भवन अमंगल हारी रभु सुदस रथ अजिर भिहारी मंगल बबन मंगल हारी जब हुसो दज रखे हजिर भी हारी मंगल बबन मंगल आरी जब हुसो दज रखे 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 रखी यारी इस चौपाई का मतलब क्या चौपाई काते से अब लेकित आर्थ बहुत क की लोगों को पता होता है मंगल भवन अमंगल हारी द्रबहुंस दसरथ अजीरविल हारी इसका अर्थ है मंगल भवन यह प्रभू राजा दसरथ के मंगल भवन में क्योंकि जहां भगवान विचर रहे हो, जहां सयम भगवान खेल रहे हो, जहां सयम भगवान विचरण कर रहे हो, जहां सयम भगवान विराजवान हो, वो तो मंगल में ही हो जाएगा, वो भूमी मंगल हो जाएगा, तो राजा दसरत के यहां सयम परमात्मा अवतरित हुए है राजा दसरत के भवन में महाराज दसरत के भवन में स्वयम परमातमा अवतरित हुए है इसलिए महाराज दसरत का भवन मंगल भवन हो जाता है परमातमा के अवतरित होने से महाराज दसरत का भवन मंगल भवन हो जाता है जहां भगवान आवतार ले वह मंगल हो जाता है जिसके हिर्दय में भगवान आवतार लेते हैं उसका सरीर मंगल हो जाता है इस संतों को आप क्यों प्रणाम करते हो आपके पास भी वही चमड़ी है संतों के पास भी वही चमड़ी है संतों के शरीर में भी वही खुन है आप भी रोटी चावल दाल संदी खाते हो संद भी वही खाते है फिर आप संतों को प्रणाम क्यों करते हो क्यों? आपके मन में ऐसा भाव है कि संतों के हिर्दय में सदा भगवान रहते है यही तो भाव रहता है कि संतों के हिर्दय में सदा भगवान रहते हैं क्योंकि वो सदा भगवान की भक्ती करते हैं ऐसे भगवान रहते हैं तो जिसके हिर्दय में भगवान रहते हैं उसका शरीर मंगल हो जाता इसलिए हम उस संत के शरीर को प्रणाम करते हैं इंके शरीर में MAJAR act नजर्ट के बवन में suisने महराज दसरत का अजुना सब्सक्राइब अमंगल का हरण करने वाल हुए हुमारे जीवनमें जो भी बाधायाने वाली है कि अब हमारे बच्चे पे कौन सा संगत आजाएगा यह हमें पता नहीं है हमारे खुद के शरीर में कौन सी बीमारी कर आने वाली है यह पता नहीं है कौन सी समस्या से हमारा परिवार गिरने वाला है यह हमें पता नहीं है तो कहते हैं कि अमंगल हारी है परमात्मा इसलिए उनको अपने हिर्दय में स्थापित करो इसलिए उनकी सेवा करो इसलिए उनका भज़र दरो क्योंकि जहां परमात्मा की सेवा होगी, जहां राम की भक्ती होगी, जहां राम का गुणगान होगा, जहां राम की चर्चा होगी, वो समस्त अमंगल का हरण कर ले होगा, आपके जीवन में आने वाली समस्त बाधाओं को जो आप नहीं जान पा रहें, नहीं देख पा रहें कि राम आपके हिर्दय में हैं राम की निरंतर सेवा करते हो तो राम जी उन बाधाओं को दूर कर देगा हरन कर लेगा जैसे गर्मी में सूर्य का ताक जितनी भी जल है उन सब का हरन कर लेता है और बादल बना देता है ऐसे ही प्रमात्मा श्री राम सभी के अमंगल का हरन कर लेते तो मंगल भवन अमंगल हारी द्रवहू सदसरत अजिर भी हारी द्रवहू यानि हे प्रभू सदसरत हो मुझे पर मुझे पर दया करो सोदसरत वो परमात्मा मुझे सोदसरत अजिर भी आये वो परमात्मा मुझे पर दया करें जो महराज दसरत के महल में अजिर यानि मिरंतर विच्रण करते रहते हैं और महराज दसरत के महल में वो परमात्मा विच्रण करते हैं जिससे महराज दसरत का भवन मंगल भवन हो और समस्त अमंगल को हरण करने वाले हैं ग्रभवू को वह परमात्मा मुझ पर द्रवित उपित हो जदि यह भाव भी एतने हिड़ग्र में आप बना लो इस चौपाई का यह भाव यह प्रभू है प्रभू है आप समस्त अमंगल को दूर करने वाले हो महराज दस्रत के भव हो गया वह भवन मंगल भवन हो गया और आप जहां रहते हुआ मंगल हो जाता है तो वही पर्मात्मा वही श्रीराम मुझपर त्रवित हो आप मुझे पर दया करो या चौपाई यदि आप भाव से गाते भी रहों कि बता जो भाव मैंने इस चौपाई का बताया हमेशा गुंगुनाते रहो गाते रहो कहते रहो तो भी जीवन में जितनी बाधाये हैं जितने अमंगल हैं अमंगल हारी परमात्मा आपके जीवन के समस्थ अमंगलों का हरण कर लेंगे लेकिन वो ऐसी श्रद्धा से करना है उस स्रद्धा से करोगे उस विश्वास से करोगे तो आपके समस्थ अमंगलों का परमात्मा शिरां हरण करेंगे वो अमंगल हारी कहे जाते हैं कहीं बटकने की जरूरत नहीं है ज़री इस सचे भाव से वगवान को ये चौपाई भी प्रेम से गाते हो ये भाव भी अपने हुदय में बसा लेते हो जानी जो नर उर्द है फोड़ा ये भाव भी अपने हुदय में धर लेते हो तुभी तुम्हारे लिए एक चौपाई है पूरे जीवन दाकर ल्याड़ करने को परियाद तो छे दिनों में आप लोगों ने बहुत सुना सुनते तो बहुत है, समझते उससे जाद उससे, सुनते बहुत है लेकिन सुन पाते बहुत कम होता है सुना कान में शब्दे तो गया है, लेकिन जो अयथार्त में ध्यान से सुना, वो बहुत कम होता है और जो ध्यान से सुन पाए, उस ध्यान से सुनने में भी जो समझ पाए हो बहुत कम होता है और समझने में भी जो हम आच्रण में उतार पाएं वो और कम होता तो सुना बहुत, सुनने के बाद ध्यान से सुना और कम ध्यान से सुना उनमें भी समझ पाएं और कम समझ में आया तो जीवन में हम इसको उतारेंगे ये और कम हो गया आप नीचे से सुरू करो उपर से जादा सुना उसे छोड़ दो क्या ध्यान से सुना उसे भी छोड़ दो आप क्या समझ पाए वो भी छोड़ दो अब अंतर आज विश्राम है तो किवल इतना सान हो कि अब दिश्राम होने वाला है तो हम अब जीवन में क्या उतारेगा आज सिर्थ इस पर विचार करें कि अब इन छे दिनों में जो भी हमने सिका उसको जीवन में क्या उतारेगा जो भी आपको बाते इतने संतों के ज़्वानों में अच्छी लगी हो एक भी कोई बाफ हम जादा हा की बात कर रहे हैं वे एक सुत्र भी अपने जीवन में रारण उत्त करेंगे देखो उसके भर में लक्ष भी कैसे नहीं आती, सुख सांती कैसे नहीं आती, एक चौपाई उसके जी और दो सुखी बना लेगा, यदि सास ये संकल्प कर लेगे, हम अपने बहु को बेटी समझेंगे, उसे गलती इपराद हो जाएद छपा कर देगे, देखो आज ये उसके देखो जाती कैसे नहीं आती, कोशल्या माता, सीता जी को कैसे रखती थी, दीपक भी एक जगह से उठा के दूसरे जगह रखने को नहीं कहती, कि इतना प्यार करती है, पेटी से भी जादा घर में आई हुई बहुँओं से प्यार करती है, ये रामायर से एक बार सिक्रों जीवन स्वर्ख हो जाएगा, कोई एक सुत्र भी जो आपको अच्छा जीवन में धारण करने का संगल करना, आज से हम 15 मिनट से वह 15 मिनट साम रामायर पढ़ेगा, पूरे दिन में जब समय मिलेगा 15 मिनट रामायर जरूर पढ़ेगा, जैसे रोज भोजन करते हैं, जैसे रोज जल पीने हैं, ऐसे ही रोज 15 मिनट ही सही, नहाने का भी समय ने मिला तो हात पाउं धोकर ही सही, लेकिन रामायर अर्ठ पे साथ जरूर पढ़ेगा, हर मुसल्मान का बच्चा भी रोज नमाज पढ़ता है, लेकिन ये हिंदों का दुरबाग के होता जा रहा है, कि भ जब करने, रामान नहीं पढ़ना जानते, ये संकल कर लो कि आप 10 मिनट जब करके ही भोजन करेंगे, भोजन तभी करेंगे जब भजन कर लेंगे, जब भजन कर लेंगे, जब भजन कर लेंगे, दस मिनट राम राम कर लेंगे, उसके बाद ही भोजन करेंगे, जिस दिन नाम नहीं लेपाई उस दिन भोजन भी नहीं करेंगे एक सुत्र भी जीवन में अधि आप दारण कर लो जीवन बदल जाएगा और केवल बहुत सुनते रह जाओगे तो बहुत सुनने से प्रभाव तो पड़ेगा लेकिन उसका स्वाद नहीं मिल पाएगा जैसे रस्गुल्ले की प्रसंसा तो सुनी रस्गुल्ला बड़ा मीच्छा है गर्मा गरम है खालो किवल सुन लिया तो सुनने में तो आनंद आया मुह में पानी आ गया अच्छा बड सुनने में आनंद तो मिला लेकिन जब तक उसे अनुभाव में उतारोगे नहीं तब तक उसके असली स्वाद का पता नहीं चले जूट नहीं बोलना चाहिए यह सुन तो लिया लेकिन जूट नहीं बोलकर जब तक अपने अनुभाव में देखोगे नहीं तब तक जूट न बॉलने का आनंद क्या होता है ? इसका अनुभव, इसका स्वाद नहीं लेखाओ. इसलिए सुनो ही नहीं सुनने के बार, एक ही छोटी सी बार ये प्रतिक्या कररो कि आज से हम जीवन में होतारेंगे आज से हम ये काम करेंगे आज से रामार पढ़ेंगे आज से जैसे रोज भोजन करते हैं रोज पानी पीते हैं ऐसे रोज जब करेंगे ही करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए दुख हो सुख हो सर्दी हो गर्मी हो हर परिस्थिती में जैसे हम भोजन नहीं छोड़ते सांस लेना नहीं छोड़ते हैं ऐसे सुबह साम 15-20 मिनट राम का नाम लेना नहीं छोड़े को यह संकल्ब करके देखो फिर आपकी जीवन का अमंगल परमात्मा कैसे हरण करते हैं जिसने भी इस आयोजन गोकिया उन सभी ग्राम बासियों को छेतर बासियों को बहुत बहुत आशिरवाद बहुत बहुत प्रेम आप सभी मेरी माताओं बहरों को जो गर्मिय में धीरज के साथ बेट कर बड़े प्रेम से कतासत संसुनती हैं और जो भाई हैं, उन सभी को भी बहुत-बहुत प्रेम बहुत-बहुत बहुत आशिरवाद, मंगल कामना और सौमी रावाद राजा रावननंद जी के स्वास्त के लिए भी मैं परमात्मा से मंगल काम ना करता हूँ कि आप दिल की जीवी हों स्वस्त रहे और जो भी इनहां पर आयोजन किसी भी प्रकार से इसमें आयोजन कर रहे हैं सबने बहुत अच्छा आयोजन किया सबका सुद्ध भाव था, प्रेम था, सुद्ध संकल्ब था यही कारण है कि जो कहीं बुलाने पर नहीं जाते ऐसे भी संद आप नों के बीच चल कर आये और आप लोगों को आश्रवाद दिया सबी को बहुत बहुत आश्रवाद यहां जो भी संद आये वो इसलिए नहीं आये कि यहां पर आने से दक्षणा मिलेगी सुक्षन कादी से रुसारद सुक्षन कादी से रुसारद बरनी पवन सुथ कीरत नीकी आरत से रामायन जीकी दावत बेद पुरान अश्रदस सव सास्त्र सब गंठन को रस मुनी जन धन संतन को सर बस मुनी जन धन संतन को रस सार आंस संत सब ही की आरत स्री रामायन जीकी दावत संतत संभु भवानी अरुगट संभव मुनी ज्यानी प्यासे आदी कभी बरज बखानी आग वो संदी गरुण के ही की आरत स्री रामायन जीकी आरत स्री रामायन जीकी सुबग सिगार मुपी जुगती की दलन रोग भव मुरी अमी की जात मात सब विद तुलसी की आत मात जब तुलसी की आरत सीरा मायन जी की आरत मीरा मायन जी की आरत की जे हनुमान लला की दुस्त दलन रगोना तकला ती तो से दलना रगो नाव दुखरा की आरती की जेह दुमान ललावकी जाके बल से गिरिवर काँपे आकी बल से गिर जाँपे रोग दोस जाके निकट नजाँपे अजनी पूतर महा बलदाई, संतन के प्रभु सदा सहाई अजनी पूतर महा मलदाई, संतन के प्रभु जबा सहाई आरति की जैहनुमान ललाखी देवी रारगो नाथ पठाए लंका जारी सिया सुधिलाए लंका सो गोटी समुद्र सिखाई राति पवन सुधिलाए लंका सो खोटी समुद्र सिखाई राति की जैहनुमान ललाखी दुस्त दलन रखो नाथ कला की आरभी की जैनुपान लला की दुस्त दलन रखो नाथ कला की लंका जारी असुर संधारे लंका जारी असुर जारी आरे सिया राम जी के काज सवारे लक्ष्वन मुर्चित पड़े सकारे आनिस जीवन प्राण हुबारे लक्ष्वन मुर्चित पड़े सकारे आनिस जीवन प्राण हुबारे आरत की जहनुमान ललाखी उस दलन रखुनात खलाखी रठी बताल तोरी जमकारे बड़े बताल तोरी लमकारे पहिरावन ती भुजा उखारे बाएं भुजा असुर दल मारे दहिने भुजा संत जन तारे दहिने भुजा संत जन तारे सुर दर मुनियारती उतारे जय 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 हनुमान उचारे जो हनुमान जी की आरती गावें जो हनुमान जी की आरती गावें बसी बेखुंत परमपत पावें बसी बेखुंत परमपत पावें आरती की जय हनुमान ललाकी उस दलन रखुनाथ कलाकी आरती की जय हनुमान ललाकी उस दलन रखुनाथ कलाकी आरती की जय हनुमान ललाकी उस दलन रखुनाथ कलाकी कर पुर आरती की जय हनुमान ललाकी जय हनुमान लल कावें